हेलो नमस्कार एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से OnlyIAS हिन्दी माध्यम चैनल पे। और दोस्तों आज हम हमारी संभव पुस्तक श्रृंखला के अंतर्गत जो physical geography के अंतर्गत दूसरा अध्याय लेके आ चुके आपके सामने हैं और अध्याय का नाम है आपका सौर मंडल, है ना। सो लेसन नंबर टू को आज हम दोस्तों यहाँ से शुरू कर रहे हैं और बेहद ही महत्वपूर्ण, क्योंकि इस पे आपको प्रारंभिक परीक्षा में जो है प्रत्यक्ष तौर पे प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। इसके उपरांत भी कहीं न कहीं आपको मुख्य परीक्षा के अंदर कई सारे ऐसे कॉस्मिक या जो खगोलीय घटनाएं हैं उनको अंतरिक्ष खगोलीय घटनाओं की जानकारी अपने कंसेप्चुअल क्लैरिटी से रखने के लिए सौर मंडल के अध्याय की जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं, मूलभूत जो जानकारी हैं, जो फंडामेंटल्स हैं, जो बेसिक है यूनिवर्स के, वह जानकारी आज हम लेने की कोशिश करेंगे। और इस क्लास के अंतर्गत मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि इस क्लास का कंटेंट पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम हैंडल से मिल जाएगी। टेलीग्राम हैंडल है आपका जगदीश जांगिड़ सर पीडब्ल्यू, और ये क्यूआर कोड स्कैन करके भी आप उस कम्युनिटी के भाग बन पाएंगे। इसके उपरांत मित्रों हम आज क्लास को शुरू करते हैं। हमारा क्लास का जो लक्ष्य गंतव्य मंतव्य है वो है सौर मंडल। सौर मंडल की जब मित्रों हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे सूर्य और सूर्य के आसपास जितने भी खगोलीय पिंड, सेलेस्टियल बॉडीज जो सूर्य की परिक्रमा करती हैं, वे कई सारे नियमित कक्षाओं के अंदर भ्रमण करते हैं और भ्रमण करते हुए सूर्य की परिक्रमा पूर्ण करते हैं। कई एक अनिश्चित कक्षा के अंदर अनियमित पथ पे चलते हुए भी हमारे सौर मंडल का ही भाग है। उन तमाम खगोलीय पिंडों को जो हमारे सौर मंडल का हिस्सा बनते हैं, उन्हें आज हम इस अध्याय के माध्यम से कहीं न कहीं स्टडी करने की कोशिश करने वाले हैं। इस अध्याय के अंदर आ, जैसे आप जो इस लेसन को एक घंटा दो घंटे का समय देने वाले हैं, सो इन अगले दो घंटे के अंदर हम क्या सीखने की चेष्टा करें, मतलब इस आ, लेसन का ड्रॉ क्या होना चाहिए, क्या प्रिंसिपल्स, कौन से मूल सिद्धांत हम जानकारी लें, क्या फैक्ट, क्या व्याख्या कहाँ पे आवश्यकता होगी। यहाँ पे सौर मंडल की बेसिक जानकारी आपको होनी चाहिए। सौर मंडल का जो हमारा हीरो है सूर्य, जो हमारा तारा है, स्टार है हमारे सौर मंडल का, उसकी जानकारी लेंगे। सूर्य के अलावा कई सारे ग्रह हैं और जैसे ग्रहों के उपग्रह हैं। इसके अलावा कई सारे ऐसे माइनर प्लैनेट्स भी हैं, उनकी जानकारी लेंगे जो अन्य खगोलीय पिंड हैं, है ना, जो ग्रह को लेकर के, उपग्रह को लेकर के अन्य जो खगोलीय पिंड है, क्लास के पूर्वार्ध में उसकी जानकारी लेंगे। अंत में आते हुए हम कहीं न कहीं एक निष्कर्ष जरूर निकालेंगे किस पे किस प्रकृति के प्रश्न बन सकते हैं। मैंने पिछली क्लास के अंदर आपका कमेंट्स देखे हैं, पिछली क्लास में आपका फीडबैक देखा है, सकारात्मक हो चाहे नकारात्मक हो, इन दोनों ही कमेंट्स को और फीडबैक को मेरी तरफ से कॉर्डियल वेलकम है और हमेशा से एक अच्छे लर्निंग एक्सपीरियंस को डिलीवर करने की इस मंच के माध्यम से कोशिश रही है। मेरी ही नहीं, मेरे अलावा भी जितने भी शिक्षकगण हैं उन सब का इस संभव पुस्तक श्रृंखला के माध्यम से जो नवाचार संगोष्ठी श्रृंखला हमने शुरू की है वो एकमात्र लक्ष्य इसका यही है ताकि आप अपने विषय की मूलभूत समझ को, जानकारी को और बेहतर कर पाएं, हम श्रेष्ठतम पहुंच पाएं, उससे पहले कहीं न कहीं श्रेष्ठतर कर पाएं। हमारी कोशिश वह बनी हुई है दोस्तों। सो ऑब्वियसली आपकी आकांक्षाएं मैं समझ पा रहा हूं, दूर दराज आप टीयर टू टीयर थ्री टाउन से काफ़ी आकांक्षाएं लिए हमारे इस मंच के साथ में साझा हुए हैं। अपना समय, अपनी ऊर्जा, अपनी आकांक्षाएं कहीं न कहीं इसके साथ में आपने जोड़ी है। हम उसके समक्ष नतमस्तक हैं और कोशिश करेंगे इस क्लास के अंत तक आपके चेहरे की मुस्कान और मन का कॉन्फिडेंस दोनों बरकरार रहेगा। शुरू करते हैं हम लोग सौर मंडल। मित्रों, हम जब सौर मंडल जैसे विषयों के ऊपर बात करते हैं, ऑब्वियसली सौर मंडल क्या है यह सबसे पहले जो है प्रश्न आपके समक्ष जरूर आ, आता होगा कि सर एक तो है हमारा सूर्य, और सूर्य के चारों तरफ निश्चित कक्षा के अंदर कुछ ग्रह है, कुछ खगोलीय पिंड देखने को मिलेंगे, उनके उपग्रह देखने को मिलेंगे जो कि एक नियमित कक्षा में, एक निश्चित कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। उनका भी एक मोशन होता है, उनका घूर्णन देखने को मिलेगा, परिक्रमण परिभ्रमण दोनों ही गतियां देखने को मिलेगी, है ना। सो चार प्लेनेट हमको देखने को मिलेंगे जिनको हम कहीं न कहीं आ, आ, स्थलीय या फिर जो आपके पास में एक सॉलिड सरफेस के साथ में जो ठोस सतह के प्लेनेट है, इनको टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स भी कहा जाता है। और इसके उपरांत कुछ गैसीय ग्रह भी देखने को मिलेंगे जैसे कि आपका बृहस्पति, शनि, अरुण व वरुण। इन सौर मंडल के इन ग्रहों की जो है जानकारी अगर हम लेने की कोशिश करें, सबसे पहले तो क्या है सौर मंडल, उसकी आप परिभाषा अवश्य लिखें दोस्तों। सौर मंडल जो है दोस्तों आपके पास में, यह क्या है दोस्तों? खगोलीय पिंडों की प्रणाली है। सारे सेलेस्टियल बॉडीज है ना, इसमें खगोलीय पिंड में सारी चीजें आ गई, जैसे आपके तारा हैं और उसकी परिक्रमा करने वाले अन्य पिंड भी हैं, ठीक है ना, जिसमें कि एक तारा है और उसकी वह उसकी परिक्रमा करने वाले अन्य खगोलीय पिंड जो हैं वह यहाँ पे शामिल होते हैं, अन्य खगोलीय पिंड शामिल होते हैं। अब कुछ प्रश्न आपके समक्ष आएंगे कि सबसे पहले तो यह खगोलीय पिंड जो है, है ना, जैसे आपके पास में एक सूर्य एक स्वयं खगोलीय पिंड है, अन्य खगोलीय पिंड जो इसकी परिक्रमा कर रहे हैं, इसके पीछे कहीं न कहीं एक बॉन्ड, एक बल देखने को मिलता है। इस बॉन्ड, इस बल को दोस्तों हम लोग एक सिंपल भाषा में कह सकते हैं कि सर यह है गुरुत्वाकर्षण। मतलब इस बॉन्डिंग के पीछे, इस बॉन्डिंग के पीछे, इस आ, कहीं न कहीं जो एक बॉन्डिंग देखने को मिल रही है हर ग्रह के साथ में सूर्य की, उस बॉन्डिंग के पीछे एक बल देखने को मिलेगा जो गुरुत्वाकर्षण के बल के द्वारा बंधे रहते हैं, है ना, जो गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा बंधे रहते हैं, ठीक है ना, क्योंकि पृथ्वी जो है वो लगातार सूर्य की परिक्रमा कर रही है, आने वाले कई और करोड़ों वर्ष तक ये लगातार परिक्रमा करने वाली। तो पृथ्वी के संदर्भ में अगर कहा जाए आपके पास में, सो पृथ्वी के संदर्भ में यह वह प्रणाली है आपके पास में जिसमें सूर्य उसकी परिक्रमा करने वाली प्रत्येक वस्तु शामिल हो गई है ना। जैसे हम तो यहाँ बैठे हैं, अगर यहाँ पे हम इस सौर मंडल के ही भाग है, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि सौर मंडल ऐसी प्रणाली है जिसमें सूर्य व उसकी परिक्रमा करने वाली प्रत्येक वस्तु, प्रत्येक खगोलीय पिंड शामिल हो सकता है। तो वह प्रणाली लिख लीजिए, वह प्रणाली जो, वह प्रणाली जो जिसमें सूर्य व उसकी परिक्रमा करने वाली प्रत्येक वस्तु शामिल होती है। इसके उपरांत दोस्तों इनके पीछे बल कौन सा होगा? सबसे पहले अगर मैं ये समझने की कोशिश करता हूं कि सर सपोज हमने गत अध्याय के अंदर ये पढ़ा था कि सर हमारा ब्रह्मांड कैसे बना है। ब्रह्मांड में हमने कहा था कि बिग बैंग थ्योरी के बारे में जानकारी ली। उस वक्त हमने बताया था कि किस तरह से जो है द्रव्यमान जो है, एनर्जी जो है, ऊर्जा जो है वो पूरे ब्रह्मांड में जो है वो विचरित करती हैं और कई जगह पे जो है वह एटम्स बनते हैं, परमाणु बनते हैं, कई जगह पे गैसेस और धूल के कण देखने को मिलते हैं। तो जो ये गैसीय व धूल के कण हमको देखने को मिलते हैं, उन्हीं में तो कहीं न कहीं जाते हुए हमारा तारों का सृजन होता है। यस और नो? सो सौर मंडल में सबसे पहली भूमिका किसकी होगी? गुरुत्वाकर्षण की। गुरुत्वाकर्षण एक वह बल हो गया है मित्रों जिसके द्वारा, गुरुत्वाकर्षण लिखिए, वह एक प्रकार का बल है जिसके कारण वस्तुएं एक दूसरे की तरफ आकर्षित होती है, जिसके कारण कोई भी वस्तुएं एक दूसरे की ओर आकर्षित होती हैं। यस और नो? सो हमारे सौर मंडल के पीछे सबसे प्रमुख बल तो यही है। अब कौन सी वस्तुएं शामिल हो रही हैं, कौन सी वस्तुएं एक दूसरे की तरफ आ रही है, कौन सी आकर्षित हो रही हैं? तो सर सबसे पहले हैं हमारे नेबुला, जिसको हमने कहा था निहारिकाएं। निहारिकाएं क्या है सर? गैसों का एक बादल है जिसमें धूल कण भी देखने को मिलेंगे। तो गैस और धूल के जो विशाल बादल हैं, जो निहारिकाएं हैं, वह एक साथ रह पाए उनके लिए महत्वपूर्ण भूमिका किसकी रहती है? आपके गुरुत्वाकर्षण बल की। और यही गुरुत्वाकर्षण बल जो है एक निहारिका को, एक निहारिका को जिसको हम नेबुला कहते हैं, जिसमें कि एक आपके तारे का सृजन हो रहा होता है, उसको कहीं न कहीं बांधे रखती हैं, उसको साथ में रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका देखने को मिलती है। दूसरा, अब यह जो धूल का बादल है, यह जो नेबुला है, यह भी एक निश्चित दिशा में क्या गतिमान देखने को मिलता है? क्या यह भी एक संघनित होकर के कण गैस आपस में आसपास आकर के अधिक संगठित हो पाएंगे? बिल्कुल सर। तो यह जो निहारिका है जिसको हमने कहा धूल और गैसों का बादल है, तो यह गैसीय बादल जो होते हैं, यह गैसीय बादल जो होते हैं वह और नजदीक आएंगे और नजदीक आने के फलस्वरूप क्या हो जाएंगे, इनमें संघनित हो जाएंगे। संघनित का मतलब हो गया और कंडेंस, और ज्यादा नजदीक आ चुके हैं, फलस्वरूप यह और ज्यादा संगठित हो जाएंगे। क्या हो गए दोस्तों? और ज्यादा संगठित हो गए। और संगठित होने के उपरांत हमें यह देखने को मिलेगा कि इनमें एक निश्चित दिशा के अंदर जो है वेग या निश्चित दिशा में जो है गति देखने को मिलेगी, मूवमेंट देखने को मिलेगी। सो गुरुत्वाकर्षण के कारण ही सारे पिंड जो हैं, है ना, धूल के कण हैं, बादल हैं, ये गतिमान हो जाते हैं, संघनित होकर के, संगठित होकर के एक निश्चित दिशा में मूव करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, इसके अलावा भी कई सारी चीजें हैं, जैसे हमारे पास में जो है घूर्णन के लिए एक बाह्य बल भी तो आवश्यक हो सकता है कई बार। उसी तरह का एक बल जो है निश्चित तौर पे हम लोग मान सकते हैं कोणीय संवेग, है ना। कोणीय संवेग का संरक्षण का सिद्धांत हम सभी ने जो है दसवीं के आसपास में तो जरूर पढ़ा होगा। इस ये क्या कहता है कि कोई भी चीज जो घूर्णन कर रही है, अभी हमने कहा ना कि ये जो बादल है यह निश्चित दिशा में क्या करने लग गए हैं, गति करने लग गए हैं, और इनकी इस निश्चित दिशा में जो गति है, ये जो घूर्णन कर रहे हैं, इस घूर्णन करने वाली कोई भी वस्तु पर बाह्य बल के कारण संकुचन लगता है। यस और नो? कोई भी चीज, जैसे, जैसे हमारे पास में यह भी है। अगर मैं कहता हूं हमारी पृथ्वी जो है लगातार पश्चिम से पूर्व की तरफ घूम रही है, क्या घूर्णन कर रही है? घूर्णन करते वक्त याद करो हमने एक और चीज पढ़ी थी कि यह लगातार क्या करती है, अपने अंदर की तरफ संकुचित हो जाती है। याद करो हमने कहा था ध्रुवों पे पृथ्वी चपटी हो जाती है, है ना, इक्वेटर पे भूमध्य रेखा पे प्रसारित हो जाती है, है ना। सो वही यहाँ पे कोणीय संवेग के संरक्षण के सिद्धांत में हम कह सकते हैं कि कोई भी वस्तु जब घूम रही होती है, घूर्णन करने वाली कोई भी वस्तु बाह्य बल के कारण संकुचित होकर और तेजी से घूमने लगती हैं। हम्म, लिखो, घूर्णन करने वाली, घूर्णन करने वाली, लिखिए इसको, कोई भी वस्तु बाह्य बल के कारण संकुचित होकर और तीव्र गति से घूर्णन करने लगती है। ठीक है, और यहाँ पे क्या होगा, जो ब्रह्मांड में जो सारा पदार्थ है, जैसे गैस है आपके पास में, जैसे धूल के कण हैं, हम अगर ब्रह्मांड के संदर्भ में ले तो जो ये गैसों के बादल हैं आपके पास में, ये धीरे धीरे संघनित होकर के नजदीक आए। हमने अभी पिछले गुरुत्वाकर्षण वाले प्रभाव में स्लाइड्स में देखा कि ये धीरे धीरे संघनित होकर के पास में आए। उन बादलों में पहले से ही एक सूक्ष्म वेग था, उसमें पहले से ही एक सूक्ष्म वेग था। अब जैसे जैसे वो सूक्ष्म वेग और आगे बढ़ता है, इस बाह्य बल के कारण क्या होने लगता है दोस्तों, आपके पास में उस सूक्ष्म वेग में तीव्रता आ जाती है। और बादलों के एक सूक्ष्म वेग का एक जो तीव्र घूर्णन के अंदर क्या हो जाता है आपके पास में, जो शुरुआत में कहीं न कहीं सूक्ष्म वेग था वह तीव्र घूर्णन में परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, सो कोणीय संवेग, संवेग मतलब होता है मूवमेंट, है ना, मोमेंटम के कारण के कारण ये चीज होती है। सो एक तो ये हो गया अक्सर कोणीय संवेग के कारण जो मूवमेंट मिल गया। सबसे पहला मूवमेंट किसके कारण मिला था? गुरुत्वाकर्षण के कारण। किसके कारण मिला था? देखो पिछली स्लाइड देखो, गुरुत्वाकर्षण के कारण आकर्षण हो रहा था, निहारिकाओं में, तारों में गैसीय बादल संघनित संगठित होकर के वो वेग प्राप्त कर रहे थे, सूक्ष्म वेग प्राप्त कर रहे थे। फिर आगे हमने ये पढ़ा कि सर कोई भी चीज जो घूर्णन कर रही है, है ना, जो घूमने वाली हर एक वस्तु जो है हमारे पास में, उसके ऊपर कोई बाह्य बल अगर लगता है उसके कारण वह संकुचित होकर के और तीव्र गति से घूमने लग जाती है। देखो एक संग, पहले तो गुरुत्वाकर्षण से ऑलरेडी उसमें संगठन हो रहा था, ऑलरेडी चीजें नजदीक आ रही थी, और ऊपर से तेज घूमने के कारण वापस संकुचन हुआ और चीजें नजदीक आ गई और गति पकड़ ली। अच्छा, इसके कारण क्या होगा आपके पास में कि सर जो एक तो है हमारा गुरुत्वाकर्षण, एक तो है गुरुत्वाकर्षण, सबसे पहला गुरुत्वाकर्षण की अंतःक्रियाएं होगी आपके पास में, है ना। गुरुत्वाकर्षण के साथ साथ में जो भी अंतः क्रियाएं हैं, है ना, यह मिल करके कहीं न कहीं सारे अणु, परमाणु, गैसेस जितने भी होंगे सब आपस में टकरा रहे होंगे और उन टकराव के परिणाम स्वरूप ही जो है यहाँ पे धीरे धीरे यह गति और प्रबल होती जाती है और यहाँ पे बादलों की गति का यह मुख्य कारण बनती है। ठीक है, यहाँ तक क्या सभी को क्लियर है? सो हमारे कण आपस में अंतःक्रिया करते रहते, <coughs> आपस में टकराते रहते, और जब ये आपस में अंतःक्रिया करेंगे, आपस में टकराएंगे, तो हमारे ब्रह्मांडीय पदार्थ जो हैं, गतिमान ब्रह्मांडीय बादल जो हैं, इनके भीतर कण संगठित होंगे, संघनित होंगे, विभिन्न दिशाओं में यह लगातार गतिमान होंगे। तो प्रायः क्या ये आपस में टकरा भी सकते हैं? बिल्कुल सर, यह टकराएंगे। गुरुत्वाकर्षण के कारण इनमें परस्पर अभिक्रियाएं भी होगी, क्रियाएं भी होगी, और अंत में यह सारी जो अंतरक्रियाएं हैं यह गतियों को लास्ट में समाप्त कर देते। कितना टकरा जाएगा? कुछ बादल यहां पे ज्यादा है, कण ज्यादा दूर दूर है तो टकराएंगे, नजदीक आकर के कण जुड़ गए आपस में, वापस देखो वलय बन गए, रिंग्स बन गए, वापस अभी भी जो है अंतःक्रिया है चल रही है, कण आपस में टकरा रहे हैं, परस्पर क्रियाएं हो रही हैं, है ना। ये रिंग और क्लियर होती गई और लास्ट में देखेंगे एक सूर्य बन गया है और उसके चारों तरफ अलग अलग ग्रह बन चुके हैं। तो लगातार होने वाली यह गतियां जो हैं वह क्या कर देती है आपके पास में, कणों को संघनित कर देती हैं, संगठित कर देती हैं और अंत में जाते हुए आपके पास में जो है ग्रहीय प्रणाली का विकास इससे होता है। अब हम ये कहते हैं कि सर हमारी जो ग्रहीय प्रणालियां हैं उनकी उत्पत्तियां जो हैं उसकी जानकारी कैसे लेंगे कि सर पहले एक सूर्य हुआ करता था, है ना, सूर्य है, उसके चारों तरफ के जो गैस हैं, जो भी कण हैं, गुरुत्वाकर्षण के कारण जुड़ने लगे, कोणीय संवेग के कारण संकुचन होने लगा, गति प्राप्त हो गई। तो हमारे सौर मंडल में जो ग्रह तंत्र है, जो प्लेनेट सिस्टम रहेगा आपके पास में, इसमें गैस युक्त है ना, कई सार आपके पास में गतिमान तस्तरी नुमा डिस्क जो है एक निर्माण करते हैं कि नहीं करते हैं। तो क्योंकि सभी ग्रह जो है वो एक समान जो है उनकी उत्पत्ति नहीं है, जैसे मरकरी या हम कहें सूर्य के सबसे नजदीक कौन सा ग्रह है आपका, सूर्य के सबसे नजदीक जो ग्रह देखने को मिलेगा आपका बुध ग्रह है, तो उसकी उत्पत्ति अलग हुई होगी, उसका उद्गम अलग हुआ होगा, है ना। आपका पृथ्वी का जो है उद्गम अलग हुआ होगा।
उत्पत्ति अलग हुई होगी। अगर मैं बात करूं बृहस्पति, तो उसकी उत्पत्ति कभी और अलग हुई होगी, समय काल में अलग, प्रकृति में अलग। तो डिस्क जैसी संरचनाएं जो हैं उसके ऊपर ज्यादा जोर दिया जाता है कि ये डिस्क जैसी संरचनाएं ही हैं जो लास्ट में जाते जाते ये प्लेनेट जो हैं यहाँ पे मूव करते करते जितनी भी आपके पास में यहाँ पे डस्ट है, गैस है, इसको अपने अंदर समा लेगा और अपनी इस कक्षा को पूरा क्या कर देगा, खाली कर देगा। मतलब कोई डस्ट, कोई गैस, कोई खगोलीय पिंड, कोई उल्का पिंड इसके रास्ते में नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है ना। अब यहां पे भी चीजें जो है याद रखने लायक ये है कि क्या हमारी आकाशगंगा जो है, है ना, हमने क्या कहा था, हमने एक बेसिक जानकारी ली थी कि सर हमारा जो यूनिवर्स है, हमारा जो ब्रह्मांड है, है ना, ब्रह्मांड है जो, ठीक है ना, इसके अंदर देखने को मिलेगा आपको कि कई सारी जो है आकाश गंगाएं हैं। क्या है दोस्तों आपके पास में कई सारी आपको आकाश गंगाएं देखने को मिलेगी। ये आकाश गंगाएं जो हैं, हमने कहा था कि सर इन आकाश गंगाओं में जो हैं अरबों तारे हैं। क्या है आपके पास में? अरबों तारों का समूह होगा, है ना। और हर एक तारा जो है, हर एक तारा जो है, स्टार जो है, उसका खुद से एक सौर मंडल होगा। यस और नो, उसका खुद का सौर मंडल होगा, जिस सौर मंडल में एक तो आपका मुख्य तारा होगा जैसे कि हमारा सूर्य है, और दूसरा जो है उसके ग्रह व उपग्रह होंगे, उपग्रह देखने को मिलेगा। सो, हमारा जो सौर मंडल है, क्या वो लगातार वो भी गति कर रहा है? हम कहते हैं कि सर इस तारे के, इस सूर्य के चारों तरफ जो है अन्य ग्रह निश्चित कक्षा में गति करते हैं। यस सर, ठीक है ना। पर क्या हमारे इस बहुत ही बड़ी गैलेक्सी के अंदर, सपोज मैं कहता हूं हमारी कौन सी गैलेक्सी है दोस्तों आपके पास में, मिल्की वे। कौन सी है आपके पास में? मिल्की वे आकाशगंगा है। इस मिल्की वे आकाशगंगा में करोड़ों ऐसे तारे हैं, हर तारे का एक सौर मंडल है, उसमें ग्रह उपग्रह देखने को मिलेंगे। सो, जो यह ब्रह्मांड में हमारा सौर मंडल है, क्या यह भी आकाशगंगा की परिक्रमा करता है? बिल्कुल। जैसे हमने कहा कि सर पृथ्वी जो है, हमारी पृथ्वी जो है उसके चारों तरफ कहीं न कहीं चंद्रमा, मून जो है, है ना, मून जो है वह इसकी परिक्रमा कर रहा है। बिल्कुल सर। इसी तरह हम कहते हैं कि सर हमारी पृथ्वी जो है, अर्थ जो है, वह भी लगातार सूर्य की परिक्रमा कर रही है। ठीक है सर। पर आपको ये याद रखना होगा कि ये सूर्य भी जो है, यह पूरा हमारा Solar System भी जो है, यह भी लगातार गतिशील है, यह स्थिर नहीं है, और यह भी इस आकाश गंगा की परिक्रमा कर रहा है। तो मैं आपका ध्यान किधर आकर्षित कर रहा हूं मित्रों, मैं यह कहना चाह रहा हूं कि आकाश गंगा की परिक्रमा जो है वह भी हमारा प्रॉपर जो है सौरमंडल या फिर सूर्य करता है। हमारा सौरमंडल जो है, हमारा Solar System जो है लगभग आठ हजार, सॉरी, आठ सौ अट्ठाईस हजार किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जो है परिक्रमा कर रहा है। किसकी परिक्रमा कर रहा है कि सर ये जो आपका केंद्र है, यह जो सेंटर है इस आकाश गंगा का, इस आकाश गंगा की Solar System भी लगातार क्या करता है, परिक्रमा करता है। परिक्रमा कितनी स्पीड से कर रहा है कि भैया लिख लो कॉपी में, आठ सौ अट्ठाईस, आठ सौ अट्ठाईस हजार किलोमीटर पर घंटा, आठ सौ अट्ठाईस हजार किलोमीटर पर घंटा। इस स्पीड से हमारा पूरा Solar System जो है वह अपने आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा कर रहा है। तो लगभग 203 मिलियन वर्षों में आकाश गंगा के केंद्र के चारों तरफ एक परिक्रमा पूरी करता है। तो इस परिक्रमा को इस गति से भी घूमते हुए इस पूरे मिल्की वे गैलेक्सी की परिक्रमा करने, इस केंद्र की परिक्रमा करने में इसको कितना समय लग जाएगा, 230 मिलियन ईयर्स। एक मिलियन में कितने होते हैं, 10 लाख वर्ष होते हैं। कितने वर्ष होते हैं, 10 लाख वर्ष होते हैं। मतलब इस स्पीड से चलते हुए भी, इस स्पीड से हमारा Solar System लगातार जो है गतिशील है, इस स्पीड से गति करते हुए भी हमको हमारी आकाश गंगाओं का पूरा एक चक्कर लगाने के लिए कितना टाइम लगता है, 230 मिलियन वर्ष एक पूर्ण परिक्रमा में लग जाते हैं। यह भी आपको जो है संज्ञेय होना चाहिए। सो कई सारी जो है आपके पास में हमारी जो आकाश गंगा के अंदर जो है, क्योंकि हमारी आकाश गंगा कैसी है, हमारी आकाश गंगा है सर्पिलाकार। कैसी है, सर्पिलाकार आकाश गंगा। इस सर्पिलाकार आकाश गंगा की लगातार जो है यह केंद्र हो गया, यह सेंटर हो गया, और हम भी जो हैं एक इसकी बाह्य आर्म के अंदर एक छोटा सा Solar System है। इसमें सूर्य के तारे हैं, सूर्य एक तारा है, वैसे ही करोड़ों अरबों तारे जो हैं इसमें विद्यमान है। हम जानकारी ले रहे हैं सौरमंडल और उसके घटक की, इसकी स्पीड क्या है, कितना समय लगेगा, ये दोनों ही जानकारी आपको यहाँ पे अवश्यंभावी तौर पे लिखनी चाहिए। स्पीड ये है हमारे Solar System की परिक्रमा की, और इतना समय लगता है एक जो है परिक्रमा हमें केंद्र की पूर्ण करने के अंदर। इसके उपरांत मित्रों मैं आपका ध्यान जो है आकर्षित करना चाहूंगा प्लेनेटरी सिस्टम। प्लेनेटरी सिस्टम जो है हमारा, जैसे इस मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर हम कहाँ, हम इस मिल्की वे के अंदर जो है आकाशगंगा के अंदर जो है ओरियन करके है ना, ये हमारी आकाशगंगा है। इस आकाशगंगा के अंदर लिखो साथ में ओरियन भुजा, ओरियन आर्म, है ना। सो ऑब्वियसली हमारा जो ओरियन है ये कहीं ना कहीं आउटर, आउटर स्पाइरल, अ, अ, आर्म के अंतर्गत देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मिल्की वे के इस स्पेसिफिक सर्पिलाकार भुजा के अंदर जो है आकाशगंगा देखने को मिलेगी। यहाँ पे कई तारे, कई सारे जो हैं आपको ग्रह, कई क्षुद्र ग्रह, कई सारे नेबुलास, हाइड्रोजन युक्त जो बादल देखने को मिलते हैं वो आकाशगंगा के केंद्र के लगातार ये सारे के सारी जो चीजें हैं इसी के ही चारों ओर गति किए जा रहे हैं, ठीक है ना। सो ये याद रखने की कोशिश करना है कि हमारा जो सौरमंडल है वो कहीं न कहीं आकाशगंगा के केंद्र से बाहर की ओर है, सर्पिलाकार भुजा में है, जिसे ओरियन कहा जाता है। क्या कहा जाता है आपके पास में? ओरियन कहा जाता है। इसका केंद्र कहीं और है, हम बहुत उससे दूर है। तो हमारे प्लेनेटरी सिस्टम की ये जानकारी पता चली आपके पास में। इसके उपरांत एक और जानकारी आपको पता होनी चाहिए, हमारा सौर मंडल जो है, है ना, उसका आकार क्या है। हमारा सौर मंडल एक डिस्क नुमा, तस्तरी नुमा आकार है इसका। केंद्र में क्या है हमारा? सूर्य है, और आसपास में क्या है आपके जितने भी ये गैसीय कण थे वह धीरे धीरे क्या कर गए आपके पास में प्लैनेट्स के रूप में, ग्रहों के रूप में, उपग्रहों के रूप में, उल्काओं के रूप में संघनित हो चुके हैं, ठीक है। सो आकार कैसा है? तस्तरी नुमा आकार देखने को मिलेगा। इसके उपरांत आपकी जानकारी में यह होना चाहिए कि सूर्य एक तारा है जो हमारे सौर मंडल में है, यह भी लगातार गति करता है और इस के गति की भी जो है आपकी कुछ जानकारी महत्वपूर्ण होनी चाहिए कि सूर्य जो है ऑब्वियसली लगातार बराबर गति नहीं करता है। सूर्य इक्वेटर वाले एरिया में जो है फास्ट गति करेगा, जबकि ध्रुवीय एरिया में मात्र इतना ही जो है एरिया इसको चक्कर लगाना है। सो सूर्य भी लगातार रोटेट करता है, वह भी जो है घूर्णन करता है, पर उस घूर्णन में यहाँ पे याद रखना कि भूमध्य रेखा पे जो है घूर्णन लगभग 25 पृथ्वी दिवस के बराबर होगा आपके पास में, है ना। देखो यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है, इक्वेटर वाले एरिया के अंदर जो सूर्य घूम रहा है इसको टाइम कितना लग रहा है आपके पास में, 25 अर्थ डेज, पृथ्वी दिवस, है ना। जबकि इस एरिया के अंदर जो है यह टाइम जो है ऑब्वियसली स्लो रोटेशन होगा, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 36 अर्थ डेज, है ना। ऑब्वियसली यहाँ स्लो रोटेशन है, ज्यादा समय ले रहा है, यहाँ फास्ट रोटेशन है, कम समय ले रहा है। जैसे हमारे पृथ्वी पे भी होता है, हम कोरियोलिस बल पढ़ेंगे तब आप देखेंगे कि पृथ्वी भी जो है इसी तरह ठीक भूमध्य रेखा या इक्वेटर के आसपास में घूर्णन फास्ट होता है, और ध्रुवीय क्षेत्र में जैसे जैसे हम अक्षांशों में ऊपर जाते हैं, ध्रुवों की तरफ जाते हैं, तो वहां पे क्या होता है आपके पास में घूर्णन और स्लो हो जाता है, ठीक है ना। ऑब्वियसली अब इसकी अगली जानकारी के अंदर घूर्णन गति की बातचीत की जाती है कि सूर्य अपने अक्ष पे गति करता है, विभिन्न भागों की गति अलग-अलग होती है। भूमध्य रेखा पे ऑब्वियसली जो इसकी गति ज्यादा है, पर इसकी घूर्णन गति का एक तुलनात्मक तो आपको पता होगा कि भैया सूर्य लगभग बहुत ही बड़ा है। अगर मैं Solar System में ये सूर्य मानूं, पृथ्वी को तो शायद मैं इतना सा ही मान सकता हूं, ये है मात्र एक पृथ्वी, उसके सामने एक छोटा सा डॉट है पृथ्वी, है ना। सो कंपैरिजन तो बहुत ही छोटा हो गया आपके पास में। हम पृथ्वी के घूर्णन की बात करें तो पृथ्वी जो है आपके पास में उसका घूर्णन वेग क्या है, 1675 किलोमीटर पर घंटा। अभी जो तुम क्लास सुन रहे हो ना, पृथ्वी लगातार रोटेट कर रही है और उस रोटेशन किस स्पीड से रोटेट कर रही है, हम 1675 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड से पृथ्वी रोटेट कर रही है। क्या सूर्य भी रोटेट कर रहा है? यस, सूर्य भी घूर्णन कर रहा है। सूर्य के घूर्णन की कहीं ना कहीं पृथ्वी के घूर्णन का हम देख सकते हैं 4 से 5 गुना, है ना, लगभग 4 से 5 गुना ज्यादा स्पीड है, 7180 किलोमीटर पर घंटा, है ना। तुलनात्मक रूप से जो है पृथ्वी से भी कई गुना ज्यादा वेग से सूर्य घूर्णन करता है दोस्तों। इक्वेटर वाले एरिया में पृथ्वी का भी रोटेशन ज्यादा है, ध्रुवीय एरिया में कम था। यह आपको रिप्रेजेंटेटिव वे में बताया गया। दूसरा आपको बताना चाहता हूं कि अब रोटेशन स्पीड तो हमको पता चल चुकी है, सर लगभग 7180 के करीब जो है यह किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से चल, अ, रोटेट हो रहा है। पर किस दिशा में रोटेट हो रहा है? पृथ्वी को जैसे हम लोग कहते हैं कि पृथ्वी अपने अक्ष के चारों तरफ रोटेट करती हैं, वह पश्चिम से पूर्व की तरफ रोटेट करती हैं, ठीक है ना, वामव्रत एंटी क्लॉकवाइज जिसको कहा जाता है। तो पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव से अत्यधिक ऊपर से देखा गया है कि यह हमारा सन जो है वह कैसे रोटेट कर रहा है, वामव्रत दिशा के अंदर रोटेट कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज वे में रोटेट कर रहा है। ऑब्वियसली ये चीजें तो हैं, हमें भी याद रखने लायक है कि नहीं। सो, हमारा सौर मंडल जो है उसका केंद्रीय तारा कौन है? हमारे सौर मंडल का केंद्रीय तारा जो है वह, वह सूर्य है, राइट। सूर्य क्या है? हमारे सौर मंडल का सेंट्रल स्टार है। देखिए कई सौर मंडल होते हैं <clears throat> जिसमें एक से ज्यादा भी सूर्य हो सकते हैं, पर हमारे सौर मंडल में जो एक ही केंद्रीय तारा है, और वो केंद्रीय तारा क्या है? हमारा सूर्य। चूंकि सूर्य सौर मंडल का लगभग 99.8% द्रव्यमान इसके पास है। हम लोग ये कहते हैं कि गुरुजी जो हमारा सूर्य जो होता है, है ना, इतना बड़ा है कि 99.8% हमारे पूरे सौर मंडल का भार जो है, द्रव्यमान जो है, हाइड्रोजन, गैसेस, डस्ट सब इसके पास है।
बाकी जो पॉइंट टू परसेंट है उससे आपका जो है बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, है ना, बृहस्पति है, शनि है, अरुण है, वरुण है, जितने भी उल्कापिंड है, क्षुद्र ग्रह, ये सब उससे बने हैं। सो इमेजिन सूर्य के पास में कितनी ऊर्जा होगी, है ना। जिस नेबुला, जिस निहारिका में सूर्य बना था, उस बनते वक्त, उस सौर मंडल के बनते वक्त निन्यानवे पॉइंट आठ प्रतिशत के आसपास का द्रव्यमान जो है वह किसके पास पहुंच चुका था? सूर्य के पास पहुंच चुका। जो बाकी बचा हुआ था आपके पास में, वह कहीं न कहीं जो है जाकर के एकत्रित होकर के गुरुत्वाकर्षण के खिंचाव में बाकी के जो हैं ग्रह, उपग्रह व खगोलीय पिंड बनते हैं, ठीक है ना। इसी कारण सूर्य का गुरुत्वाकर्षण ज्यादा होगा कि नहीं होगा? अब आप यह सोचिएगा कि अगर यहां एक वस्तु है जो इस एरिया के सौर मंडल के निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट निन्यानवे पॉइंट आठ परसेंट भार को जो है अपने साथ लिए हुए, तो उसका गुरुत्वाकर्षण कितना स्ट्रांग होगा। यही रीजन है कि बाकी सारे जितने भी खगोलीय पिंड हमारे सौर मंडल में वो सूर्य की परिक्रमा करते हैं एक गुरुत्वाकर्षण खिंचाव के अंतर्गत। यह याद रखेंगे। इसी कारण सूर्य का गुरुत्वाकर्षण अन्य सभी ग्रहों के और अन्य सभी खगोलीय पिंडों के गुरुत्वाकर्षण से अधिक होगा। तो सूर्य का गुरुत्वाकर्षण खिंचाव सभी ग्रह व अन्य पिंडों से जो है कहीं न कहीं ज्यादा होता है, और यही रीजन है कि वह चारों ओर कक्षा में उनको बनाए रखता है। और इसी कारण ही तो कहीं न कहीं हमारे सारे ग्रह जो होते हैं सूर्य के चारों ओर एक निश्चित कक्षा के अंदर क्या करते रहते हैं, रोटेट करते रहते हैं। यस और नो? घूर्णन भी करते हैं, वह परिक्रमण भी करते हैं, यह तो हमको पता ही है। तो हमारे सौर मंडल में ऐसे कितने ग्रह देखने को मिल जाएंगे? भैया हमारे सौर मंडल में ऐसे कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह। कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह शामिल हैं। आप कहेंगे गुरुजी ग्रह तो नौ होते हैं, है ना। हाल फिलहाल याद रखो हमारा तारा कौन है सौर मंडल का? सूर्य। यहां पे दूरी के क्रम के अनुसार सबसे नजदीक कौन देखने को मिलेगा? कि भैया सबसे नजदीक जो आपको देखने को मिलेगा वह है बुध। कौन सा ग्रह है दोस्तों? बुध। उसके उपरांत देखने को मिलेगा आपको शुक्र, उसके बाद में है हमारी पृथ्वी, उसके बाद में है हमारा मंगल। यह चारों ही पथरीले टेरेस्ट्रियल प्लेनेट है जिनकी ठोस सतह है। इसके उपरांत क्या है? यहां पे एस्टेरॉयड बेल्ट है। क्या है? एस्टेरॉयड बेल्ट है। इसके उपरांत क्या है यहाँ पे? जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, यूरेनस है ना, तो है बृहस्पति, बृहस्पति है ना। फिर क्या है भैया? शनि। फिर क्या है भैया?
अरुण, यूरेनस को अरुण कहा जाता है, नेपच्यून को वरुण कहा जाता है। अरुण है, वरुण है, यह सारे के सारे दोस्तों आपके गैसीय प्लेनेट। ये कैसे हैं? पूरे गैस से बने हुए। ये सारे जो हमने कहा ना 99.8 तो सूर्य के पास है, बाकी जो 0.2 परसेंट बचा है, है ना, उसके अंदर भी जो मुख्यतः सतही बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल जो अंदर के चार हैं, फिर एस्टेरॉयड बेल्ट है, और उस उल्का पिंड से बने हुए एस्टेरॉयड बेल्ट के उपरांत जो है आपको देखने को मिलेगा बृहस्पति, शनि, अरुण व वरुण ग्रह। यह टोटल चार प्लस चार आठ ग्रह इसमें शामिल होते हैं। तो अरुण और वरुण, यूरेनस और नेपच्यून, है ना, ये नाम आपको थोड़े से याद रखने होंगे, है ना। तो सौर मंडल कुछ इस तरीके से दिखता है भाई। कैसा दिखता है आपके पास में? सौर मंडल कुछ इस प्रकार से दिखता है। केंद्र में निन्यानवे पॉइंट आठ प्रतिशत भार वाला द्रव्यमान गैस सारी इसके पास एक नाम क्या है? सूर्य। तारा है हमारे सौर मंडल का। इसका द्रव्यमान इतना ज्यादा, गुरुत्वाकर्षण इतना ज्यादा कि इसके खिंचाव और आकर्षण में सारे ग्रह इसके निश्चित कहीं न कहीं कक्षा में, ऑर्बिट में परिक्रमा करते हैं। सबसे नजदीक कौन सा है? मरकरी, बुध। उससे नज, उसके बाद में क्या है? वीनस, शुक्र। उसके बाद में क्या है? पृथ्वी। उसके बाद में क्या है? मंगल। उसके बाद में आप देखेंगे तो चारों तरफ छोटी छोटी उल्का पिंडों का एस्टेरॉयड बेल्ट देखने को मिलता है, एस्टेरॉयड बेल्ट देखने को मिलता है। अब ये जो एस्टेरॉयड बेल्ट है दोस्तों, इसमें छोटे पत्थर होंगे, बहुत ही बड़े-बड़े उल्का पिंड होंगे, और ये उल्का पिंड जो हैं दोस्तों साइज में कुछ सैकड़ों मीटर से कुछ किलोमीटर्स बड़े भी हो सकते हैं। सोचो दो किलोमीटर, पांच किलोमीटर बड़ी उल्का है, पत्थर की पिंडशिला है, और वो हवा में तैर रही है। सूर्य के सूर्य के गुरुत्वाकर्षण अट्रैक्शन के कारण लगातार इस आकर्षण क्षेत्र के अंदर, इस अट्रैक्शन जोन के अंदर बनी हुई है और तैर रही है, और लगातार क्या कर रही है? सूर्य की परिक्रमा कर रही। उसके बाहर पहुंचते हैं हम तो हमको देखने को मिलेगा पांचवा ग्रह जिसको हम लोग कहते हैं जुपिटर, बृहस्पति। उसके उपरांत छठा ग्रह जिसको कहते हैं शनि, जिसके कई छल्ले, कई सारे आपको जो है वलय भी देखने को मिलेंगे। गैसीय है आपके पास, गैस और धूल के कारण है। फिर आपको यूरेनस देखने को मिलेगा सातवां, और लास्ट में है आठवां आपका नेपच्यून। क्या है? नेपच्यून देखने को मिलेगा। ठीक है, सो यह है मुख्य तौर पे हमारे सौर मंडल की बेसिक ग्रहीय प्रणाली जिसको हम लोग कह सकते हैं। आइए अब हम सौर मंडल के घटकों की जानकारी लेना शुरू करते हैं। हमारे सौर मंडल के घटकों की अगर हम लोग दोस्तों जानकारी लेंगे, <clears throat> हाँ, यहां पे देखिए, अन्य आपके पास में जो है सबसे पहले तो आ गए हैं सूर्य खुद, सूर्य के बाद में आ गए आपके पास में आठ ग्रह। उन आठ ग्रहों की सीक्वेंस आपने जो है सूर्य से दूरी में याद कर दी है। उसके उपरांत आ गए हैं ग्रहों के अलावा भी सौर मंडल के अंदर क्या देखने को मिलेंगे, कुछ माइनर प्लेनेट हैं जिनको बौना ग्रह कहा जाता है, माइनर प्लैनेट्स कहा जाता है। अब इन ड्वार्फ प्लैनेट्स, ड्वार्फ प्लैनेट जैसे कि प्लूटो, पहले हम नौवां ग्रह मानते थे पर इसको जो है परिभाषा के अनुसार हटा दिया गया है। अब आठ सूची में, ग्रहों की सूची में आठ ही ग्रह हैं। इसके अलावा कई ग्रहों के जो हैं मून, जिसको चंद्रमा कहते हैं, पृथ्वी का चंद्रमा है, ऐसे ही कई ग्रहों के भी चंद्रमा है, उसकी जानकारी लेंगे। उसके उपरांत आपको लाखों क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु व एस्टेरॉयड यानी उल्का पिंड भी यहाँ पे देखने को मिले, लाखों की संख्या में ये है ना, लाखों की संख्या में आपको ये सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब सूर्य के अंतर्गत जैसे कि हमने यहाँ पे कहा मेक मेक है, है ना, आपके पास में हुआ मियाँ है, प्लूटो है, एरिस है आपके पास में, इसके अलावा आपका जो है सरल करके है, है ना। तो ये सारे के सारे क्या हैं, अन्य खगोलीय पिंड हैं ग्रहों को छोड़ करके जो मुख्य खगोलीय पिंड है। अब सूर्य का एक मध्यम आकार का तारा, हम ये नहीं कह सकते कि जो मिल्की वे गैलेक्सी में अरबों खरबों मिलियंस ऑफ द स्टार्स हैं, इन millions and billions of the star में से सूर्य एक मध्यम, एक मीडियम आकार का तारा है। मतलब ना ही तो ज्यादा छोटा है ना ही ज्यादा बड़ा है, एक मीडियम आकार, मध्यम आकार का तारा है। सूर्य की अपने केंद्र से लगभग त्रिज्या, मैं रेडियस कैलकुलेट करूं तो वह सात लाख, कितना है भैया, सात लाख किलोमीटर है। मतलब ऐसा सूर्य हमारे पृथ्वी की लगभग हम लोग कहते हैं कि 6400 के करीब है, है ना, 6380 या 90 ऐसा कुछ लिखा जाता है। मुख्यतः एवरेज कैलकुलेशन के लिए हम लोग 6400 मानते हैं। अब मित्रों यहां पे मैं आपका ध्यान इंगित करना चाहता हूं कि अगर त्रिज्या कितनी है, इतनी है, तो हम लोग टू पाई आर से परिधि निकाल सकते हैं। हम लोग जो है पाई आर स्क्वायर से कहीं ना कहीं जो है इसका वॉल्यूम, द्रव्यमान वगैरह सारी चीजें निकाल सकते हैं। अब यहां पे ऐसे आ, आ, बड़े तारे, मध्यम आकार का तारा होते हुए भी कितनी पृथ्वियां, तेरह लाख पृथ्वियां इसमें समा सकती हैं अपने आप में ही <laughs> है ना। कितना हमको क्या लगने को लगता है कि सर ये पृथ्वी है, पर ये सूर्य आकार में इतना बड़ा है, इतना बड़ा द्रव्यमान है कि तेरह लाख पृथ्वियां जो हैं इसमें समा सकती हैं। तेरह लाख पृथ्वी, यह अपने आप में छोटा स्टेटमेंट नहीं है। सो ग्रहों की जानकारी के उपरांत हम पृथ्वी और त्रिज्या की जानकारी लेते हुए अब आगे बढ़ते हैं, सूर्य को और थोड़ा बेहतर जानते हैं। सूर्य ऑब्वियसली लगातार वहां पे हमने क्या कहा, सूर्य कहां बना, रिवाइज करो, नेब्यूला में, निहारिका में, जो कि गैसों का डस्ट का, धूल का बादल था, वहां पे हाइड्रोजन हीलियम गैस ज्यादा थी, और जब उनका संघनन होगा तो कौन सी गैस ज्यादा होगी? हाइड्रोजन और हीलियम। वही हाइड्रोजन और हीलियम उच्च ताप उच्च दाब में क्या करती है? नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। उस नाभिकीय संलयन न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन के फलस्वरूप तापमान बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बिल्कुल। सो यहां तापमान आपको 6000 डिग्री सेल्सियस देखने को मिलेगा। और ये तो हम सतह की बात करते हैं, सूर्य के सतह पे है, यहां पे है तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस। 100 डिग्री के ऊपर भैया याद रखना पानी उबल के गायब हो जाता है, वेपराइज हो जाता है। सतह पे पहुंचोगे 6000 है। अगर तुम सतह से अंदर चलते गए और जो हमने कहा कि भैया हमारा कोर जो है, त्रिज्या जो है 7 लाख किलोमीटर की है, इस 7 लाख किलोमीटर की त्रिज्या के अंदर आप घुसते गए घुसते गए तो जो कोर में पहुंचोगे उस सूर्य के कोर का तापमान कितना है भैया? सूर्य के कोर का तापमान है 16 मिलियन डिग्री सेल्सियस। कितना है? 16 मिलियन डिग्री सेल्सियस। तो कोर का तापमान क्या है आपके पास में? 16 मिलियन डिग्री सेल्सियस। अब सोचिए 16 एक मिलियन में मैं वापस आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा, 1 मिलियन 10 लाख का होता है, इसके पीछे 10 लाख अगर मैं जोड़ दूं तो 160 लाख, 160 लाख डिग्री सेल्सियस, 160 लाख डिग्री सेल्सियस भयंकर तापमान है, भयंकर। सूर्य के कोर पे शायद ही कोई जा पाए। और ये सारी चीजें कहीं न कहीं कारण क्या है? नाभिकीय संलयन अभिक्रिया, क्योंकि सूर्य के अंदर अधिकतम आपको हाइड्रोजन हीलियम देखने को मिलती है, और यही हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लगातार जुड़ करके नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के फलस्वरूप जिसका निर्माण करती हैं उस गैस को हम लोग क्या लिखे थे? हीलियम गैस लिखे थे। तो सूर्य पे कौन सी गैस होती है? हाइड्रोजन व हीलियम। यह एक ईंधन का काम करती है, यह एक फ्यूल का काम करती है, ठीक है। अब सूर्य क्या घूर्णन करता है? हमने कहा बिल्कुल सर सूर्य भी घूर्णन करता है। सूर्य के घूर्णन को हमने बताया था कि यह वामाव्रत है, यह एंटी क्लॉकवाइज है। कैसा है दोस्तों? एंटी क्लॉकवाइज। मतलब क्या हुआ गुरुजी आपके पास में कि सूर्य जो है वह कहीं न कहीं पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव से अत्यधिक ऊपर से देखने पर हमें लगता है कि वह एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी की दिशा के ठीक विपरीत जो है कहीं न कहीं रोटेट हो रहा है। इसके अलावा और भी कई सारी चीजें हैं, जैसे सूर्य के निर्माण को लेकर के कि सूर्य का निर्माण कब हुआ होगा। नेबुला में होता है, निहारिकाओं में होता है कि सर कई सारे धूल और गैस के कण हैं, वो खिंचाव के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण लगभग 4.6 अरब वर्ष पहले, कितने वर्षों पहले बच्चों?
साढ़े चार अरब वर्ष पहले, एक अरब को मित्रों हम ये लिख सकते हैं एक अरब वर्ष, एक बिलियन वर्ष लिखते हैं जनरली, तो लगभग 4.6 बिलियन वर्ष या अरब वर्ष पहले गुरुत्वाकर्षण बलों के कारण सूर्य का निर्माण हुआ। और जो ये धूल का, गैस का पुंज जो था वो धीरे धीरे एक्रेशन, जुड़ाव, खिंचाव, गुरुत्वाकर्षण के कारण किसमें कन्वर्ट हो गया, इस तारे में कन्वर्ट हो गया। जैसे जैसे ये पदार्थ और केंद्रित होके गए और नजदीक आते गए, इनका सघनता बढ़ी, कंडेंसेशन बढ़ा, यह और गर्म होता गया, गुरुत्वाकर्षण बढ़ता गया और धूल के जो कण हैं अंदर, डस्ट पार्टिकल है, गैसेस हैं, वह और भी ज्यादा नजदीक आते गए, उनकी अंतःक्रियाएं होती गई और इससे एक स्नोबॉल इफेक्ट देखने को मिलता है। तो भैया स्नोबॉल इफेक्ट क्या होता है? स्नोबॉल इफेक्ट क्या होता है? स्नोबॉल जो होता है ना, बर्फ का जैसे गोला होता है आपके पास में, उसमें आपको ये देखने को मिलेगा कि बर्फ थोड़ी सी ली आपने, उसको और दबा करके और कॉम्पैक्ट किया जाता है, थोड़ी सी और बर्फ ली, गोला देखो वो क्या करता है, पहले गोला बनाने वाला बर्फ की बड़ी सी सिल्ली लेता है, उसको वो पूरा रंदे के ऊपर जो है उसको घिसता है, उसका बर्फ का जो बारूदा होता है, स्नो टाइप छोटा छोटा फ्लेक्स होता है उसका, उसको अच्छे से जो पानी का ग्लास होता है उसके पास में, उसके अंदर वो दबा दबा के कंप्रेस करता है। यस और नो, स्नोबॉल इफेक्ट इसको कहा जाता है कि आप और संघनित कर सकते हैं, आप और जोड़ सकते हैं चीजों को, कणों को और नजदीक नजदीक ला सकते हैं। वापस पढ़ो तो कि जब सघनता और बढ़ती गई, तापमान बढ़ता गया, उसके फलस्वरूप गुरुत्वाकर्षण बढ़ता गया, फलस्वरूप धूल के कण जो हैं और एकत्रित होते गए और स्नोबॉल इफेक्ट के कारण आपका ये इस स्टार का, इस तारे का निर्माण होता है। परिणाम स्वरूप एक डिस्क जैसी संरचना बन गई। क्या बनी थी दोस्तों आपके पास में? यहां पे केंद्रीय भाग में तो ये तारा रह गया, जिसके पास में लगभग 99.8% जो वॉल्यूम है, द्रव्यमान है, वह रह गया। बाकी जो भी गैस, जो भी डस्ट बच गई, वह इसके चारों तरफ एक डिस्क, एक तस्तरी नुमा एरिया में फैल चुकी थी, ठीक है ना। और यहां इस डिस्क के केंद्र में क्या बना आपके पास में, एक तारा बना, एक स्टार बना। और कोई भी चीजें जो नई बनती हैं, जो नई नवेली होती है, एकदम बच्चा सा होता है, अभी जस्ट कहीं न कहीं क्रिएट हो ही रहा है, तो उस तारे को हम लोग कहते हैं प्रोटोस्टार। क्या कहते हैं? कोई भी तारा जब नया बना है स्नोबॉल इफेक्ट से, है ना, पदार्थ जो है वो डिस्क के केंद्र के अंदर कहीं न कहीं जो है एक प्रोटोस्टार का निर्माण करता है। अब प्रोटोस्टार में भी कहीं न कहीं तापमान ज्यादा है, प्रेशर ज्यादा है, और लाखों वर्षों में जो धीरे धीरे हमने क्या कहा कि सर लगभग हमारे सूर्य का निर्माण कब हुआ था, देखो हमने लिखा कि सर 4.6 अरब वर्ष पहले। इन अरब वर्षों के बाद में जो सबसे पहले प्रोटोस्टार बना था, कुछ लाखों वर्ष बाद तापमान बढ़ता गया, दाब परिस्थितियां बढ़ती गई, और उस हाई टेम्परेचर और प्रेशर के अंदर हाइड्रोजन हाइड्रोजन से जुड़ना शुरू हो जाती है। और जब हाइड्रोजन ही हाइड्रोजन से जुड़ना शुरू हो जाती है तो क्या बनाएगी वह? हीलियम गैस बनाएगी। क्या बनाएगी? हीलियम गैस बनाएगी। और यह अभिक्रिया उष्मा उत्सर्जी अभिक्रिया होती है, इसमें तापमान उष्मा हीट रिलीज होती है, तो जो एनर्जी रिलीज होती है वही तो कहीं न कहीं तापमान बढ़ाने का कार्य करती है। राइट और रॉन्ग? राइट और रॉन्ग? उसी से ही तो सूर्य का तापमान हमने कहा कि कई millions of the degree Celsius केंद्र के अंदर है, कोर के अंदर, और सतह पे 6000 डिग्री सेल्सियस है। सो प्रोटोस्टार में धीरे-धीरे हाइड्रोजन संलयन की अभिक्रिया शुरू हो जाती है और वह प्रोटोस्टार, वह प्रोटोस्टार जब न्यूक्लियर फ्यूजन करने लग गया, जब नाभिकीय संलयन करने लग गया, तो अब मेरा प्रोटोस्टार सूर्य में परिवर्तित हो चुका है। तो जब तक किसी प्रोटोस्टार में उच्च ताप, उच्च दाब परिस्थितियों में न्यूक्लियर फ्यूजन, हाइड्रोजन संलयन की अभिक्रिया नहीं शुरू होती, वह सूर्य में परिवर्तित नहीं होता। आज जिस तारे को हम देखते हैं वह प्रोटोस्टार नहीं है, वह एक प्रॉपर मेन सीक्वेंस स्टार है। क्या है आपका? इसको एक आपके पास में जो है सूर्य के रूप में, सन के रूप में भी कहा जा सकता है, ठीक है ना, जिसमें कि न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन से संलयन होता है और एक मुख्य तारे के रूप में इसकी भूमिका देखने को मिल जाती है। अब ये तो है हमारा तारा, ये तो है हमारा सौरमंडल। अब आप बताइए कि क्या इस मिल्की वे गैलेक्सी में, इस आकाश गंगा में सूर्य जैसे और भी तारे हैं? तो मेरा उत्तर है हाँ, सूर्य जैसे और कई अनेक तारे देखने को मिलेंगे। तो जो सूर्य के जैसे और कई अनेक तारे आपको देखने को मिल रहे हैं, इन तारों के अंदर आपका एक प्रश्न होगा कि सर फिर हमारा पड़ोसी कौन है, इस क्लास में और कौन-कौन पढ़ रहे हैं? तो मैं कहूँगा कि देखो तुम पढ़ रहे हो, एक्स, एक्स वाई जेड और पढ़ रहा है, ए बी सी स्टूडेंट और पढ़ रहा है, तो सर मेरे से निकटतम बेंच पे कौन बैठा हुआ है? तो जो Solar System, हमारा सूर्य, हमारा तारा जो है, इस तारे के नजदीकतम तारा कौन सा है? यह भी तो एक प्रश्न है, यह भी तो एक प्रश्न बन सकता है। सो, यहां पे दोस्तों अल्फा सेंचुरी करके, अल्फा सेंचुरी करके एक ट्रिपल स्टार सिस्टम जो है, यह हमारे सूर्य का एक निकटतम तारा प्रणाली है, ठीक है, यह याद रखने योग्य है। फिर है प्रॉक्सिमा सेंचुरी, रेड, एक रेड ड्वार्फ है, प्लेनेट है आपके पास में, लगभग 4.2 प्रकाश वर्ष दूर स्थित है। अब याद ये भी रखना है आपके पास में एक और महत्वपूर्ण चीज <clears throat> कि सर हमारी अर्थ जो है, हमारी पृथ्वी जो है सूर्य से कितनी दूर है, सूर्य से कितनी दूर है? तो हम इसको कहते हैं एक खगोलीय इकाई। क्या कहते हैं हम लोग इसको? एक खगोलीय इकाई, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट इसको लिखा जाता है, एयू लिखा जाता है। ठीक है सर। सो अंतरिक्ष में कभी भी दूरी मापनी हो तो जनरली हम लोग ये कहते हैं कि सूर्य से पृथ्वी एक एयू दूर है, सूर्य से एक्स वाई जेड प्लेनेट इतने एयू दूर है, है ना। और दूरी का मापन जो है, अब आप कहेंगे सर वर्ष तो समय का प्रतीक है, वर्ष है, महीना है, दिन है, सप्ताह है, घंटे हैं, आवर्स है, मिनट है, सेकंड, ये तो समय का कहीं न कहीं मापन होता है गुरुजी। बट मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि अंतरिक्ष में हम प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष या जिसको हम लोग कहते हैं light, L I G H T, light year, ये जो लाइट ईयर है यह क्या कहता है कि सूर्य से निकलने वाले फोटॉन हैं, फोटॉन है, प्रकाश है, ये जो प्रकाश की किरण जो है प्रकाश के वेग से ट्रेवल करेगी, यस और नो, प्रकाश का वेग, प्रकाश का वेग, इस वेग से गति करते हुए एक वर्ष में 365 दिनों में कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर पाती है। तो यह जो डिस्टेंस होगा, इस डिस्टेंस को हम लोग कहीं न कहीं क्या कहेंगे, प्रकाश वर्ष कहेंगे। मतलब प्रकाश के द्वारा, लाइट के द्वारा एक वर्ष में 365 दिनों में कितना दूरी तय की जा सकती है। अगर मैं प्रकाश की गति से भी चलूं, अगर मैं लाइट की स्पीड से भी चलूं, तो उस लाइट की स्पीड से मैं एक वर्ष में कितना डिस्टेंस कवर कर पाऊंगा। इस दूरी को, इस डिस्टेंस को हम प्रकाश वर्ष के अंदर मापते हैं। वापस आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि हमारा निकटतम तारा भी कई प्रकाश वर्ष दूर है। मतलब हम आज जो हमारे पास में प्लेनेट के, जैसे हम चंद्रमा पे जा रहे हैं, हम मंगल पे जा रहे हैं, हम बुध पे जा रहे हैं, हम अंतरिक्ष में अन्वेषण के लिए ग्रह, अ, अ, ग्रहों के बीच में कहीं न कहीं जो है अंतरिक्षयान भेजते हैं, इसकी गति तो बहुत ही कम है। अब सोचिए अगर हमारे पास में ऐसा मेथड भी आ जाए कि भैया हम एक तारे से दूसरे तारे के ऊपर एक इंटरस्टेलर रूप से जो है आपके पास में हम कहीं के अंतरिक्षयान भेज दें और वो अंतरिक्षयान जो है प्रकाश की गति से भी चल रहा है, तो भी हमें दूसरे नजदीक तारे पहुंचते हुए कई वर्ष लग जाएंगे। सूर्य जैसे तारे अल्फा सेंचुरी ए और अल्फा सेंचुरी बी जो हैं वह हमसे 4.37 प्रकाश वर्ष की दूरी पे हैं दोस्तों, है ना। ये रहा हमारा सूर्य, है ना, यहां से है फिर ऊर्ट क्लाउड जहां पे हमारा solar system कंप्लीट हो चुका है। ये दो प्रकाश वर्ष, फिर चार प्रकाश वर्ष, चार प्रकाश वर्ष की दूरी के आसपास में है आपका प्रॉक्सिमा सेंचुरी ए, है ना, फिर है आपका alpha Centauri, alpha Centauri B. So इस तरीके से हमको देखने को मिलेगा कि अल्फा सेंचुरी जो ट्रिपल स्टार सिस्टम जो है यह कहीं न कहीं हमारे सबसे नजदीक है। तो अगर आपको नॉर्मल प्रश्न पूछा जाएगा तो ये पूछा जाएगा सूर्य के नजदीक निकटतम और कौन सा तारा है, तो आप वहां पे क्या लिख के आएंगे, अल्फा सेंचुरी लिख के आएंगे, जो कि तीन तारों का, तीन तारों का एक सिस्टम है, ट्रिपल स्टार सिस्टम है। सबसे पहले जो है नजदीकतम न्यूनतम जो दूरी पे आपको देखने को मिलेगा वह देखने को मिलेगा आपको प्रॉक्सिमा सेंचुरी। क्या देखने को मिलेगा? प्रॉक्सिमा सेंचुरी देखने को मिलेगा, ठीक है ना, 4.2 के ऊपर। और बाकी फिर जो है अल्फा सेंचुरी ए और बी यह 4.3 पे। तो इस हिसाब से सबसे नजदीक क्या है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी। सबसे नजदीक क्या है? लिखो प्रॉक्सिमा सेंचुरी। कितना दूर है हमारे पास में प्रॉक्सिमा सेंचुरी? लगभग 4.2 लाइट ईयर, 4.2 लाइट ईयर के आसपास में, ठीक है। तो प्रकाश वर्ष तो मैंने ऑलरेडी लिखाया ही है, आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं कि प्रकाश वर्ष इस बात पर निर्धारण किया जाता है कि प्रकाश द्वारा एक वर्ष में कितनी दूरी तय की जाती है। तो लाइट की स्पीड से ट्रेवल करोगे ना, आप प्रकाश की गति से भी जाओगे, स्पीड ऑफ लाइट है ना, उससे लगभग नौ पॉइंट नौ पॉइंट पांच ट्रिलियन किलोमीटर एक साल में, कितना? 9.5 ट्रिलियन किलोमीटर, या फिर जिसको हम लोग लिख सकते हैं 6 ट्रिलियन मील, है ना, इतनी दूरी तय की जा सकती है। तो सोचिए इसको मल्टीप्लाई कीजिए 4.2 से, इतनी दूरी तय करनी होगी तब जाके आप दूसरे नए सौरमंडल निकटतम तारे से मिलेंगे। और याद रखना ये तो सबसे निकटतम है, इससे भी कई दूर दूर तारे और ऐसे अरबों तारे हैं जिससे हमारी आकाशगंगा मिल्की वे गैलेक्सी बनी हुई है। अब मित्रों हम लोग यहां पे बात करते हैं इससे आगे, इससे आगे जो है हमारा ध्यान आकर्षित करने के लिए है चंद्रमा और वलय। देखिए हमारा जो इस तारकीय प्रकृति के अंदर, हमारे इस Solar System के अंदर सूर्य जो है इसका कोई अपना चंद्रमा है क्या? नहीं सर, सूर्य का कोई भी अपना अलग से मून नहीं है, ठीक है ना। पर हाँ, कई सारे ग्रह हैं जो सूर्य की लगातार परिक्रमा कर रहे हैं, सभी को सर्वविदित पता है। कुछ ग्रहों के जो हैं चंद्रमा या कुछ ग्रहों के मून जरूर देखने को मिलते हैं जो उनकी परिक्रमा करते हैं, जैसे कि पृथ्वी की परिक्रमा एक चंद्रमा कर रहा है आपके पास में, तो सूर्य जो है आपके पास में एक समय क्या था आपके पास में, तस्तरी नुमा गैस का, धूल का एक डिस्क की आकृति में घिरा हुआ था, और गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से ही तो सारे के सारे जो धूल के कण जो थे वो वलय के अंदर, है ना, वो आ चुके थे, और लास्ट में कुछ धूल के कण और बच गए, वो कूपर बेल्ट में या ऊर्ट क्लाउड में बदल गए, है ना, और वो आज भी सूर्य को घेरे हुए हैं, आज भी हमारे सौर मंडल को घेरे हुए हैं। तो सूर्य के चारों तरफ तो ये ग्रह है, और उसके बाद भी आपको यहां पे एक और लास्ट में गैस का क्लाउड देखने को मिलता है, है ना, कूपर बेल्ट, इसको क्या कहते हैं हम लोग?
क्यूपर बेल्ट कहते हैं। उसके भी कुछ और आप प्रकाश वर्ष आगे जाएंगे तो आपको एक और जो है कहीं न कहीं जो है ऊर्ट क्लाउड या ऊर्ट बादल देखने को मिलेगा। यह भी कहीं न कहीं धूल के गैसेस का वलय ही है जो चारों तरफ देखने को मिलेगा, ठीक है ना। सो ऊर्ट क्लाउड्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। अब बात आती है सूर्य की संरचना के अंदर, तो आप हेडिंग डाल दीजिए नया, just put a new heading, नई संरचना आप लिखेंगे आपके पास में सूर्य की संरचना। अब इस हेडिंग में आपको सबसे पहले यह बताना है कि हमारा जो सूर्य है वो किससे बना हुआ है। सर हमारा सूर्य जो है हमने बताया सर हाइड्रोजन से बना हुआ है। हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर के कौन सी गैस बना दी है, तो हीलियम। तो दो मुख्य गैसें हैं, पहली है हाइड्रोजन और दूसरी है हीलियम। इन गैसों से हमारा सूर्य बना हुआ है और लगभग इसकी त्रिज्या सात लाख आ, आ, किलोमीटर के आसपास में आपने बताई। तो इसकी संरचना और आकार जो है वो अभिकेंद्रीय अपकेंद्रीय दोनों ही बलों से संतुलित होती है। अभिकेंद्रीय बल क्या होगा आपके पास में, जो सेंटर की तरफ लग रहा है आपके पास में लगातार। अपकेंद्रीय बल कौन सा है, जो इसके रोटेशन के कारण, घूर्णन के कारण, पृथ्वी से कई गुना ज्यादा इसका घूर्णन है जो कि बाहर की तरफ लगता है। तो कुछ बल है वो अंदर की लगते तरफ लग रहे हैं आपके पास में सूर्य में, और कुछ बल जो है वह बाहर की तरफ लग रहे हैं लगातार। सो हमारे सूर्य की जो स्ट्रक्चर है इसके ऊपर कई सारे बल अंदर की तरफ लग रहे हैं रोटेशन के कारण। याद रखो हमने कहा था संवेगीय कहीं न कहीं जो बल लगता है उसके कारण क्या होता है, एक मोमेंटम, एक गति मिलती है सूर्य को भी, ठीक है। और यहां पे आपके अभिकेंद्रीय व अपकेंद्रीय दोनों ही बल लगे रहते हैं। सो यहां पे अपकेंद्रीय व अभिकेंद्रीय दोनों ही बल जो है लगातार सूर्य पे कार्य कर रहे हैं। और यह एक इन दोनों बलों के अंदर अगर संतुलन होगा, अगर इन दोनों बलों के अंदर संतुलन होगा और उस संतुलन के फलस्वरूप ही जो है आपका तारा जो है वह कहीं न कहीं अच्छे से फंक्शन कर पाएगा। अभिकेंद्रीय बल के रूप में अगर देखा जाए तो कौन-कौन से बल हैं? सूर्य का जो है सबसे पहला बल तो है हम कहते हैं गुरुत्वाकर्षण। क्या है? अभिकेंद्रीय बल, जो केंद्र की तरफ लगते हैं, जो अलग-अलग धूल गैस कण हैं, 99.8% जो है पूरे Solar System का धूल के कण, डस्ट पार्टिकल, गैस इसी के पास है। तो सबसे पहला है अभिकेंद्रीय बल जो केंद्र की तरफ लगता है। अभिकेंद्रीय बल के रूप में कौन सा बल होगा? तो आप लिखेंगे गुरुजी यहां पे होगा आपका गुरुत्वाकर्षण बल होगा। कौन सा बल है? गुरुत्वाकर्षण बल होगा आपके पास में, है ना। और यही गुरुत्वाकर्षण बल है जिसके कारण जो है आपके सूर्य का आकार कम होता है। अंततः जो है लास्ट में जाते हुए हमने ये भी पढ़ा था, याद करो लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था कि स्टार जो है वह ब्लास्ट भी हो सकता है या अंदर कोलैप्स भी हो सकता है और न्यूट्रॉन स्टार में भी बदल सकता है। और न्यूट्रॉन स्टार बदल जाता है तो ग्रेविटेशनल वेव्स के बारे में पढ़ा था, जिसको हमने कहा था गुरुत्वाकर्षण की जो है ग्रेविटेशनल की वेव्स होती हैं, है ना, तरंगे होती हैं। तो यहाँ पे अंत में जाते हुए क्या न्यूट्रॉन स्टार भी बन सकता है। तो ये तो हो गया गुरुत्वाकर्षण एक तरह का अभिकेंद्रीय बल जो कि सारी चीजों को बांधे रखता है और सूर्य के आकार को कम करने का काम करता है। और कुछ बल बाहर की तरफ भी लगते हैं। सर सूर्य के अंदर लगातार क्या हो रहा है, एक नाभिकीय अभिक्रिया हो रही है। उस नाभिकीय अभिक्रिया के फलस्वरूप जो है हम लोग क्या कहते हैं कि सर नाभिकीय संलयन अभिक्रिया हो रही है। और इस नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के कारण, परमाणु संलयन के कारण बड़ी मात्रा में ऊष्मा पैदा होती है। क्या पैदा होती है आपके पास में? ऊष्मा, हीट, है ना, यह पैदा होती है। और यही ऊष्मा, देखो किसी भी चीज को आप हीट दोगे तो क्या वो फैलेगा? हवाओं का भी विस्तार होगा, है ना। पानी को गर्म करते हो तो पानी भी उबल करके ना जो फैलने लगता है, यस और नो। कणों के बीच की दूरी बढ़ने लगती है कि नहीं बढ़ने लगती है? एग्जैक्टली। और इसी कारण अपकेंद्रीय बल के रूप में विस्तार की प्रकृति होती है ना। तो यहाँ पे हर एक चीज का जो है कहीं न कहीं विस्तार संभव है, यस और नो। यहाँ पे विस्तार की प्रवृत्ति के रूप में जो है यह कार्य करेगा। सो, लगातार जो गुरुत्वाकर्षण कार्य करता है, लगातार जो संलयन के द्वारा बनी हुई जो ऊष्मा है यह इसके विस्तार का कार्य करती है। और इसी कहीं न कहीं विस्तार और आकार को कम करने के लिए गुरुत्वाकर्षण और संलयन के जो फोर्सेस है लगातार कार्य करते हैं और सूर्य को अपनी निश्चित स्थिति में, आकार में जो है वह बनाए रखते हैं, ठीक है ना, वह बनाए रखते हैं, ठीक है। कहाँ पे गया भैया? <clears throat> अच्छा, सूर्य और पृथ्वी के बीच का डिस्टेंस 150 किलोमीटर्स है, 150 मिलियन किलोमीटर्स है। इसको हम लोग क्या लिखते हैं, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट या फिर एक खगोलीय इकाई लिखते हैं, है ना। सो संरचना के अंतर्गत आपके दो बल कार्य करते हैं, एक है अभिकेंद्रीय, एक है अपकेंद्रीय बल। और अभिकेंद्रीय और अपकेंद्रीय बल में अभिकेंद्रीय बल जो है वह बल है आपके पास में गुरुत्वाकर्षण वाला, अपकेंद्रीय बल है वह परमाणु संलयन के द्वारा पैदा होने वाली ऊष्मा है जो कि विस्तार की प्रकृति रखती है। और यही अभिकेंद्रीय और अपकेंद्रीय बल मिलकर के सूर्य को उसकी वास्तविक अभी की स्थिति में रखते हैं। अब इस सूर्य के ऊपर कौन से बल लग रहे हैं ये पता चल गया हमको। सूर्य के बारे में एक और जानकारी लेनी है। सूर्य का विकिरण क्षेत्र क्या है, सूर्य के कोर की जानकारी लेंगे, उसके संवहन क्षेत्र की, फोटोस्फीयर, प्रकाश मंडल, क्रोमोस्फीयर की जानकारी लेते हुए लास्ट में कोरोना, हेलियोस्फीयर क्या होता है, हेलियोपॉज क्या होता है, है ना, टर्मिनल शॉक क्या होता है। तो सूर्य और सूर्य से निकलने वाली सारी जो प्रकाश है, सारी जो किरणें हैं, इनकी तमाम अन्य जानकारी जो है हम यहाँ पे लेने की कोशिश करेंगे।
अब हम यहाँ पे अगला जो है प्रश्न, आप हेडिंग डालेंगे, सूर्य की संरचना हेडिंग चल रही है अपनी, उसी के अंदर जो है आगे लिखने की कोशिश करेंगे कोर। क्या लिख रहे हैं हम लोग मित्रों? हम लिख रहे हैं यहाँ पे कोर के बारे में कि जो हमारे सूर्य का कोर है, सूर्य का कोर जो है ऑब्वियसली इसको हम लोग एक और शब्द यहाँ पे यूज करते हैं इसके लिए कि यह एक तरह का पावर हाउस है, यह सूर्य का पावर हाउस भी कहलाता है। जैसे हमारी कोशिकाओं में होता है ना माइटोकॉन्ड्रिया, हमारी कोशिकाओं में होता है माइटोकॉन्ड्रिया जिसे पावर हाउस कहा जाता है। कारण क्या है, यहाँ पे थर्मोन्यूक्लियर या फिर इसको कह सकते हैं नाभिकीय जो संलयन अभिक्रिया है, नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं यहीं होती हैं। क्योंकि नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं यहीं पे होती हैं, यहाँ ऊर्जा उत्पन्न होती हैं और सूर्य के कोर को हम पावर हाउस के नाम से भी जानते हैं। अब याद रखना, इतना अप्रत्याशित तापमान होता है कि असामान्य रूप से जो है आपके पास में इसमें आ, हमने कहा था कि कई millions of the thousands and the millions of the degree Celsius यहाँ पे टेम्परेचर रहेगा। यहाँ पे जो आपकी टेम्परेचर देखने को मिलेगी, इस टेम्परेचर के कारण जो है आपका चारों तरफ एक विकिरण क्षेत्र देखने को मिलेगा। जो यहाँ ऊर्जा बनी है, इसके फलस्वरूप जो आपको यहाँ पे ऊर्जा देखने को मिलती है, यही ऊर्जा बाहर की ओर बढ़ती है और एक सूर्य के कोर के चारों तरफ एक विशिष्ट परत का निर्माण करती है। यह है आपका कोर, यह है आपका कोर, और इसके चारों तरफ यह जो कोर से निकली हुई ऊर्जा है यह बाहर की ओर लगातार बढ़ती है, है ना। तो लिखेंगे कोर से निकली ऊर्जा, कोर से निकली ऊर्जा जो होती है वह चारों ओर बढ़ती है और एक विशिष्ट परत का निर्माण करती है। चारों ओर बढ़ती है और, और विकिरण, विकिरण परत का या विकिरण क्षेत्र का निर्माण करती है। और तुम्हें पता है लगभग सूर्य के कोर से, यहाँ के जो सूर्य का ये जो कोर है, इस कोर से निकलने वाली एनर्जी जो है ना, वो कितने टाइम बाद में जो है, कितने टाइम तक जो है यहाँ से रिलीज हो सकती है, लगभग मैं कह सकता हूं डेढ़ लाख वर्ष। तो विशिष्ट परत के माध्यम से जो विकिरण होती रहती है, रेडिएशन होती रहती है, इसको हम लोग रेडिएशन जोन भी कहते हैं, है ना। यह जो रेडिएशन जोन है आपके पास में, रेडिएटिव जोन इसको कहा जाता है, इंटरनल स्ट्रक्चर में है सूर्य का। ये रेडिएटिव जोन से जो ऊर्जा है वह लगातार कितने वर्षों तक, एक लाख सत्तर हजार वर्ष वर्षों तक विकिरणित होती हैं। तो इतना समय जो है ऊर्जा को विकिरणित होने में लगा दिया जाता है आपके पास में। अब जो एनर्जी रिलीज हुई है, है ना, सूर्य की ऊर्जा है वो सतह की ओर आ रही है रेडिएटिव जोन से। ऊर्जा कहाँ बन रही है, पावर हाउस कहाँ है सर? पावर हाउस तो कोर है, और जो वहाँ से ऊर्जा निकली है वो ऊपर की तरफ विकिरणित हो रही है, रेडिएट हो रही है, रेडिएटिव जोन है, और वो रेडिएटिव जोन के द्वारा वो ऊपर की तरफ पहुँचती है। लास्ट में आते हुए आता है आपका कन्वेक्शन जोन, जिसको कहा जाता है संवहन क्षेत्र। क्या कहा जाता है? कन्वेक्शन जोन, जिसको कहा जाता है संवहन क्षेत्र। अब इस संवहन क्षेत्र में क्या होगा, ये उसके ऊपर वाला ये वाला जोन है, ये वाला जोन है, हम कलर चेंज करते हैं, कलर व्हाइट रखते हैं, ये वाला जोन, ये वाला जोन, इसको कन्वेक्शन जोन भी कहा जाता है। अब ये कन्वेक्शन जोन का क्या काम होता है, इस क्षेत्र के अंदर सूर्य की जो ऊर्जा है सतह की ओर लगातार गतिमान हो रही है, और सूर्य की ऊर्जा गतिमान होने के साथ में जो गैसें हैं सूर्य के अंदर वो गर्म होने के और जो है ठंडा होने से संवहन धाराएँ निर्मित होती है ना। तो लगातार आपके पास कुछ गैसेस गर्म हो रही हैं और लगातार कुछ गैसेस जो नीचे की तरफ जा रही है गर्म हो रही है, ऊपर की तरफ आ रही है, वापस ठंडी हो जा रही है, तो संवहन धाराओं का निर्माण करती हैं और इसके माध्यम से लगातार सूर्य की हीट जो है वह रेडिएटिव जोन से कन्वेक्शन जोन से आ जाता है। तो देखो अगर हम इस तरीके से सूर्य को पढ़ें, सो यहां पे तो क्या है कोर, उसके बाद में क्या है, आपने कहा था कि सर यहां पे विकिरणित हो रही है ऊर्जाएँ, तो हमने इसको कहा था रेडिएटिव जोन। क्या था? रेडिएटिव जोन, है ना। लास्ट में यहां पे जो है कन्वेक्शन करंट्स देखने को मिलेंगे, है ना, कन्वेक्शन करंट्स देखने को मिलेंगे, और इसको हमने क्या कह दिया, संवहन क्षेत्र, कन्वेक्शन एरिया, कन्वेक्शन एरिया, या इसको जो है कन्वेक्टिव जोन भी कहा जाता है, संवहन क्षेत्र, है ना, जहां पे सूर्य की ऊर्जा जो है सतह की ओर गतिमान होती है। तो इसमें लिखेंगे आप, है ना, इस क्षेत्र से सूर्य की ऊर्जा सतह पर गतिमान होती है। यहां तक क्लियर है सभी को। और यह धीरे-धीरे जो है, जैसे जो ऊर्जा है वो ऊपर की तरफ जाती है, गैसों का तापमान कम हो जाता है, वापस जो है ये नीचे की तरफ आती है, अंदर टाइम टेम्परेचर ज्यादा है, तो यहाँ पे लगातार गैसें गर्म होती रहती हैं, गैसें ठंडी होती रहती हैं, और ये एक सर्कुलर संवहन कन्वेक्शन करंट का फॉर्म ले लेते हैं। अब जब यहाँ पे टेम्परेचर तापमान जो है यह ऊपर की तरफ आ चुका है तो लास्ट में जाते हुए कोई भी चीज जो प्रदीप्तित है, कोई भी चीज जो है आपके पास में प्रकाशमय है, उसके चारों तरफ एक ऑरा देखने को मिलेगा, चमक देखने को मिलेगी, जिसको हम लोग प्रकाश मंडल कहते हैं, जिसको हम लोग फोटोस्फीयर कहेंगे। क्या कहेंगे आपके पास में? फोटोस्फीयर या प्रकाश मंडल। अब ये फोटोस्फीयर या प्रकाश मंडल क्या है दोस्तों? सूर्य की बाहरी परत है जो दृश्य प्रकाश उत्सर्जित करती है। जो हीट रिलीज होती है ना, उस हीट में से आपको पता होगा ना कि हमें क्या दिखता है, विबग्योर ही तो दिखता है, violet, indigo, blue, yellow, orange, red, है ना। इसके आगे का हम लोग कहते हैं इंफ्रारेड है, अवरक्त विकिरणें नहीं देख पाते हम आंखों से। इसके कम वाली जो है जिसको हम यूवी कह देते हैं, अल्ट्रा वायलेट रेज कह देते हैं, पराबैंगनी विकिरणें हमको नहीं दिखती हैं। तो जो दृश्य प्रकाश उत्सर्जित करने वाली सूर्य की बाहरी परत है, इसे प्रकाश मंडल कहते हैं। तो इसका तापमान जो है लगभग मित्रों, तापमान जो है वह 4000 से 6000 डिग्री सेल्सियस के बीच का तापमान रहता है दोस्तों आपके पास में, 4000 से 6000 के बीच का। और प्रकाश मंडल है ना, लिखेंगे सूर्य की बाहरी सतह जहां से दृश्य प्रकाश, दृश्य प्रकाश जो है वह लगातार उत्सर्जित होता है, है ना। और जिस सतह से उत्सर्जित होता है उस सतह को हम लोग क्या कहते हैं, फोटोस्फीयर नाम दिया जाता है। बस इतना सा है कि प्रकाश मंडल जो इसके प्राथमिक घटक के रूप में जो सूर्य से प्राप्त जो है, है ना, हम लोग कहते हैं कि लगभग नाइन, आ, हमारे पास में चौहत्तर परसेंट जो है हाइड्रोजन है, तेईस परसेंट के करीब हीलियम है, वह देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे गैसेस काफी ज्यादा मात्रा में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। अन्य भी तत्व होंगे, कोई भारी तत्व भी होंगे आपके पास में। कई खगोल विज्ञानी कहते हैं कि सर जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर के क्या बना रहे हैं, हीलियम बना रहे हैं। वैसे ही हीलियम और हीलियम मिलकर के क्या बना सकते हैं, कार्बन बना सकते हैं। कार्बन और कार्बन मिलकर के और भी आपके हैवी, हैवी मेटल्स बना सकते हैं। यस और नो, यस और नो, बिल्कुल सर। सो यहाँ पे हैवी एलिमेंट्स भी देखने को मिल सकते हैं। ओवरऑल यहाँ पे याद रखना है कि कुल द्रव्यमान का, सूर्य के द्रव्यमान का दो परसेंट के आसपास में इस फोटोस्फीयर के अंदर गैसेस व अन्य एलिमेंट्स के अंदर कणिकाएं के रूप में जो है प्रकाश मंडल, जो सबसे सामान्य घटनाएं यहाँ पे देखने को मिलती है। तो यहाँ पे जो आपने सुना होगा कि जब किसी भी चीज को तापमान बहुत ज्यादा दे दिया जाता है, चार हजार छह हजार डिग्री सेल्सियस के आसपास, वो प्लाज्मा के अंदर का चेंज हो जाता है। तो ये प्लाज्मा संवहन की कोई कई कोशिकाएं हो सकती हैं ना, सेल हो सकते हैं आपके पास में। तो प्लाज्मा कन्वेक्शन सेल्स होते हैं जो सूर्य के अंदर से जो प्लाज्मा है, जो हीटेड मटेरियल है, वो बाहर की तरफ लेके आते हैं। और प्रत्येक का व्यास जो है आपके पास में एक हजार, एक हजार किलोमीटर के आसपास का यह देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर आपको कई सारे ऐसे जो है कन्वेक्शन जोन देखने को मिलेंगे और इन कन्वेक्शन जोन में से सूर्य के अंदर से जो प्लाज्मा मटेरियल जो है, है ना, जो उच्च तापमान का है, हजारों लाखों डिग्री सेल्सियस का तापमान का जो है वह प्लाज्मा बाहर की तरफ रिलीज होता रहता है, उससे एनर्जी लगातार रिलीज होती रहती है। ये तो फोटोस्फीयर है, समझ में आ गया, जहां से दृश्य प्रकाश रिलीज होता है। फोटोस्फीयर के बाद में एक और चीज देखने को मिलती है जिसको हम लोग कहते हैं क्रोमोस्फीयर। क्या कहते हैं? क्रोमोस्फीयर के ऊपर प्रश्न भी आया है UPSC के अंतर्गत। क्रोमोस्फीयर लिखेंगे, क्रोमोस्फीयर प्रकाश मंडल के ऊपर देखने को मिलता है, ठीक है ना। सो यह कहाँ है आपके फोटोस्फीयर, या फिर जिसको हम लोग कहते हैं प्रकाश मंडल के ऊपर की सतह है दोस्तों, के ऊपर की सतह देखने को मिलेगी। और ये जलती हुई जो गैसेस, क्योंकि सूर्य से लगातार गैसेस तो है ही हैं, और ये गैसेस जो जलती हुई गैसेस की जो है एक परत है, है ना, क्या है आपके पास में, जलती गैसों की परत है। इसका तापमान क्या होगा? इसका तापमान कम होगा, इसका तापमान जो है सापेक्ष रूप से देखा जाए तो कम होगा। इसका मतलब है कि यह थोड़ा ठंडा होता है। ठंडा किससे कंपेयर किया, मतलब हमारे जैसे नहीं कि सब फ्रिज जितना ठंडा <laughs> यहाँ पे तापमान मतलब कोर में लाखों डिग्री सेल्सियस है, है ना, सतह के ऊपर 4000 डिग्री 6000 डिग्री है, यह थोड़ा और कम होगा। तो, तो क्रोमोस्फीयर होता है, वहां का तापमान जो है वह लगभग कम होता है, जिसको मैं लिख सकता हूं 4000 डिग्री सेल्सियस। कितना है आपके पास में? 4000 डिग्री सेल्सियस के आसपास का इसका तापमान होता है। ऑब्वियसली अब यहाँ पे ये एक पतली परत है जहाँ पे गैसेस जो है लगातार इनका दहन हो रहा है, गैसेस लगातार जल रही हैं, तो क्या चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के आसपास में ये ज़्यादा देखने को मिलेगी? यहाँ पे लगातार मैग्नेटिक आपको जो है इफेक्ट देखने को मिलेगा। ये क्षेत्र वहाँ पे जहाँ पे प्लाज्मा जो है वह इस एरिया को कंट्रोल करता है, जहाँ प्लाज्मा ज़्यादा है वहाँ पे आपको ज़्यादा मैग्नेटिज्म देखने को मिलेगा, जहाँ कम है तो बड़ी बड़ी संरचनाओं का यह आकार ले सकता है। कई बार आपके पास में छोटा मोटा इस रूप में, इस रूप में, इस रूप में, इस रूप में, ये पूरा क्या है, इसके चारों तरफ, सूर्य के चारों तरफ ये क्या है, यह इसको ही तो हम लोग क्रोमोस्फीयर कहते हैं। प्रकाश मंडल फोटोस्फीयर के ऊपर जो जलते गैसों की एक परत है जो कभी-कभी सूर्य के कोरोना क्षेत्र तक भी पाई जा सकती है। अब इसके उपरांत हम एक और क्षेत्र पढ़ते हैं, कोरोना। कोरोना, अब ये कोरोना क्या है, सूर्य की संरचना में ही आता है ये भी। सूर्य का कोरोना जो है, देखो टेम्परेचर क्या है, कोई भी चीज का टेम्परेचर जब तापमान ज्यादा है, है ना, तापमान बहुत ज्यादा है और तापमान उच्च होने के कारण क्या होगा, जो गैस होंगे वह क्या हो जाएगी आपके पास में, आयनित हो जाएगी, आयोनाइज्ड हो जाएगी। आयोनाइज्ड मतलब या तो धन आयनित हो गई या ऋण आयनित हो गई, है ना, पॉजिटिवली निगेटिवली चार्ज हो गई। सो सूर्य का कोरोना क्या होगा, सूर्य के कोरोना में, कोरोना में आयनित तत्वों से ज्यादा यहाँ पे गैसेस देखने को मिलेगी। सो आप लिख सकते हैं सूर्य का कोरोना जो है आयनित तत्वों से पूर्ण होता है, है ना। यहाँ पे आपको आयनित तत्वों से एक पूर्ण क्षेत्र देखने को मिलेगा। इस क्षेत्र को हम लोग कोरोना नाम दे देंगे। इस क्षेत्र को क्या नाम दे देंगे, कोरोना नाम दे देंगे। ऑब्वियसली यहाँ पे आयनाइज्ड जैसे क्या होगा आपके पास में, जैसे एक्स रेज देखने को मिलेगी, है ना। और क्या देखने को मिल सकता है आपके पास में, जैसे हम कहते हैं सूर्य से आने वाली पराबैंगनी विकिरण है जिसको ओजोन रंग, ओजोन लेयर रोक देती है। तो इसी कोरोना वाले, कोरोना क्षेत्र के अंदर और क्या देखने को मिलेगी आपको, अल्ट्रावायलेट रेस, यूवी रेस, पराबैंगनी किरणें जो हैं वह देखने को मिलेगी, है ना। और इसका तरंग दैर्ध्य से कई चमक उत्पन्न होती है ना, क्योंकि इनका तरंग दैर्ध्य ज्यादा होता है, तो एक चमक यहाँ पे देखने को मिलेगी, एक लाइट यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो सूर्य के चारों तरफ, है ना, क्या देखने को मिलेगा, यह एक कोरोना, यह एक आयनित तत्वों से पूर्ण क्षेत्र देखने को मिलेगा। अत्यधिक पराबैंगनी, अत्यधिक यहाँ पे एक्सरेज, ज्यादा चमक के साथ देखने को मिलने वाली है। यह समझ में आया। अब सूर्य से लगातार ये सारी चीज़ें आपको जो है मैं एक बार वापस जो है समझाना चाहूँगा कैसे हैं क्या है, ताकि जो है आप इसको बहुत ही अच्छे से एक बार वापस समझ लें। इसको थोड़ा सा रिवाइज करो कैसे कर सकते हैं। हम पढ़ रहे हैं मित्रों सूर्य की संरचना। हमने बताया गुरुत्वाकर्षण अभिकेंद्रीय है, जबकि आपके नाभिकीय संलयन और उसकी ऊष्मा जो अपकेंद्रीय बल के रूप में दोनों कार्य करते हुए सूर्य को संतुलित करते हैं। सूर्य का एक कोर है जिसे पावर हाउस कहते हैं। नाभिकीय संलयन अभिक्रिया वहां होती है जहां से ऊर्जा बनती है। वह ऊर्जा कई अगले हजारों लाखों वर्षों तक जो हैं कोर से निकल करके जो है चारों ओर बढ़ती जाती हैं और यहाँ से चा विकिरणित होती जाती, इसे रेडिएटिव जोन भी कहते हैं। इसके बाद में जो है हमने पढ़ने की कोशिश की थी कि सर एक संवहन क्षेत्र होगा। इस संवहन क्षेत्र के अंदर सूर्य की ऊर्जा सतह की ओर गतिमान होती है। कई कन्वेक्शन साइकिल्स जो ऊपर की तरफ गैसों को ले जाके ठंडा कर देते हैं और यहाँ पे कन्वेक्शन जोन या आपके पास में जिसको हम संवहन क्षेत्र कहते हैं वह देखने को मिल रहा था। इसके उपरांत हमने कहा था कि जो दृश्य प्रकाश जहां से उत्सर्जित होता है वह फोटोस्फीयर, प्रकाश मंडल। तो तुम सूर्य को देखते हो ना सुबह सुबह उठते ही जो जल चढ़ाते हो, जो सुबह दिन में शाम को जो सूर्य दिखता है, तो तुम फोटोस्फीयर प्रकाश मंडल को देख रहे हो। तो किसको देख रहे हो? तो सूर्य का प्रकाश मंडल आपको दिख रहा होता है, क्रोमोस्फीयर दिख रहा होता है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। इसके उपरांत यहाँ पे सॉरी जो प्रकाश मंडल है, फोटोस्फीयर है, ये क्रोमोस्फीयर है जहां पे तो गैसेस जल रही हैं, तापमान यहाँ का कम देखने को मिलेगा। लास्ट में है कुछ आयनित क्षेत्र होंगे, उस आयनित क्षेत्र के अंदर एक्सरेज, यूवी रेज देखने को मिलेगी, उसे कोरोना कहा जाएगा। तो हमने कोर से लेके कोरोना तक सारी चीजें जानकारी मिली। अब इसके उपरांत हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि सूर्य के लिए एक शब्द यूज किया जाता है जिसको क्या कहा जाता है, सन जो है ना, सन, सूर्य, इसके लिए एक शब्द यूज किया जाता है हेलियो। कौन सा वर्ड यूज किया जाता है? हेलियो वर्ड इसके लिए यूज किया जाता है। अब कोई भी प्रभाव क्षेत्र रहता है उसको हम स्फीयर लिखते हैं, राइट। प्रभाव क्षेत्र को क्या लिखते हैं हम लोग? स्फीयर लिखते हैं। सो सपोज ये हमारा सूर्य है और इसके द्वारा निकली हुई जो विकिरणें हैं, इसके द्वारा निकले हुए चार्ज पार्टिकल आयनित कण हैं, जो गैसेज हैं, इसका जो कोरोनल मास इजेक्शन है, जो सोलार फ्लेयर है, सूर्य से निकली हुई कहीं न कहीं जो है आ, उसका प्रभाव, उसके चुंबकीय, उसके गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव क्या आसपास में कई सारे जो है एस्ट्रोनॉमिकल माइल्स तक देखने को मिलेगा, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स तक देखने को मिलेगा? यस, बिल्कुल देखने को मिलेगा। सो, सूर्य और सौरमंडल के आसपास का वह क्षेत्र जहां सूर्य का चुंबकीय क्षेत्र, सौर सूर्य से निकलने वाली हवाएं, चार्ज पार्टिकल, सौर पवनें, जिसमें सौर पवनों में क्या होता है जिसको हम लोग कहते हैं सोलार विंड्स, क्या लिखते हैं? सोलार विंड, सौर पवनें, इसमें पाए जाते हैं प्रोटॉन्स। क्या होते हैं? प्रोटॉन्स, जो धनावेशित होते हैं, है ना। अच्छा, सोलार विंड्स में धनावेशित प्रोटॉन्स के अलावा इलेक्ट्रॉन्स भी हो सकते हैं। इलेक्ट्रॉन क्या होंगे आपके पास में? ऋणावेशित। तो सोलार विंड्स में पॉजिटिव चार्ज और निगेटिवली दोनों ही चार्ज पार्टिकल्स होंगे। और यह कितने क्षेत्र में फैले हुए? सो आप इसके आगे हेडिंग लगाएंगे हेलियोस्फीयर की। हेलियोस्फीयर में हम लोग लिखते हैं दोस्तों कि हेलियोस्फीयर वह क्षेत्र है, हेलियोस्फीयर सूर्य लिखेंगे, हेलियोस्फीयर सूर्य व सौर मंडल के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां, ये वो क्षेत्र है जहां पे सूर्य की चुंबकीय क्षेत्र, जहां पे सूर्य का चुंबकीय क्षेत्र एवं सौर पवनें, सौर पवनें मतलब सोलार विंड, जिसमें कि धनायित आपके पॉजिटिवली चार्ज, निगेटिवली चार्ज जो आयनित हैं, है ना, जो प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन युक्त जो सौर पवनें हैं, है ना, वह कहीं न कहीं देखने को मिलेंगे सूर्य के, जहां तक जो है सौर चुंबकीय क्षेत्र व सौर पवनें, है ना, देखने को मिले।
देखने को मिलती है, ठीक है ना। तो सौर मंडल के चारों तरफ वह क्षेत्र जहाँ सूर्य का चुंबकीय क्षेत्र और सौर से निकली हुई धनावेशित, ऋणावेशित या फिर जिसको हम सौर पवनें कह सकते हैं, सोलार विंड्स कह सकते हैं, वह देखने को मिले, उसे हेलियोस्फीयर के रूप में जाना जाता है। अब हेलियोस्फीयर है क्या एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो हमारा जो ग्रह है तो सौर हवाएँ जो हैं, सोलार विंड जो हैं, वो ग्रहों की कक्षाओं के भी परे तक फैला हुआ है आपके पास में, है ना। जो जैसे ये सूर्य है, है ना, सूर्य से बीच में ये ग्रह है, यहाँ पे एक ग्रह है, यहाँ पे एक ग्रह है, यहाँ पे एक ग्रह है, तो यह ग्रह तो सूर्य की परिक्रमाएँ कर रहे हैं, यह ग्रह तो सूर्य की परिक्रमाएँ कर रहे हैं, इससे भी दूर तक जाता है आपका हेलियोस्फीयर, जो सूर्य की पवनें हैं, सोलार विंड्स हैं और सूर्य का चुंबकीय क्षेत्र वो उससे भी बियॉन्ड जाता है। तो एक सौर मंडल के चारों तरफ एक बुलबुले का, एक बबल का निर्माण करता है, हेलियोस्फीयर के रूप में इसको जाना जाता है, ठीक है ना। फिर आता है आपका विंड शॉक। विंड शॉक क्या होता है कि अंतरतारकीय अंतरिक्ष में सूर्य के साथ में जो आपके पास में ये गति कर रहा होता है आपके पास में, तो विंड शॉक के समान यह संरचना कहीं न कहीं इंटरस्टेलर स्पेस के अंदर सूर्य के साथ गति करती हुई, आ, कोई भी चीज गति करती है, जैसे मैं कहता हूं एक जहाज पानी में गति करती है तो क्या एक लहरों का निर्माण करेगी? पेबल, कंकड़ डाला तुमने पानी के अंदर तो क्या वहाँ पे लहरें पैदा होंगी? Exactly exactly. तो सूर्य भी तो कहीं ना कहीं आकाश गंगा के अंदर जो है परिक्रमा कर रहा है, यस। तो जो सूर्य के चारों तरफ का एक हेलियोस्फीयर, एक बबल है जिसके अंदर पूरा Solar System है, सौर मंडल है, यह भी तो जो है लगातार इंटरस्टेलर स्पेस या फिर अंतः अंतरतारकीय अंतरिक्ष में जो है गति करता है। तो उस वक्त उस गति के कारण जो लहरें पैदा होती हैं उनको कहा जाता है विंड शॉक। क्या कहा जाता है? विंड शॉक कहा जाता है। आगे पढ़ेंगे इसके बारे में भी, ऊट्स क्लाउड्स क्या है, विंड शॉक्स क्या है, पढ़ेंगे। अब इसके उपरांत मेजर मेजर जो चीजें हैं यहाँ पे ये चीज लिखने के लिए है आपके पास में, जैसे ये हेलियोस्फीयर है, ठीक है ना, सूर्य का प्रभाव, लास्ट में है ये टर्मिनल शॉक है, ये हेलियोपॉज है आपके पास में, और उससे भी बियॉन्ड हमने वॉयेजर वन और वॉयेजर टू को भेज रखा है, ठीक है ना। अब <clears throat> इस क्षेत्र के अंतर्गत, मतलब ये सूर्य का प्रभाव क्षेत्र है, सोलार विंड्स का, सोलार चुंबकीय क्षेत्र का, ठीक है। अब इसके भी उपरांत आप देखेंगे कि सौर विंड्स, सौर पवनें, इसकी नई हेडिंग लगाएँगे आप। सौर विंड्स के बारे में आपकी बेसिक जानकारी यह होनी चाहिए दोस्तों कि विद्युत आवेशित गैसें होती है, क्या होती है आपके पास में? विद्युत आवेशित गैस। अब ये कहाँ से आ रही है आपके पास में? जो पतली धारा के रूप में सूर्य की ओर बाहर बहती है ना, जो पतली धारा के रूप में सूर्य से बहती हैं। So electrically charge gases, electrically charge gases है ना, जो एक, अ, बहुत ही थिन, बहुत ही थिन एक पर्टिकुलर करंट के रूप में, एक धारा के रूप में, एक निश्चित दिशा में कहां से निकली हैं? सूर्य से निकली है। इसे सोलार पवन कहा जाएगा। अब सोलार पवनें जो हैं लास्ट में जाते हुए सौर हवाएं जो हैं वो कहां पे जाती हैं आपके पास में? टर्मिनल शॉक तक जाती हैं। हमारे Solar System में जो है सूर्य से निकली हुई सोलार विंड्स कहां तक जाती हैं? टर्मिनल शॉक तक जाती हैं, जहां पे आवेशित गैसों की एक धारा है जो कि 300 से 700 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से कहीं न कहीं प्रवाहित कर रही हैं, और वहां पे एक अंतर तारकीय, जिसको हम लोग कहते हैं इंटर टेरेस्ट्रियल या फिर इंटर प्लेनेटरी या फिर इसको कह सकते हैं अंतर तारकीय इंटरस्टेलर पवनें जो होती है उसके प्रभाव के कारण नाटकीय रूप से जो है इसकी स्पीड कम हो जाती है। इस, उसको, उसको लास्ट में कहा जाएगा टर्मिनल शॉक। क्या कहा जाएगा आपका? टर्मिनल शॉक कहा जाएगा। और लास्ट में आ जाएगा जहां पे हेलियोशीथ आ जाएगा। हेलियोशीथ क्या होता है कि इसी, इसी का जो प्रभाव रहेगा आपके पास में, ये हेलियोस्फीयर जहां पे सूर्य के सोलार विंड्स का प्रभाव देखने को मिल रहा है, ये टर्मिनल शॉक यहाँ पे देखने को मिल गया। ये टर्मिनल शॉक क्या है आपके पास में? इस टर्मिनल शॉक को ये कह सकता हूं कि जो सोलार हवाएं हैं, सौर हवाएं हैं, उनको टर्मिनल शॉक का सामना करना पड़ता है। और टर्मिनल शॉक जनरली जो आवेशित गैसों की ही एक धारा है जो कि सूर्य के ही जो है चारों तरफ कहीं कहीं 300 से 700 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से बह रही होती है सूर्य के ही चारों तरफ। और इन प्रवाहित किरणों को हम ये कह सकते हैं कि एक नाटकीय गति से, जैसे ये सोलार विंड जैसे ही इस टर्मिनल शॉक से टकराती हैं, इनकी गति जो है वह कम हो जाती है। लास्ट में आता है आपका हेलियोपॉज। हेलियोपॉज ऑब्वियसली वह एरिया जहां पे सूर्य का प्रभाव, चुंबकीय क्षेत्र, सूर्य का आने वाली सौर पवनें वो खत्म हो जाए, उनका प्रभाव खत्म हो गया, ये है आपका हेलियोपॉज। इसके बीच में देखने को मिलेगा हेलियोशीथ। क्या देखने को मिलेगा? हेलियोशीथ देखने को मिलेगा। अब भैया ये हेलियोशीथ क्या होता है? हेलियोशीथ की जानकारी अगर आप देखेंगे तो टर्मिनल शॉक से भी आगे, जैसे ये टर्मिनल शॉक है, इससे आगे जब आएंगे तो आपको सौर पवनें और सघन आपके पास में बहुत ही ज्यादा हीट यहां पे देखने को मिलेगी, सोलार विंड्स देखने को मिलेगी, हीट देखने को मिलेगी। और ये सोलार विंड्स और जो एक हीट देखने को मिलेगी इस क्षेत्र में सौर पवनें एकत्रित हो जाती है, उससे आगे नहीं जा पाती आपके पास में, क्योंकि इसके आगे अगर आप देखेंगे तो अंतरतारकीय पवनें हैं, इंटरस्टेलर विंड्स हैं। तो जो इंटरस्टेलर विंड्स हैं वो इंटरस्टेलर विंड्स सूर्य से आने वाली विंड्स या सौर विंड्स, सोलार विंड्स का प्रतिरोध करती हैं और उसके कारण यहाँ पे ये सारी पवनें इकट्ठित हो जाती है, तापमान यहाँ का बढ़ जाता है और इसको कहा जाता है आपका हेलियोशीथ। हेलियोशीथ के नाम से इसको जाना जाता है। हेलियोपॉज आपको पता होगा। हेलियोपॉज कौन सा एरिया हो गया आपके पास में? यह एक सीमा है, एक बाउंड्री है जहां पे सूर्य की पवनें हैं, अंतरतारकीय पवनें हैं, उनका दबाव संतुलित हो जाता है। सूर्य से आने वाली पवनें और अन्य तारों से आने वाली, मतलब अंतर तारकीय पवनें जो हैं उनके बीच का दबाव जो है, प्रेशर जो है वो संतुलन में आ गया है। मतलब सूर्य की पवनें इससे बाहर नहीं जा सकती। संतुलन के कारण सौर पवनों की दिशा परिवर्तित हो जाती है और वह हेलियोस्फीयर के छोर के एक नीचे की ओर प्रवाहित होने लग जाती है। यहां से जो है वह वापस नीचे की ओर, पीछे की ओर वापस प्रवाहित होने लग जाती है। सो हेलियोस्फीयर के चारों तरफ क्या है, एक टर्मिनल शॉक है, हेलियोपॉज है, हेलियोशिथ देखने को मिलेगा, ठीक है। अंत में जाते हुए आपको एक और लाइन देखने को मिल जाएगी जिसको हम लोग लिखते हैं बो शॉक। क्या लिखते हैं आपके पास में? बो शॉक। ये बो शॉक क्या होता है? हेलियोपॉज के आगे की बात करते हैं। जो भैया बो शॉक है ये बेहद ही नाटकीय रूप से महत्वपूर्ण चीज है दोस्तों। बो शॉक हेलियोस्फीयर का ही एक अंतरतारकीय क्षेत्र होता है, इंटरस्टेलर स्पेस होता है। जब भी आप एक सौर मंडल से बाहर निकल करके दूसरे सौर मंडल में जाने की कोशिश करते हैं, अंतरतारकीय अंतरिक्ष में यात्रा करते हैं, तो एक बो शॉक उत्पन्न होता है जो जल में चलते समय जहाज की लहरों के समान होता है। जहाज जैसे आगे बढ़ रही है जल में तो क्या उसके दोनों तरफ जो है लहरें उठती हैं, ठीक उसी तरह अगर हम हेलियोस्फीयर के बाहर निकल जाएं, इस हेलियोस्फीयर से बाहर निकल जाएं, तो हेलियोस्फीयर से बाहर अंतरतारकीय इंटरस्टेलर स्पेस में यात्रा करते वक्त कोई भी चीज हो, पवन हो, खगोलीय पिंड हो, अंतरिक्ष यान हो, अंतरिक्ष यात्री हो, कोई भी चीज हो सकती है, खगोलीय पिंड, वो कहीं न कहीं जब इस अंतरिक्ष में यात्रा करती हैं तो एक बो शॉक उत्पन्न होता है, एक लहरें उत्पन्न होती हैं और यह लहरें जो हैं आपको कहां देखने को मिलेगी? हेलियोपॉज के आगे देखने को मिलेगी, ठीक है। अब हमारे लिए एक सर वहां तक कौन गया है? क्या कोई ऐसी भी हमारी तरफ से कोई मनुष्य रहा या फिर कोई स्पेस एजेंसी ने ऐसा काम कारनामा कर दिखाया है क्या जो वाकई में सूर्य के प्रभाव मंडल हेलियोस्फीयर से भी बाहर चली गई हो, इंटरस्टेलर स्पेस में, अंतरतारकीय अंतरिक्ष में चली गई हो? बिल्कुल। यहां पे एक वॉयजर की मिशन की हम लोग बात करते हैं। इंटरस्टेलर शब्द आपको पता है, एक मूवी भी इंटरस्टेलर, मतलब एक तारे का जो सिस्टम होता है और दूसरे तारे का सिस्टम होता है, सौर मंडल, दो सौर मंडल के बीच की जो जगह होती है इनको कहते हैं तारों के बीच का अंतरिक्ष, इंटरस्टेलर स्पेस, है ना, दो तारों के बीच का अंतरिक्ष। हमारी आकाशगंगा में तो ऐसे करोड़ों तारे हैं, उसमें से एक अंतरिक्ष में कहीं न कहीं जो है सौरमंडल में हम स्थित है, हमारे आसपास में हमने कहा अल्फा सेंचुरी है, तो हमारे अंतर सौरमंडल और दूसरे सौरमंडल के बीच की जो जगह है उसको इंटरस्टेलर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अंतरतारकीय अंतरिक्ष कहा जाता है। हमारा एक अंतरिक्ष मिशन था वॉयजर मिशन। क्या नाम था? Voyager mission. ये मित्रों जो वॉयजर मिशन था बहुत ही शानदार मिशन था, वॉयजर मिशन वन और वॉयजर मिशन टू। इसमें अंतरिक्ष यान जो है वो हेलियोस्फीयर को भी पार कर चुका था, है ना। वॉयजर वन और वॉयजर टू जो है यह कहीं न कहीं हेलियोस्फीयर को भी क्रॉस कर चुका था आपके पास में। याद रखना इसको हमने शुरू कब किया था, यह याद रखने योग्य चीज है, इसको हमने शुरू किया था वर्ष 1980 में। 1980s में नासा ने जो है सबसे पहले जो है शनि की तरफ उड़ान भरी थी, है ना। शनि आपको पता होगा, ये है आपका सन, ये है सन, सन के पास में क्या है, मरकरी, फिर है वीनस, फिर है अर्थ, फिर है मार्स, फिर क्या है एस्टेरॉयड बेल्ट। उसके आगे क्या था, बृहस्पति था, जुपिटर, उसके आगे क्या था, सैटर्न, उसके आगे क्या था, नेपच्यून एंड यूरेनस, अरुण और वरुण। तो भैया 1980 में वॉयेजर मिशन हमने भेजा था किसकी तरफ, पृथ्वी से हमने भेजा था सैटर्न की तरफ, किसकी तरफ, सूर्य की तरफ, शनि की तरफ। तो जो यहाँ पे वर्ष 1980 में शनि की ओर उड़ान भरा था वॉयेजर वन ने, है ना, और यह जो है उत्तर की ओर विक्षेपित हो गया। जाना तो किधर था इसको, शनि की तरफ, पर शनि की तरफ जाने की बजाय यह यान जो है सीधा सीधा शनि पे नहीं जाकर के उत्तर की ओर विक्षेपित हो गया। और जब ये उत्तर की ओर विक्षेपित हो गया और आगे बढ़ता रहा, है ना, तो आपके पास में ये तो डिफ्लेक्ट हो गया। फिर हमने भेजा था वॉयेजर टू मिशन। ये वॉयेजर जो टू, टू मिशन जो है वह डेफिनेटली आगे गया। वॉयेजर टू मिशन जो है सैटर्न के आसपास भी गया, फिर नेपच्यून के आसपास भी गया, जो वरुण ग्रह है वहां तक भी गया, है ना। नेपच्यून के आगे होता है आपके पास में, वहां तक तो गया, फिर नेपच्यून के आगे जाने के बाद में दक्षिणावर्त कहीं कहीं जो है घूम गया, है ना। तो 40 साल हो चुके हैं, अभी तो 40-44 साल हो चुके हैं। ओरिजिनली जो हमारा पांच साल का मिशन जो था, हमने दो स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किए थे 1977 के आसपास में। हम जो हमारा बृहस्पति है, शनि है, है ना, उसके जितने भी चंद्रमा हैं उसको एक्सप्लोर करना चाह रहे, अन्वेषण करना चाह रहे थे। फिर जब उस एरिया का हमने अन्वेषण कर लिया, उसकी फोटोग्राफ, उसकी लोकेशन, सारी चीजें हमने पता कर ली, हमने कहा हम इसको और आगे ले जाएं। तो जो बृहस्पति और शनि के लिए था उस प्रोजेक्ट को आगे हमने लेके गए और लेके गए हम यूरेनस और नेपच्यून, अरुण और वरुण ग्रह की तरफ। तो यूरेनस और नेपच्यून के लिए जो मिशन आगे बढ़ाया गया वहां पे भी वो कंप्लीट हो गया। 1989 के आसपास में जो हैं ये हमारे वॉयेजर मिशंस जो हैं वो पार कर चुके थे, हमारे सौर मंडल के बाहर जा रहे थे, मतलब जो हेलियोस्फीयर था उससे भी बाहर जा रहे थे। तो वॉयेजर जो है एक तरह का इंटरस्टेलर मिशन बन गया। क्या क्या बन गया आपके पास में, इंटरस्टेलर मिशन बन गया। मतलब जो शुरुआत में हमने 1977 में शुरू तो किसके लिए किया था कि भैया हम बृहस्पति को पता करेंगे, हम शनि ग्रह का पता करेंगे, फिर ये हो गया। <clears throat> उसके बाद में हम इसको आगे मिशन को बढ़ाते रहे कि भैया हम जो है अरुण ग्रह का पता करेंगे, हम वरुण ग्रह का पता करेंगे। पर आगे जाते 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 1989 का समय आता है कि यह हमारे अंतरिक्ष में सौर मंडल की जो बाह्यतम सीमा है उससे भी बाहर जाकर के पहला अंतर तारकीय इंटरस्टेलर मिशन बन गया, ठीक है ना। यह आउटर Solar System को, सौर मंडल के बाहर क्या-क्या चीजें हैं और उससे भी बियॉन्ड क्या है, उसे स्टडी करना शुरू कर दिया। सो ऑब्वियसली बहुत ही शानदार चीज थी। जो चीज 1977 में शुरू हुआ था वह 1989 तक जाते जाते हमारे सौर मंडल से बाहर की जर्नी भी हमको दिखाने लग गया था भैया आपके पास में, ठीक है। तो ये तो था सौर मंडल के बारे में बेसिक सी जानकारी, वॉयजर मिशन के बारे में। अब इसके उपरांत जो आपको कुछ चीजें पता होनी चाहिए कि सौर पवने जो जानकारी हम लोग लेते हैं यहाँ पे, <clears throat> भारत ने भी कहीं ना कहीं कुछ लॉन्च किया है। करंट अफेयर में आपने पढ़ा होगा आदित्य एल वन मिशन के बारे में। यहाँ पे जो आदित्य तो सूर्य के लिए यूज किया जाता है, दिनकर, दिनाकर, भानु, क्या कहा क्या क्या नहीं कहा जाता है ना, कई पर्यायवाची पता होंगे आपको सूर्य के। आदित्य भी उसमें से एक है, आदित्य भी सूर्य के लिए ही शब्द यूज किया जाता है। एल वन होता है लैग्रेंज पॉइंट, दो खगोलीय पिंडों के बीच में वह बिंदु जहां पे दोनों की तरफ से जो गुरुत्वाकर्षण जो है वह कैंसल या निष्क्रिय या शून्य माना जाए। मतलब इस पेन को इधर से भी कोई खींच रहा है, इधर से भी कोई खींच रहा है, तो मैं उस बिंदु पे ले जाके इस पेन को सेट कर दूं जहां से ए पर्सन जो खिंचाव गुरुत्वाकर्षण अपनी तरफ लगा रहा है और बी पर्सन जो खिंचाव गुरुत्वाकर्षण अपनी तरफ लगा रहा है, दोनों संतुलित हो जाए। तो पृथ्वी और सूर्य के बीच में वह बिंदु, वह बिंदु जहां पे सूर्य व पृथ्वी के द्वारा लगाए जाने वाला गुरुत्वाकर्षण निष्क्रिय हो जाए, कैंसिल आउट हो जाए, उसे लैग्रेंज पॉइंट कहा जाता है। जनरली हमारे पास में ऐसे पांच लैग्रेंज पॉइंट देखने को मिलते हैं। लैग्रेंज पॉइंट पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, जो पृथ्वी से सूर्य की कक्षा के सापेक्ष होते हैं। ठीक है सर। सो, यहां पे अगर हम लोगों को ध्यान रखना है तो अभी हमने कहां पे लगाया है, एल वन पे लगाया। कहां पे लगाया, एल वन पे। इसलिए आदित्य एल वन बोला गया क्योंकि पांच लैग्रेंज बिंदुओं में से एक लैग्रेंज बिंदु एल वन पे जो है हमने हमारा जो है ये आदित्य एल वन मिशन भेजा है। ठीक है। अब इसका काम क्या है कि जो हमारे सूर्य का क्रोमोस्फेयर है, सूर्य का कोरोना जो है, इसकी गतिशीलता का अध्ययन करो, क्योंकि कोरोना से ही जो कोरोनल मास इजेक्शन होता है, जो प्लाज्मा रिलीज होता है, जो सोलार विंड या फिर सौर पवने या फिर जो सोलार स्टॉर्म भी बना सकती हैं, ये चार्ज पार्टिकल्स कल की तारीख में हमारे पूरे के पूरे कम्युनिकेशन को, हमारे आयन मंडल को प्रभावित कर सकते हैं। यस और नो, सैटेलाइट कम्युनिकेशन को, रेडियो कम्युनिकेशन को प्रभावित कर सकते हैं, तो देखना जरूरी है। तो सूर्य के क्रोमोस्फेयर की गतिशीलता को, कोरोना की गतिशीलता को स्टडी करता है दोस्तों आपके पास में, कोरोनल मास इजेक्शन को स्टडी करता है, कोरोनल चुंबकीय क्षेत्र और उसमें हस्तांतरण की जानकारी देता है, सूर्य की संरचना, कोरोनल मास इजेक्शन जैसी घटनाओं का अध्ययन करना ताकि हम अंतरिक्ष मौसम को बेहतर समझ पाएं, इसके लिए हमने, भारत ने भी क्या लॉन्च किया है, आदित्य एल वन मिशन जो है वह लॉन्च किया है दोस्तों। यहां तक हम लोग क्लियर है? Are we clear till this?
कि यहाँ पे भी कहीं कोई कोई पीछे तो नहीं रह गया, तो ये चीज लिख दो। लक्ष्य क्या क्या है, क्रोमोस्फेयर, कोरोना, सीएमई है, है ना, और हम हमारे सौर मंडल के मौसम की, हमारे सौर मंडल के अंतरिक्ष मौसम को बेहतर ढंग से जानकारी ले पाए। That's it. इसके आगे अगर हम लोग यहाँ पे जानकारी लेना चाहते हैं, सूर्य के सतह के वातावरण के लिए जो है नासा ने भेज रखा है Parker solar probe. Parker solar probe को भेजा गया था इसीलिए कि सर सूर्य के निकटतम जो है, जैसे कि आपके पास में बुध है, है ना, आपका शुक्र है, तो उसके निकटतम जो भी मिशन है, है ना, जो कि शुक्र के गुरुत्वाकर्षण का उपयोग करके एक फ्लाई बाय मिशन जो है हमने भेजा है, यह सूर्य के सबसे करीब जाने में मददगार रहा दोस्तों। और सूर्य की सतह पर लगभग सूर्य की सतह से चार मिलियन, चार मिलियन मतलब हो गया एक मिलियन होता है दस लाख, तो दस लाख अगर मैं यहाँ पे काउंट करूं तो चालीस लाख किलोमीटर दूरी से सूर्य के वायुमंडल में प्रवेश करने वाला मानव का पहला मिशन था। नाम क्या है? पार्कर, पार्कर सोलार प्रोब। और इस पार्कर सोलार प्रोब के माध्यम से ही हमने क्या किया है, सूर्य के अंतरिक्ष जो जानकारी है उसको प्राप्त करने की, है ना, एक जर्नी है, सूर्य के एटमॉस्फेयर में एंटर करने की कोशिश की। फर्स्ट स्टेज जो है कोरोना को स्टडी किया, अप्रोच करता है, क्लोजेस्ट फाइनल अप्रोच जो है 2025 में करेगा ये, ठीक है ना, अभी 2025 में और डेटा आएगा। तो पार्कर भी कहीं ना कहीं जो है एक बेहद ही महत्वपूर्ण मिशन है दोस्तों आपके पास में। और पार्कर के अंदर आपको ये याद रखना है कि यह सूर्य के एटमॉस्फेयर को स्टडी कर रहा है, है ना, और डिस्टेंस जो है आपके पास, डिस्टेंस काफी, सूर्य जो है ये पार्कर प्रोब जो है अभी पृथ्वी से काफी दूर चल जा चुका है। कहां पे जा चुका है? अब सूर्य के एटमॉस्फेयर में भी एंटर कर चुका है, है ना। <clears throat> यहां तक ये बेसिक जानकारियां हैं आपके समक्ष। अब इसके आगे हैं हम लोग पढ़ते हैं कि अंतरिक्ष मौसम परिघटना के प्रकार और पृथ्वी पर इनका क्या प्रभाव पड़ सकता है। कि सर जो हमारा सूर्य है, इसे, इसको कहते हैं सर हम हमारे सौर मंडल का 99.8% मास इसी के पास है, तो इस पे जो घटनाएं होगी ऑब्वियसली उसका पूरे Solar System के अंदर जो अंतरिक्ष है, हमारा वायुमंडल है, मौसम है, उस पर प्रभाव पड़ेगा। क्या क्या चीजें होगी उसमें से जो है एक प्रमुख घटना के रूप में हम लोग देखने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों, तो वो है सनस्पॉट, सनस्पॉट इवेंट। अब ये जो सनस्पॉट इवेंट जो है बेहद ही महत्वपूर्ण है ये इवेंट, इसकी जानकारी लेते हैं। सो दोस्तों हम पढ़ रहे हैं सौर मंडल। सौर मंडल में हमने सूर्य की स्थिति के बारे में और कई सारे उसके गुणधर्मिताएं, विशेषताओं के बारे में जानकारी हासिल की, और अब हम उससे एक कदम आगे बढ़ने की चेष्टा करेंगे। और इस बार हम बात करने वाले हैं कई ऐसी घटनाएं जो सूर्य पे घटती हैं उनका अंतरिक्ष के मौसम पे, और स्पेसिफिकली क्योंकि हम पृथ्वी के संदर्भ में जरूर जानकारी लेंगे तो उनका पृथ्वी पे क्या प्रभाव पड़ सकता है इसकी भी जानकारी हम यहाँ पे इंगित करने के, प्राप्त करने की पूर्ण चेष्टा करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे बात कर रहे हैं सनस्पॉट इवेंट की। सनस्पॉट इवेंट बेहद ही महत्वपूर्ण इवेंट है दोस्तों।
क्योंकि जो हमारा सनस्पॉट है, सनस्पॉट के समय बेसिकली जो हमने पढ़ा था कि सूर्य का जो प्रकाश मंडल होता है, उस प्रकाश मंडल पर कई सारी अस्थायी घटनाएँ हो रही होती है, उसके आसपास के क्षेत्र में कुछ काले धब्बे से दिखने शुरू हो जाते हैं। तो जो सनस्पॉट्स हैं वो सनस्पॉट्स क्या है आपके पास में, सूर्य के प्रकाश मंडल पर जो अस्थायी काले धब्बे, जो ये काले धब्बे दिख रहे हैं आपके पास में, यह काले धब्बे याद रखना है कि अस्थायी घटनाएँ हैं और कभी भी आपके पास में ये सूर्य पे परमानेंट नहीं होते हैं, है ना। काले धब्बे दिखाई देते हैं और इसी घटना को जो है हम लोग क्या कह देते हैं, सनस्पॉट्स की घटना कह देते हैं। अब इसमें एक और चीज आपको याद रखने योग्य है, I guess हमें पेन थोड़ा सा और सही कर लेना चाहिए, या बेटर। सो <clears throat> यहाँ पे दोस्तों सूर्य के जो आंतरिक भाग में है, जैसे कि हमने कहा कि गहराई में, कोर में नाभिकीय संलयन अभिक्रिया चल रही होती है और इस नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के चलते हुए कई बार जो है तीव्र चुंबकीय प्रवाह होता है। जब भी एनर्जी निकलती है तो उसका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड देखने को मिलेगा एंड ऑब्वियसली वहाँ पे एक चुंबकीय प्रवाह जो है बहुत ही तीव्र हो जाता है। उसके फलस्वरूप यहाँ पे आपको अलग-अलग जगह पे यह एनर्जी देखने को मिलने वाली है। सो क्या होगा आपके पास में, तीव्र कहां पे देखने को मिलेगा, ये सूर्य के प्रकाश मंडल पे देखने को मिलेगा। और जब ये सूर्य के प्रकाश मंडल पे हमको देखने को मिलेगा तो आमतौर पर ये दो जोड़ों के रूप में, दो युग्म के रूप में दिखाई देता है। तो कैसा होगा आपके पास में, युग्म होगा, दो जोड़े होंगे जिसको हम कहते हैं पेयर, है ना, पेयर के रूप में होगा। जैसे एक जगह पे जो स्पॉट है अगर वो धनावेशित है तो उससे थोड़ा सा दूर जो एक और स्पॉट दिखाई देगा जो कि ऋण आवेशित होगा, निगेटिवली चार्ज होगा आपके पास में। तो विपरीत चुंबकीय ध्रुवीयता हमें देखने को मिलेगी। जैसे हम लोग कहते हैं ना कि भैया एक तरफ आपके नॉर्थ पोल वाला, एक तरफ वो साउथ पोल वाला, है ना, जो ऑपोजिट जो है विपरीत चुंबकीय ध्रुव के रूप में यह युग्म के रूप में दिखाई देगा। तो याद रखिएगा विपरीत चुंबकीय ध्रुव के रूप में प्रकट होगा। ठीक है, यह याद रखने योग्य विषय है दोस्तों आपके पास में। सो सनस्पॉट क्या है? प्रकाश मंडल पे ही अस्थायी घटनाएँ हैं जहाँ पे काले धब्बे के रूप में जो है कई बार सूर्य के अंतरिक्ष, आंतरिक भाग से जो है गहराई से जो है तीव्र चुंबकीय प्रवाह जो है वह सूर्य के प्रकाश मंडल पे दिखाई देता है। आमतौर पे युग्म पेड़ के रूप में दिखाई देगा, है ना। जैसे एक बार यहाँ दिख रहा है तो यहाँ भी दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है तो यहाँ भी दिख रहा है। सो ये हमेशा क्या होगा दोस्तों आपके पास में? पेड़ में दिखाई देगा। कैसे होगा आपके पास में? ये एक प्रॉपर इसका क्या होगा, युग्म होगा, एक जोड़े के रूप में यह नजर आने वाला है। सो सनस्पॉट बेहद ही महत्वपूर्ण इवेंट है दोस्तों, और इस सनस्पॉट इवेंट के आगे हम लोग यहाँ पे चर्चा करते हैं। सनस्पॉट इवेंट के आगे नेक्स्ट पेज पे हम लोग बात करते हैं ग्रहों की। देखिए ग्रह क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण, उसकी परिभाषा को भी जानना हमको जरूरी है। हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ की, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, है ना, जिसको हम लिखते हैं हमारी देसी भाषा में क्या लिखेंगे इसको, आई ए यू लिखेंगे। क्या लिखेंगे? आई ए यू। और ये आई ए यू जो है मित्रों, ये आई ए यू इसका कहीं न कहीं आपको पता होना चाहिए, international, again just a second, give me a second, it is not detecting, it should detect, right, IAU। अब ये IAU जो है यह वर्ष 2006 में, मतलब आज से लगभग दो दशक पहले की बात की जाए तो इन्होंने ग्रह किसको कहा जाएगा, इतने सारे खगोलीय पिंड जो हैं सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, उनमें से किसको ग्रह कहा जाएगा, उसकी तीन विशेषताओं को पहचाना। कितनी विशेषताएँ थी दोस्तों? तीन विशेषताएँ थी। सबसे पहला इन्होंने कहा कि कोई भी आपका सेलेस्टियल बॉडी या खगोलीय पिंड जो हमारे तारे को, हमारे सूर्य को कहीं न कहीं जो है चारों ओर घूर्णन करना चाहिए। तो जो हमारा सन है, है ना, हमारा जो सूर्य है, इसकी वह क्या करना चाहिए आपके पास में, परिक्रमा करना चाहिए। ठीक है। दूसरा इन्होंने बताया कि इसके गुरुत्वाकर्षण के द्वारा यह गोलाकार आकार में होना चाहिए, तो कोई एक अनियमित आकार नहीं हो सकता। जैसे कि आपने कुछ भी एक ऐसे यूँ अनियमित सा आकार जो है वो ले रखा है, नहीं, ये नहीं होगा।
आप प्रॉपर जो है गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में बात करेंगे और गुरुत्वाकर्षण के फलस्वरूप जो है इसका आकार पूर्णतः आपको क्या दिखाई देना चाहिए आपके पास में, गोल राउंड नजर आना चाहिए। ठीक है, तीसरा इन्होंने बताया आपके पास में कि यह इतना बड़ा होना चाहिए कि गुरुत्वाकर्षण से सूर्य के चारों ओर अपनी कक्षा में समान आकार के किसी भी अन्य वस्तु अंतर्निहित नहीं होनी चाहिए। मतलब इसका जो एक कक्षा है, एक निश्चित कक्षा है जिसमें यह कहीं ना कहीं सूर्य की परिक्रमा कर रहा है, इसी कक्षा के अंदर, इसी ऑर्बिट के अंदर कोई और अन्य इसके आकार के समान या इसके आकार से छोटा भी, मतलब अपनी कक्षा में इसके अलावा और कोई भी प्रकार का खगोलीय पिंड, कोई अन्य वस्तु अंतर्निहित नहीं हो। तो तीन चीजें हैं, सूर्य की परिक्रमा करे एक निश्चित पथ पे, दूसरा है गोलाकार होना चाहिए गुरुत्वाकर्षण के फलतः, तीसरा बताया गया आपके पास में कि अपनी कक्षा के अंदर समान आकार की किसी अन्य वस्तु को अंतर्निहित कर सके, मतलब कोई भी चीज है उसको अपने अंदर संभाले, इसका गुरुत्वाकर्षण इतना तीव्र होना चाहिए दोस्तों। तो हमारा जो सौर मंडल है उसमें इन तीन परिभाषाओं को पूर्ण करने वाले टोटल आठ ग्रह है। कितने ग्रह है दोस्तों आपके पास में? हमारे पास में ऐसे टोटल आपको आठ ग्रह देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, और इसके अलावा कुछ और भी हैं जिनको हम लोग जो हैं ड्वार्फ प्लेनेट या बौने ग्रह भी कहते हैं। बौने ग्रह जो ग्रहों की परिभाषा के अंतर्गत तो नहीं आते, पर सूर्य की परिक्रमा करते हैं, गोल रूप से दिखाई देते हैं, बट इनकी समस्या एक ही है। जैसे कि बौने ग्रहों में जो है, हमने यहाँ पे अभी आगे जाना है, हम प्लूटो की जानकारी लेंगे। तो जो प्लूटो भाई साहब है, यह सूर्य की परिक्रमा तो करते हैं, डेफिनेटली करते हैं, पर सूर्य की परिक्रमा करते वक्त यह किसी अन्य ग्रह की कक्षा के अंदर भी एंटर कर जाते हैं। दूसरा, प्लूटो जिस ऑर्बिट में, जिस कक्षा में सूर्य की परिक्रमा कर रहा है, उस ऑर्बिट में अन्य खगोलीय पिंड भी देखने को मिलते हैं। मतलब इसने अभी तक अपनी पूरी ऑर्बिट को क्लियर नहीं किया है। जो हमने लास्ट स्टेटमेंट पढ़ा था कि भैया ये क्या कर लेना चाहिए, अंतर्निहित कर ले, अपने अंदर समा ले, जितने भी अपने रास्ते के, अपने कक्षा के अंदर जो भी अन्य वस्तुएं हैं, चाहे खगोलीय पिंड है, चाहे एस्टेरॉयड है, चाहे कोई प्लेनेटेसिमल देखने को मिले। ठीक है, सो हमारे पास में टोटल आठ प्लेनेट हैं। सूर्य के सबसे नजदीक बुध, फिर है शुक्र, हमारी पृथ्वी, फिर है मंगल, कई सारे एस्टेरॉइड्स देखने को मिलेंगे। उसके उपरांत हैं बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून, जिसको अरुण और वरुण ग्रह भी कहा जाता है। टोटल आठ ग्रह। 2006 से पहले हम नौ ग्रह पढ़ा करते थे, जिसमें हम बात करते थे प्लूटो की भी, पर अब प्लूटो ग्रह की इस परिभाषा से बाहर है। इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने 2006 में जो तीन विशेष कारक दिए हैं, उस विशेष कारकों के अनुसार यह बाहर।
अब ये जितने भी ग्रह हैं इनकी दो प्रकार की गति होती है। कोई भी, यहाँ पे मरकरी बुध से उठा करके यहाँ पे वरुण नेपच्यून तक की आप लोग दोस्तों बात कर लो, इन तमाम ग्रहों में दो गति होगी। पहला, वह अपनी अक्ष पे घूमेगा, वहां पे घूर्णन होगा। कैसी गति देखने को मिलेगी दोस्तों आपको? यहाँ पे घूर्णन होगा। अक्ष जो है आपके पास, पृथ्वी अपने ही अक्ष पे जो है पश्चिम से पूर्व की ओर जो है क्या कहीं न कहीं क्या करती हैं, रोटेट करती हैं, घूर्णन करती हैं। बिल्कुल सर। दूसरा, इस घूर्णन के अलावा वह एक निश्चित कक्षा में सूर्य की परिक्रमा भी करने वाला है। तो वह एक निश्चित पथ पे, एक निश्चित पथ पे, जिसको हम लोग क्या नाम देने वाले हैं, कक्षा, ऑर्बिट, एक निश्चित कक्षा में सूर्य की परिक्रमा भी करने वाले हैं। ठीक है, यह आपके पास में हर ग्रह द्वारा किया जाएगा, मात्र पृथ्वी ही नहीं। तो वो अपने अक्ष पे घूमते घूमते, जैसे आपने घूमर देखा है, घूमर में क्या करते हैं, एक सेंटर होता है, जैसे कि गरबा के अंदर एक सेंटर आइडल हो जाता है ना, जैसे देवी माँ का सेंटर आइडल हो गया, और जो भी आपके पास में उसमें नृत्य, जो नर्तक होते हैं वो अपनी जगह पे तो घूमते ही हैं, अपितु वो इस पूरे के पूरे जो पंडाल होता है उसमें भी चारों तरफ एक राउंड जो है घेरा बनाते हैं। यस और नो? तो वैसे ही पृथ्वी अपने ही अक्ष पे घूम रही है और घूमते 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 सूर्य की परिक्रमा भी कर रही है। तो हर ग्रह, हमारे सौरमंडल के आठ ग्रह है और आठों के आठों ग्रह में घूर्णन व परिक्रमण की दोनों आपके पास में गतियां देखने को मिलेगी। यहां पे आप लोगों को एक महत्वपूर्ण चीज जरूर लिखनी चाहिए कि भैया जो घूर्णन है, घूर्णन है वह कहां होगा, धुरी के चारों ओर गति होगी। तो पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को हम लोग कहीं ना कहीं एक अक्ष मान सकते हैं, एक्सिस मान सकते हैं, और उस एक्सिस के जो कि काल्पनिक एक्सिस है, है ना, काल्पनिक अक्ष है, उसके चारों तरफ पृथ्वी जो है क्या करती है, घूर्णन करती है। और ग्रहों के घूर्णन की दिशा निर्धारित करते समय उसके संदर्भ बिंदु का उपयोग किया जाता है। जैसे कि पोलरिस जो हमारा उत्तरी तारा है, जिसको हम ध्रुव तारा कहते हैं, वह निश्चित करता है। जैसे उत्तरी आकाश में आमतौर पर जो है आपके पास में हमारा ध्रुव तारा, तो हमेशा ही हमारा उत्तरी ध्रुव जो है वो किस तरफ देख रहा होता है, अक्ष का उत्तरी ध्रुव वो हमेशा पोलरिस या उत्तरी तारा या ध्रुव तारे को इंगित करता है। अब इसमें एक और चीज है, जैसे हर ग्रह घूर्णन करते हुए परिक्रमण कर रहा है अपनी कक्षा में, यहाँ पे बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, एटसेट्रा। अब याद ये रखना है कि यह सारे के सारे ग्रह दो तरह से घूर्णन कर सकते हैं। जिस दिशा में सूर्य घूर्णन कर रहा है, या तो ये उसी दिशा में घूर्णन करे या फिर उसके विपरीत दिशा में घूर्णन करे। जैसे हम लोग इसको कह देते हैं प्रोग्रेड और रेट्रोग्रेड। भैया प्रोग्रेड क्या हुआ कि जब भी कोई ग्रह अपने सूर्य के समान दिशा में घूमता है। जैसे सपोज मैं कहता हूं कि जो सूर्य है, जो सूर्य है, यह भी कहीं न कहीं क्या करता है आपके पास में, यह भी इस तरीके से अपने अक्ष पे लगातार घूम रहा है। क्या ये चीज तो हमने पढ़ी ना अभी, सूर्य की जानकारी हमने पूरी ली, हमने बताया था इक्वेटर पे बहुत ज्यादा तीव्र गति से घूमता है, ध्रुवों पे कम गति से घूमता है। तो सूर्य भी तो घूर्णन कर रहा है। सूर्य के घूर्णन की दिशा जो है, जैसे हम ये कह देते हैं कि भैया पश्चिम से पूर्व की तरफ है, वेस्ट टू ईस्ट है, तो जो सूर्य के घूर्णन की दिशा है पश्चिम से पूर्व तक, ठीक इसी दिशा में अगर कोई भी ग्रह भी घूर्णन कर रहा है, यानी सूर्य और ग्रह के घूर्णन की दिशा, घूमने की दिशा समान है, पश्चिम से पूर्व की ओर है, तो इसको प्रोग्रेड गति कहा जाएगा। इसके ठीक उलट क्या हो सकता है, इसके विपरीत क्या हो सकता है, रेट्रोग्रेड, प्रतिगामी गति। अब प्रतिगामी घूर्णन में क्या होगा दोस्तों आपके पास में कि भैया सूर्य और सूर्य के आसपास में घूमने वाला जो ग्रह होगा वह विपरीत दिशा में है ना। जैसे कि सूर्य का घूर्णन है पश्चिम से पूर्व और जो ये ग्रह होगा यह ग्रह कहीं न कहीं उल्टा घूमेगा, जैसे कि यह पूर्व से पश्चिम की तरफ, मतलब ये उल्टा घूम रहा है, है ना। सो दो तरह का घूर्णन संभव है, प्रतिगामी और आपके पास में प्रगामी। प्रगामी मतलब सूर्य के समान घूर्णन, प्रतिगामी मतलब सूर्य के विपरीत दिशा में जो घूर्णन होता है। तो घड़ी के विपरीत दिशा में सूर्य जो है आपके पास में कैसे घूमता है दोस्तों, सूर्य का घूर्णन जो है घड़ी की विपरीत दिशा में घूमता है ना, जिसको हम लोग एंटी क्लॉकवाइज कहते हैं। और ऐसे ही हमारे पास में छह और ग्रह हैं, तो टोटल आठ ग्रह में से छह ग्रह हैं वह प्रोग्रेड गति करते हैं। टोटल हमारे पास में कितने ग्रह हैं दोस्तों आपके पास में, आठ ग्रह हैं। तो उन आठ ग्रहों में से छह ग्रह हैं यह कैसी गति करते हैं, वामाव्रत दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज दिशा में, यानी जिस दिशा में सूर्य घूमता है उसी दिशा में यह भी घूमते हैं। अतएव इनके घूर्णन की दिशा हम प्रोग्रेड कहते हैं। यहाँ पे प्रगामी गति होती है, सूर्य की घूर्णन की दिशा में ही ये गति करते हैं। अब दो ऐसे प्लेनेट हैं जो एक आएगा आपका वीनस शुक्र और दूसरा आएगा यूरेनस। ये वीनस और यूरेनस ऐसे दो ग्रह हैं दोस्तों आपके पास में जो दक्षिणाव्रत घूमते हैं, जो आपके क्लॉकवाइज घूमते हैं, वह सूर्य की दिशा के घूर्णन दिशा के विपरीत घूर्णन करते हैं। तो सबसे पहले है यह यूरेनस, ये वाला ग्रह हो गया आपके पास में। दूसरा बता दिया हमने वीनस। तो ये दोनों ही जो है सूर्य के घूर्णन की दिशा के विपरीत घूमते हैं, रेट्रोग्रेड मूव करते हैं। तो एक एमसीक्यू बन सकता है इसके ऊपर, यूरेनस और वीनस, शुक्र है आपके पास में और यूरेनस है, इनके घूर्णन की दिशा के ऊपर। बिल्कुल इसको और बेहतर रूप से समझने के लिए हमारे पास में एक डायग्राम भी है दोस्तों आपके पास में।
घूर्णन रेट्रोग्रेड और प्रोग्रेड हो सकता है। आठ ग्रह हैं, छह जो हैं वो प्रोग्रेड मूवमेंट करते हैं, प्रगामी, और दो हैं सूर्य की दिशा के विपरीत रेट्रोग्रेड प्रतिगामी मूवमेंट करते हैं। वीनस और यूरेनस उसका एग्जाम्पल हो गया। घूर्णन के अलावा ग्रह और कौन सी गति करते हैं? घूर्णन के अलावा ग्रह एक और गति करते हैं कि वह अपने सूर्य के चारों ओर क्या करते हैं आपके पास में, एक निश्चित कक्षा के अंदर चक्र भी लगाते हैं, परिक्रमा भी कर रहे होते हैं। तो अपने सूर्य के चारों ओर ग्रह की एक गति जो है वो परिक्रमण कहलाती है। ये सपोज सूर्य है, इसकी गति जो इसके चारों तरफ जो है एक निश्चित ऑर्बिट के अंदर जो है कोई भी ग्रह क्या कर रहा है आपके पास में, इसका चक्र लगा रहा है, इसको हम लोग क्या कह देंगे दोस्तों, इस गति को हम परिक्रमण कह देंगे या रेवोल्यूशन कह देंगे। Sir it is revolving around the sun, ये सूर्य के चारों ओर क्या कर रहा है, परिक्रमण कर रहा है। अब याद रखना है जब कोई ग्रह सूर्य के समान दिशा में घूमता है प्रगामी परिक्रमण होगा, है ना, सूर्य के घूमने की दिशा के ठीक विपरीत। जैसे अगर मैं कहूँ सूर्य इस दिशा में घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, और आपके पास में ग्रह जो है वो इस दिशा में घूम रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास में, ये प्रतिगामी हो गया। सो अगेन सूर्य के घूमने की दिशा पश्चिम से पूर्व की ओर, उसी दिशा में अगर आपके पास में ग्रह घूम रहा है तो उस परिक्रमण को क्या कह देंगे, प्रगामी परिक्रमण। सूर्य के घूमने की दिशा के ठीक विपरीत दिशा में अगर कोई घूमे, जैसे ये देख सकते हो सूर्य ऐसे घूम रहा है, है ना, इसके ठीक विपरीत दिशा में जो है ग्रह कहीं ना कहीं इसकी परिक्रमा कर रहा है, तो इसको क्या कह देंगे हम लोग कि भैया ये प्रतिगामी परिक्रमण होगा। इस प्रकार हम इसका ध्यान रख सकते हैं। तो टोटल आपके पास में दोनों मूवमेंट्स हैं और दोनों मूवमेंट्स को आपने अच्छे से जानना है। अब सूर्य के चारों ओर जो ग्रह की गति है उसे सिंपल भाषा में हम कहीं ना कहीं परिक्रमण कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? यह एक परिक्रमण है दोस्तों आपके पास में, और सूर्य के चारों ओर ग्रह की गति को ही परिक्रमण कहा जाता है। हमारा जो सौर मंडल है उसके सभी ग्रहों में परि-, प्रगामी परिक्रमण होता है। मतलब, मतलब जो हमारा सूर्य है, हमारा जो सूर्य है, अगर सूर्य के घूमने की जो दिशा है, जिसको हमने कह दिया एंटी क्लॉकवाइज है, वामाव्रत है, कुछ इस प्रकार है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ है, तो बाकी के ग्रहों के भी, बाकी के ग्रहों के भी इसके कहीं न कहीं चक्र लगाने की जो दिशा है वह हमेशा क्या रहती है, सूर्य की दिशा के अनुरूप रहती हैं। हमारे सौरमंडल में आठों के आठों ग्रह जो परिक्रमण करते हैं सूर्य के चारों तरफ, वह क्या है आपके पास में, चाहे इसमें यूरेनस भी आ गया है ना, यूरेनस वहां पे रोटेशन कहीं ना कहीं घूर्णन जो है विपरीत दिशा में कर रहा था, यूरेनस और वीनस, यूरेनस और शुक्र कहा था हमने, ठीक है ना। बट याद ये रखना कि परिक्रमा करते वक्त सारे के सारे जो ग्रह हैं आपके पास में वो प्रगामी परिक्रमण करते हैं। याद रखेंगे सूर्य की दिशा के अंदर ही, सूर्य के घूर्णन की दिशा में ही वह क्या कर रहे हैं आपके पास में, उसका परिक्रमण भी कर रहे हैं। ये बहुत ही अद्वितीय केस है हमारे Solar System का कि जिस दिशा में सूर्य घूम रहा है सारे ग्रह उसी दिशा में परिक्रमा करते हुए पाए जाएंगे आपके पास में।
अब इसके आगे हम लोग बढ़े मित्रों, हम बात कर सकते हैं सौर मंडल के अंदर ग्रहों के बारे में। सौर मंडल में हमने कहा कि हमारे सौर मंडल में आई जो आपके पास में है इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है, आईएयू है, उसके अनुसार 2006 की परिभाषा और उन तीन बिंदुओं के आधार पे आठ ग्रह हैं। उन आठ ग्रहों में से कुछ ग्रह आंतरिक ग्रह कहलाते हैं। उन आंतरिक ग्रहों की यह चीज होगी कि भैया इनको हम लोग आंतरिक सौर मंडल के ग्रह कौन से ग्रह होंगे? जो कि स्थलीय हो, जो कि कहीं न कहीं ठोस चट्टानों से बने हो। किससे बने होंगे? ठोस चट्टानों से बने होंगे आपके पास में, ठीक है ना। और यहाँ पे ऐसे ग्रहों का नाम मेरे को कोई बताएगा? ऐसे चार ग्रह हैं। सबसे पहला है बुध ग्रह, उसके बाद में है शुक्र ग्रह, उसके बाद में है हमारी पृथ्वी, और फिर है मंगल ग्रह। कौन सा ग्रह है? मंगल ग्रह। ये चारों ग्रहों को हम आंतरिक ग्रह कह सकते हैं, सतही ग्रह, चट्टानी ग्रह कह सकते हैं। इसको मुख्य रूप से स्थलीय ग्रह की भी जो संज्ञा दी जाती है। अर्थ यह है कि यह ग्रह पृथ्वी के जैसे, जैसे हमारी पृथ्वी ठोस है, यहाँ पे चट्टान है, धातु होंगे, इनका घनत्व अपेक्षाकृत अधिक होता है। इनका घनत्व अपेक्षाकृत अधिक होता है दोस्तों। और जब घनत्व होगा, चीजें ठोस होगी, सॉलिड होगी, चट्टानों की फॉर्मेट में होगी, यानी हमारे कई सारे जो हमने जो हैं, जैसे पृथ्वी के बारे में तो हम सभी लोग जानते हैं। अब पृथ्वी को छोड़ करके जैसे अभी थोड़े दिनों पहले हमने बेपी कोलंबो मिशन की बात की थी, हमने मार्स पे, चंद्रमा पे तो रोवर भी भेज रखा है, शुक्र के ऊपर भी बेपी कोलंबो जो है वो कहीं न कहीं जो है अन्वेषण फ्लाई बाय मिशन कर चुका है। सो कई ऐसे अंतरिक्ष यान हैं जो वर्तमान में सक्रिय रूप से पृथ्वी तो ऑब्वियसली कर ही रहे हैं, मंगल है, बुध है, शुक्र है, इनकी सतह के बारे में लगातार खोज कर रहे हैं। मंगल की सतह पे तो हमने दो रोवर भी भेजे हैं, याद करो 2021 में हमने लॉन्च किया था मंगल के लिए, है ना। मंगल की सतह की जानकारी के लिए हमने लॉन्च किया था परसिवरेंस रोवर, नासा ने लॉन्च किया था ये परसिवरेंस रोवर 2021 में। मतलब इसके माध्यम से भी जो है हम अन्य अन्य जानकारियां जुटा रहे हैं लगातार। तो सर ये तो बात हो गई चार अंदरूनी आंतरिक ग्रहों की, ठीक है ना। अब सर इनकी भी एक एक करके जानकारी लेंगे, आप ये मत सोचना निपटा दिया सर ने, इसको एक एक करके ग्रह को पढ़ेंगे। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा कि इन चार सतही ग्रहों के अलावा बाह्य सौर मंडल में, आउटर Solar System में जो है कई सारे ऐसे गैस गैसीय प्लेनेट होंगे जिनकी कोई सॉलिड जो है आपके पास में सतह नहीं देखने को मिली। जैसे कि शनि है, जैसे बृहस्पति है, यूरेनस है, नेपच्यून है, इन ग्रहों को जो है हम नाम देते हैं गैसीय, गैस जायंट। क्या नाम देते हैं दोस्तों आपके पास में? इनको हम लोग नाम देते हैं गैस जायंट। अब ये गैस जायंट जो हमने शब्द दिया है आपके पास में, जायंट क्यों? घनत्व कम है और गैसीय रूप में है, सतह नहीं है, ठोस नहीं है। और इसके अंदर ये जो नेपच्यून वाले और जो ये यूरेनस वाले ना, ये तो इनकी जो सतह होगी, इनका जो कोर होगा वो पूरा आइस का बना है, इसी कारण इनको आइस जायंट भी लिख सकते हैं। इनको क्या लिख सकते हैं दोस्तों हम लोग? आइस जायंट। जायंट मतलब बिग इन साइज है ना, पृथ्वी से कई गुना बड़े होते हैं बाह्य सौर मंडल के अंदर जो चार हैं। सबसे पहले देखो बृहस्पति, छल्लो वाला वलय वाला आपका शनि ग्रह, फिर आपका जो है अरुण व वरुण जिसको नेपच्यून और यूरेनस कहा जाएगा। यह कहीं ना कहीं आपके पास में जोवियन ग्रह भी कहलाते हैं। बाह्य सौरमंडल के अंदर इनको जोवियन प्लेनेट कहते हैं। क्या कहते हैं? जोवियन प्लेनेट कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि किससे बने होंगे? गैस से, गैस से बने होते हैं। टोटल गैस ही है भैया, हाइड्रोजन और हीलियम जो हमने कहा था 99% तो किसके पास थी, 98% के करीब जो था ये था आपके सूर्य के पास में, बाकी का द्रव्यमान जो बचा था ना उसमें हाइड्रोजन हीलियम थी। यह वो हाइड्रोजन हीलियम यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, और टोटल ये गैस जायंट होंगे, बड़े होंगे। पृथ्वी की तुलना में बृहस्पति कई गुना बड़ा है दोस्तों, शनि भी कई गुना बड़ा है आपके पास में। बाह्य सौर मंडल में है, गैसों से बने हैं, तो क्या गैस का घनत्व कम होगा? तो यहां पे एक और लाइन लिख दीजिए आप, ये कम सघन सामग्री वाले ग्रह है, कम सघन सामग्री वाले ग्रह हैं। अच्छा, इसके अलावा और क्या इसकी इंपॉर्टेंट चीज हो सकती है कि जब कम सघनता होगी, क्या यहाँ पे वातावरण ज्यादा हो, क्योंकि चारों तरफ गैस ही गैस है, तो यहाँ पे आप एक और स्टेटमेंट लिख दीजिए कि यहाँ पे घना वातावरण है। क्या है आपके पास में? हाइड्रोजन और हीलियम, हाइड्रोजन और हीलियम युक्त जो है यहाँ पे कहीं ना कहीं घना वातावरण देखने को मिलेगा। मतलब डेंसर, इतना डेंस है कि जैसे हमारे तो यहाँ पे जो है, जैसे कहते हैं कि आयन मंडल है, है ना, समताप मंडल है, क्षोभ मंडल है, इस हवाओं के बाद में सीधा सतह दिखाई देती है, मतलब शुरुआत के 50-100 किलोमीटर बाद में।
तो कोई पृथ्वी के वातावरण में एंटर करेगा, सीधा जो है पचास सौ किलोमीटर बाद में उसको पृथ्वी की सतह लिथोस्फीयर दिखाई देगा कि नहीं देगा? पर भाई यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे घुसे जा रहे हो तुम सैकड़ों हजारों किलोमीटर तक अंदर, जो तुम छलांग मार दो ना तो तुम्हें कोर तक, सतह तक पहुँचने में जो है कई हजारों किलोमीटर जो है डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा, और ये है ही अपने आप में बहुत ज्यादा फैले हुए। तो इतना घना वातावरण है हाइड्रोजन और हीलियम से युक्त, कम सघन है आपके पास में बाह्य सौर मंडल, आउटर Solar System इसको कहा जा सकता है दोस्तों। यहां तक ये क्लियर है। अब इस बाह्य Solar System के जो चारों के चारों जो प्लैनेट्स हैं, इसका नाम लिख लीजिए आप। सबसे पहले कौन सा है आपके पास में? बृहस्पति। और कौन सा है जिसको दूसरा नाम लिखेंगे हम लोग? Shani, Arun, Varun, Neptune and Uranus and Neptune. ठीक है, अब इसके आगे अगर हम लोग बढ़े तो इस क्षेत्र के अंदर हम देखेंगे कि भैया जुपिटर बहुत बड़ा है साइज में, उससे कम साइज में है आपका शनि, फिर आता है आपका अरुण और फिर लास्ट में आता है आपका वरुण। यहाँ पे हाइड्रोजन और हीलियम की कितनी अधिकता, हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन है ना, और पानी होगा, मीथेन गैस होगी, ये इसके कोर में देखने को मिलेगा, और थोड़ा बहुत इस पे भी जो है रॉक और आइस का कोर देखने को मिलेगा। पर जो जितना हमारा पृथ्वी है, मंगल है, बुध है, शुक्र है, ये जो इंटरनल आंतरिक ग्रह पे देखने को मिलेगा ना, उतनी ठोस सघन सतह यहाँ नहीं देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे कई सारे मिशन भेजे हुए हैं हमने, कई सारे मिशन भेजे हुए हैं, जैसे कि हमारे नासा ने भेजा था बृहस्पति के अध्ययन के लिए। नासा ने किसके लिए भेजा था आपके पास में? बृहस्पति के अध्ययन के लिए जूनो मिशन। क्या नाम था? पूछा जाता है ना कई बार कि कौन सा मिशन किसने लॉन्च किया था, क्या, किस एजेंसी का था। ऐसे ही एक यूरोपियन स्पेस एजेंसी, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने भी जो एक जूस मिशन भेजा था बृहस्पति के लिए, क्या भेजा था आपके पास में? जूस मिशन था आपके पास में। फिर आपकी जो है एक नासा ने एक और मिशन भेजा था बृहस्पति और शनि और उनके चंद्रमाओं की जानकारी के लिए, इसको नाम दिया था यूरोपा क्लिपर। नाम इंग्लिश के ही है, यूरोपा क्लिपर। यूरोपा क्लिपर के अलावा एक है ड्रैगन फ्लाई मिशन। क्या था आपके पास में? ड्रैगन फ्लाई मिशन। ये दोनों ही नासा ने लॉन्च किए थे। किसके लिए थे? पहला था आपके पास में यूरोपा है, यह था आपके बृहस्पति के लिए। किसके लिए था आपके पास में? बृहस्पति का एक चंद्रमा है बृहस्पति का चंद्रमा है यूरोपा, उसके लिए। दूसरा था आपके पास में शनि के चंद्रमा के लिए था ड्रैगन फ्लाई मिशन, ये था आपके शनि के चंद्रमा के लिए। किसके लिए था? यह शनि के चंद्रमा के लिए था। और जो शनि के चंद्रमा के लिए था ड्रैगन फ्लाई मिशन, इसने शनि के कई सारे चंद्रमाओं के लिए जो है जानकारी इकट्ठा की थी। अब इस हिसाब से बाह्य ग्रह कितने हो गए? चार ग्रह हो गए। जोवियन ग्रह कह दिया, गैस जायंट कह दिया, आइस जायंट कह दिया, हाइड्रोजन हीलियम से बने हुए, सघन इनका वातावरण देखने को मिलेगा, सारी चीजें जानकारी। सर आठवां अंतिम प्लेनेट कौन सा हुआ आपका? नेपच्यून। कौन सा प्लेनेट हुआ आपका? नेपच्यून। अब क्या हमारे सौरमंडल में नेपच्यून के बाद में कोई दीवार आ गई है, कोई बॉर्डर आ गई है, उसके बाहर के हमारा सौरमंडल नहीं है? है। इसका मतलब नेपच्यून के परे भी, इसका मतलब इस वरुण ग्रह के परे भी जो है कई सारे खगोलीय पिंड पाए जाते हैं। क्या हमने बौने ग्रहों की बात की थी? यस। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए मित्रों कुछ महत्वपूर्ण जानकारी कि जो ये बौने ग्रह होते हैं वो कहाँ पे मिलेंगे। नेपच्यून से परे सौरमंडल में बौने ग्रह देखने को मिलते हैं, है ना। कहाँ पे देखने को मिलेंगे? जिसको हम कहेंगे नेपच्यून, नेपच्यून, ठीक है ना, नेपच्यून जिसको हम लोग हिंदी में लिखते हैं वरुण ग्रह। क्या लिखते हैं? वरुण ग्रह। इसके परे के परे जो है आपको कई सारे जो है बौने ग्रह देखने को मिलेंगे और उन बौने ग्रहों में से सबसे फेमस कौन सा है? प्लूटो। 2006 से पहले इसको ग्रह मानते थे, फिर पता चला कि भाई की कक्षा ही क्लियर नहीं है, इसकी ऑर्बिट में और भी कई सारे खगोलीय पिंड घूम रहे हैं और ये दूसरे खगोलीय पिंडों की ऑर्बिट में भी घुस जाता है। इसका मतलब यह बौना ग्रह है। याद रखा जाए वर्ष 2015 के अंदर हमारे पास में नासा ने एक न्यू होराइजन्स है ना, वर्ष 2015 में नासा ने यह भेजा था। किसने भेजा था? न्यू होराइजन्स यान भेजा था। कहां पे? प्लूटो पे। प्लूटो का एक महत्वपूर्ण यात्रा पर निकला था आपके पास में, और यह तब से बेसिकली क्योंकि नेपच्यून से भी आगे चला गया है, वरुण ग्रह से भी आगे गया, जो आठ हमारे प्लेनेट है उससे भी आगे चला गया है, कूपर बेल्ट के माध्यम से कहीं अभी ये नेविगेट करा, कहां पहुंच चुका है? Kuiper belt. तो जहां पे हमारा नेपच्यून खत्म हो जाता है उसके आगे भी क्यूपर बेल्ट देखने को मिलता है। उस क्यूपर बेल्ट में कई सारे हमारे प्लूटो के जैसे बौने ग्रह हैं जिनको हम लोग ड्वार्फ प्लेनेट भी कहते हैं, और उसमें सबसे महत्वपूर्ण सबसे मुख्य हम प्लूटो को पढ़ते हैं। न्यू होराइजन्स याद रखेंगे, न्यू होराइजन्स याद रखेंगे। 2015 में नासा ने भेजा था यह यान, प्लूटो की महत्वपूर्ण यात्रा पे निकला था, और आज हमको पता चलता है कि ऐसे और कई छोटे-छोटे जो है सौरमंडल के अंदर बौने ग्रह हैं, ड्वार्फ प्लैनेट्स हैं, जो कि कूपर बेल्ट में देखने को मिल जाएंगे हमको।
अब इस सौर मंडल के अंदर दोस्तों गोल्डीलॉक जोन की आपको जानकारी होनी चाहिए। गोल्डीलॉक जोन हम सभी को पता है क्या नहीं पता है? गोल्डीलॉक जोन थोड़ा सा पढ़ो, देखो गोल्डीलॉक जोन क्या होता है, जैसे ये सूर्य है, सूर्य के चारों तरफ अगर ज्यादा नजदीक चले गए तो भाई तापमान कितना बताया था, हजारों डिग्री सेल्सियस। कोई सतह पे कोई गैस टिक जाएगी, पानी टिक पाएगा, कोई जीव टिक पाएगा, कोई जीवन संभव हो पाएगा? नहीं सर। सर इससे थोड़ा दूर चले गए, हमने नेपच्यून के भी थोड़ी देर पहले हालत पड़ी थी कि सर पूरा का पूरा क्या है, गैस है, है ना, कोर के अंदर थोड़ा बहुत चट्टाने और थोड़ा बहुत जो है आइस पाया जाता है वहां पे, ठीक है। इसका मतलब सूर्य से जितना दूर, ताप के उष्मा के स्रोत से जितना दूर जाओगे तापमान बहुत कम हो जाएगा, इतना कम हो जाएगा कि जीवन संभव नहीं हो पाएगा। मतलब हमारे सौर मंडल में या किसी भी सौर मंडल के अंदर एक आदर्श परिस्थिति जीवन के लिए या जल के लिए कब बन पाएगी, जब आप सूर्य से थोड़ा सा दूर हो और थोड़ा सा आपके पास में जो है एक तरीके से उसके एक हेल्दी डिस्टेंस मेंटेन हो, जस्ट द राइट, एक ऐसा सही डिस्टेंस जहां पे ना ही तो ज्यादा गर्म हो ना ही ज्यादा ठंडा हो, और जो आपके पास में हैबिटेबल जोन हो पाए जहां पे आवास संभव हो, जीवन संभव हो, जल संभव हो। तो गोल्डीलॉक जोन क्या लिखा जाएगा, गोल्डीलॉक जोन कौन सा जोन होगा दोस्तों आपके पास में? एक महत्वपूर्ण अवधारणा है खगोल विज्ञान के अंदर। इसके अंदर कहा जाता है कि यह वह क्षेत्र है जहां पे लिखेंगे वह क्षेत्र जहां जल एवं जीवन संभव हो, है ना। कहां की बात की जा रही है? सौर मंडल में। सौर मंडल में मतलब हर Solar System में सूर्य से कुछ दूरी के ऊपर एक ऐसा क्षेत्र पाया जाएगा आपके पास में जहां पे तरल जल हो आपके पास में, संभवतः वहां पे जीवन का अस्तित्व हो। तो ऐसे जीवन के अस्तित्व को संभावित करने वाली अनुकूल परिस्थितियां यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो ये बिल्कुल अनुकूल होगा जीवन के लिए। और यहाँ पे जो है ऐसा तापमान होगा जो ना तो बहुत गर्म हो और ना ही बहुत ठंडा, है ना, ना ही बहुत ठंडा हो और ना ही बहुत गर्म हो, मतलब just the right temperature needed, जो ये सुनिश्चित कर सके कि जल जो है वो तरल अवस्था में है और जो जीवन के लिए एक महत्वपूर्ण घटक है, है ना। यहाँ पे जल जो है तरल अवस्था में होना चाहिए और यहाँ पे जीवन अनुकूल परिस्थितियां होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? जीवन अनुकूल परिस्थितियां होनी चाहिए। अब ये इसके महत्वपूर्ण घटक हो गए। तो इस अनुसार अगर कहा जाए तो क्या हमारी पृथ्वी पे जीवन संभव है? बिल्कुल, आप और हम संभव है। प्रकृति देखिए आप कितनी जैव विविधता देखने को मिलती है, हजारों प्रजातियां हमारे इस पृथ्वी के ऊपर कई बार उपजी है, कई बार एक्सटिंक्ट भी हो गई है, और आज भी हमारी पृथ्वी पे लगातार कई सारी और प्रजातियों का जो है लगातार उद्भव हो रहा है। मतलब पृथ्वी गोल्डीलॉक जोन में, पृथ्वी से सूर्य का डिस्टेंस हमने लिखाया था एक खगोलीय इकाई, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, तो एक खगोलीय इकाई से थोड़ा सा ज्यादा बढ़ा दिया जाए, मतलब ये गोल्डीलॉक जोन हमारे केस में कितना होगा? यह गोल्डीलॉक जोन कहीं न कहीं 0.99 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट से लेकर के 1.7 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट तक है। ठीक है, मतलब अगर जहां पृथ्वी है, पृथ्वी अपने स्थान से थोड़ी सी भी बेसिकली सूर्य की तरफ और आगे जाएगी, सूर्य लगातार खींच रहा है ग्रहों को अपनी तरफ, एक बार ऐसा होगा कि ये सारे ग्रह जो है सूर्य के गुरुत्वाकर्षण के फलतः सूर्य में समा जाएंगे। तो आज जो सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी है उसको हम वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। पर याद रखना कि अगर यह पृथ्वी जहां पे वन एयू पे है उससे थोड़ा सा और अंदर की तरफ चली गई तो संभवतया पृथ्वी पे जीवन नष्ट हो सकता है। ठीक है, यहां पे दोस्तों मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा इस ओर, है ना, कि ये जो सूर्य है हमारा, ये क्या है आपके पास में? सन। सूर्य से नजदीक जैसे कि दो प्लेनेट है आपके पास में है, मरकरी है आपका और वीनस है, बुध है और शुक्र है, ये दोनों ही जो कहीं न कहीं पॉइंट सिक्स नाइन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के अंदर अंदर आ जाते हैं। पृथ्वी जो है वह एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, पृथ्वी कितना दूर है आपके पास में? वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। हम ये कहते हैं कि भैया पॉइंट नाइन से लेकर के वन पॉइंट सेवन फाइव के करीब जो है आपका, है ना, वन पॉइंट सेवन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट या खगोलीय इकाई, इस दूरी के बीच में जो है हमारा इस Solar System का गोल्डीलॉक जोन है। अब ये किस पे डिपेंड करता है कि सूर्य से आने वाली विकिरणें कहां तक एक सही तापमान या जीवन संभव, पानी संभव परिस्थितियां संभव कराएगा। हमारा सन जो है, हमारा तारा जो है, हमारा Solar System में एक नॉर्मल साइज का तारा, जिसको हमने कहा था मध्यम आकार तारा है, ये ना ही तो ज्यादा छोटा है और ना ही जायंट है, जिसको हमने कहा था आपके पास वो super giant star. No no, हमारा तो बहुत ही छोटा सा तारा है। अगर सोचो आपके पास में यहां पे तारा छोटा होता तो शायद यह डिस्टेंस और कम होता। सोचो यहां पे तारा बड़ा जायंट होता तो इससे निकलने वाली ऊर्जा, प्रकाश, उष्मा और ज्यादा होती, तो यहां पे गोल्डीलॉक जोन थोड़ा और दूर होता। समझ में आई? तो गोल्डीलॉक जोन जो है वो कोई परमानेंट नहीं है, नक्की नहीं है हमने कह दिया कि सूर्य से पॉइंट नाइन से लेकर के वन पॉइंट सेवन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट तक देखने को मिलेगा। इसका सही जो है मात्रा के अंदर सौर विकिरणें कहां पे होगी, यहां पे ये सुनिश्चित करना, इस उपस्थिति को सुनिश्चित करना जो है, ताकि विविध जीवन के रूप जो है हमको देख सक, देखने को मिल सके, उसको गोल्डीलॉक जोन कहा जाएगा। आज पृथ्वी पे जीवन संभव है, उसका श्रेय इस गोल्डीलॉक जोन को ही कहा जाता है, जो कहीं न कहीं हमारे ग्रह पे जीवन को और तरल जल की, जल की संभावनाओं को जो है कहीं न कहीं पूर्ण करता है। ठीक है, इसके उपरांत हम अब जो ग्रह हैं उन सभी ग्रहों के बारे में कुछ पॉइंट्स लिखाऊंगा मैं तुम्हें। तो सभी लोग जो इसको सुन रहे हैं, मैं प्रॉपर आपको चीजें लिखा रहा हूं, आप अपने पेन और पेपर के साथ में बैठिए। आठ ग्रह हम अच्छे से कंप्लीट करेंगे और इन आठों ग्रह के बारे में हम कुछ महत्वपूर्ण बिंदु लिखेंगे। इन ग्रहों के बारे में जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं वह याद रखना, आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट के तर्कसंगत नहीं होंगे। यह सारे के सारे बिंदु जो हैं हम पढ़ने की कोशिश करें physical geography में कि प्रीलिम्स में कोई क्वेश्चन आ गया तो हमारा क्वेश्चन का आंसर बन पाए। सबसे पहला दोस्तों हम ग्रह पढ़ने की कोशिश करते हैं वह है आपका बुध ग्रह। कौन सा ग्रह है आपका? बुध <coughs> बुध ग्रह। दोस्तों हमारा जो बुध ग्रह है यह प्रायः हमारे सौरमंडल में सबसे छोटा ग्रह है। क्या है आपके पास में? हमारे इस Solar System में जो है मैं ये कह सकता हूं कि सबसे छोटा ग्रह है, है ना, सबसे छोटा ग्रह है सूर्य के नजदीक में, और चट्टानी ग्रह है। कैसा है आपके पास में? यह आंतरिक ग्रहों में से एक था, तो क्या कह सकता हूं मैं कि यह चट्टानी ग्रह है? बिल्कुल सर, यह चट्टानी ग्रह है। सूर्य के सबसे नजदीक है, सौरमंडल में सबसे छोटा, सूर्य के सबसे नजदीक है आपके पास में। शुक्र, पृथ्वी और मंगल के साथ में इसके अंतर को कहीं न कहीं जो ये साझा भी करता है। और गड्ढों में भरी हुई एक ठोस सतह है, यहाँ पे कई सारे क्रेटर्स, कई खड्डे देखने को मिलेंगे, कई ठोस सतह होगी। तो यहाँ पे सूर्य से नजदीक है ये, सूर्य के नजदीक के कारण जो है इसका कोई वातावरण नहीं है। तो क्या इसका कोई वायुमंडल होगा, कोई क्या कोई इसका कोई एनवायरनमेंट होगा? तो आप कहेंगे सर नहीं है। क्या इसका कोई उपग्रह होगा? क्या इसका कोई उपग्रह होगा? तो आप कहेंगे नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सूर्य से निकलने वाली ये जो सोलार फ्लेयर्स है, ये जो सौर विकिरणें हैं, ये जो स्टॉर्म के रूप में इसके चारों तरफ के वातावरण को उड़ा दिया है। इसका सूर्य के गुरु नजदीकी के कारण गुरुत्वाकर्षण सूर्य का इतना ज्यादा था कि इस मरकरी बुध के आसपास में कोई ग्रह के आसपास में कोई उपग्रह रखने की संभावना ही नहीं रखी। छोटे मोटे भी कोई भी प्लेनेटेसिमल्स थे तो वह बुध के अंदर कहीं के टकरा गए और बाकी के जो कोई खगोलीय पिंड रहे होंगे वो सूर्य के अंदर समा गए। लास्ट में जाते हुए हम ये कह सकते हैं कि नहीं सर, बुध ग्रह जो है इसका अपने आप में स्वतंत्र कोई उपग्रह नहीं है। अब इन तीन बिंदुओं के आगे बढ़ें तो सर यहां पे उष्मा बनाए रखने के लिए आवश्यक कोई वातावरण है क्या? नहीं है। तो क्योंकि इसका कोई एक एटमॉस्फेयर ही नहीं, कोई गैसें होती तो इसका वातावरण मेंटेन हो पाता, तो सतह पर तापमान सौर मंडल के किसी भी अन्य ग्रह की तुलना में जो है बहुत ही ज्यादा होगा। तो यहां पे लिख सकते हैं सतह का तापमान, सतह का तापमान ऑब्वियसली दो परिस्थितियों में होगा कि दैनिक की अगर मैं बात करूं, रात को अगर मैं बात करूं, रात को टेम्परेचर कितना है आपके पास में? 173 डिग्री सेल्सियस के करीब है। सर दिन में करीब जो है, दिन में तो ऑब्वियसली सूर्य को फेस करेगा उस वक्त कितना होगा? 427, 427 डिग्री सेल्सियस के आसपास में होगा। और यह एक चमकीले तारे जैसा दिखाई देगा हमका हमारे पास में, है ना। तो शुक्र की तुलना में तो चमकता तो है, पृथ्वी से यह कहीं ना कहीं चमकता तो नजर आएगा, पर सबसे खतरनाक चमकता है वीनस, शुक्र। कौन चमकता है आसमान में? जो ग्रह भोर का ग्रह भी कहा जाता है, अभी लिखाऊंगा शुक्र पढ़ाऊंगा तब, ठीक है ना। तो यह भी कहीं ना कहीं जो है आपके पास में चमकते तारे जैसी वस्तु के रूप में नजर आता है हमको। तो ये चमकते तारे समान प्रतीत होता है दोस्तों आपके पास में। ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं। अब बुध की संरचना और आकार में कहा जाए तो हमने कह दिया कि सर ये सबसे छोटा ग्रह है आपके पास में, इसको कह दिया कि सर यह ग्रह स्थलीय ग्रह है, चट्टानी ग्रह है, यह आपके पृथ्वी के ठीक विपरीत जो है बुध के आवश्यक वातावरण में यहाँ पे एक अभाव देखने को मिलेगा, कोई वातावरण नहीं है सर इसका, और यहाँ पे अंतरिक्ष में एक मूक दुनिया का निर्माण करता है, ठीक है ना। मतलब यह अंतरिक्ष के अंदर एक ऐसा ग्रह है, ना जीवन, ना गैस, ना कोई आपका वातावरण है, एक मूक दुनिया का कहीं न कहीं जो है अंतरिक्ष में निर्माण करता है। 2004 में हमने इसके अध्ययन के लिए एक अंतरिक्ष यान भेजा था, और अंतरिक्ष यान का नाम क्या था आपके पास में? मैसेंजर। क्या नाम था आपके पास में? मैसेंजर अंतरिक्ष यान, मैसेंजर अंतरिक्ष यान। और मैसेंजर अंतरिक्ष यान हमेशा यही याद रखना, 2004 में जो लॉन्च किया था, कई चित्र प्राप्त हुए थे हमारे पास में, पायरोक्लास्टिक यहाँ पे ज्वालामुखी देखने को मिलते कई सारे। इसका एक मैं डायग्राम दिखाता हूँ, देखो ये इस तरीके से कुछ दिखाई देगा आपके पास में। यहाँ पे देखो ज्वालामुखी, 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 तो यहाँ पे ज्वालामुखीता देखने को मिलती है और जल के भी कहीं कहीं बर्फ में होने के प्रमाण है। तो ऑब्वियसली चमकीला तो है ही है आपके पास में, जल जो है वह किसके अंदर है आपके पास में? बर्फ के रूप में जो है दिखाई देगा आपके पास में। ज्वालामुखी सक्रिय है, ज्वालामुखीता यहाँ पे देखने को मिलेगी आपको। मुख्य तौर पे यह यह इसकी जो है प्रमुख घटनाएं हैं। I guess ये 6-7 पॉइंट्स आपने लिखे होंगे, बेहद ही महत्वपूर्ण बिंदु थे दोस्तों आपके पास में। इसके उपरांत मैं आगे आपकी जानकारी जो ले जाना चाहूंगा बुध ग्रह के अंतर्गत, I guess ये कंप्लीट है हमारा। बुध ग्रह के बाद में शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह जो है दोस्तों आपके पास में, बहुत ही इंपॉर्टेंट इस वे में कह रहा हूं क्योंकि इसको हम पृथ्वी का सिस्टर प्लेनेट कहते हैं। सिस्टर का क्या मतलब हो गया? बहन जैसा, सेम ही दिखाई देता, समान आकार है। तो प्रायः इसके आकार के कारण है ना पृथ्वी का सिस्टर प्लेनेट कहा जाता है। किस, किसको क्या कहा जाता है आपके पास में? जो यह पृथ्वी का सिस्टर प्लेनेट कहलाता है। तो जैसे पृथ्वी का आकार है ठीक ऐसा ही कुछ जो है हमारे वीनस का, शुक्र का आकार दिखाई देता है। चरम स्थितियां यहां पे कई सारे रहस्य की दुनिया है, है ना, और इस परिस्थितियों में हम यह देख पाएंगे। सो दोस्तों सिस्टर प्लेनेट तो है ही क्योंकि दिखने में जो है कहीं न कहीं पृथ्वी के जैसा प्रतीत होता है। इसके उपरांत हम ये जरूर कह सकते हैं कि यह अपने आप में बहुत ही गर्म प्लेनेट है। सूर्य के सबसे निकटतम तो कौन है भैया? कि मरकरी है, बुध है। सूर्य के सबसे सेकंड नंबर पे देखने को मिलेगा वीनस, शुक्र। परंतु उसके उपरांत भी हमारे जितने भी आठ ग्रह है, इन टोटल आठों के आठों प्लैनेट्स में से, ग्रहों में से सबसे ज्यादा अद्वितीय वातावरण, विचित्र वातावरण जो है वह यहाँ का देखने को मिलता है। तो मैं ये कह सकता हूं कि यह अनियंत्रित ग्रीन हाउस गैस है। यहाँ पे कई सारी गैसेस देखने को मिल रही हैं और इन गैसेस के कारण ही यहाँ पे जो है सबसे गर्म वातावरण है, है ना। तो क्या मैं कह सकता हूं इसको कि सारे सौर मंडल में सबसे गर्म जो है कहीं न कहीं ग्रह अगर आपको कहना हो तो आप किसे कहेंगे? आप कहेंगे भैया हमारा शुक्र जो है वो काफी जो है आपके पास में गर्म है, है ना। गर्म मतलब आपके पास में तापमान यहाँ पे बहुत ही ज्यादा होगा। और प्राचीन साहित्य से ही बेसिकली देखो, आपके किसी की भी बात कर लो, दक्षिण भारत में कोई भी शादी हो, उत्तर भारत में कोई भी शादी हो, हिंदू परंपरा में कोई भी शादी हो, मैंने अन्य धर्मों में भी कई बार देखा है आपके पास में कि जब भी शादी होती है उसके बाद में जोड़ा जैसे ही शादी से, परिक्रमा से, है ना, अपनी सेरेमनी से ऊपर उठता है ना, तो उसको सबसे पहले बाहर जाके कहा जाता है कि जाओ भोर का तारा देख के आओ, शुक्र के तारे को उसको दिखाया जाता है। शुक्र जो है आपके पास में सुबह में उदय होगा और शाम को भी देखने को मिलेगा, मतलब इसको भोर का तारा कहा जाता है। डॉन, डॉन का समय कहीं ना कहीं भोर तो सुबह भी होती सूरज के उगने के पहले, और सूरज के डूबने के आसपास में कहीं ना कहीं एक और भोर होती है जब सूर्य क्षितिज पे होता है, तो इसको भोर का तारा भी कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है आपके पास में? भोर का तारा। सुबह सुबह जो आसमान में कहीं न कहीं जो है, जैसे आज सुबह लगभग साढ़े पाँच पौने छह बजे के करीब जो है आज का सूर्योदय हो चुका था, तो जब मैं उठा उससे पहले मैंने कहीं न कहीं यह शुक्र ग्रह को जो एक चमकते हुए तारे के रूप में आसमान में देखा था। तो यह आपको दिखाई दिखाई देगा दिन में दो बार, सुबह में और शाम में, दोनों बार। अगर बादल नहीं है तो प्रॉपर आपको आसमान में दिखाई देगा। सबसे निकटतम तो नहीं है पर सबसे गर्म हमारे सौरमंडल के अंदर जो है यह सबसे गर्म ग्रह है। वातावरण इसका काफी सघन होगा, है ना, काफी सघन वातावरण होगा। सघन का मतलब कई सारी यहाँ पे गैसें पाई जाएगी आपके पास में, और इन गैसेस के अंदर क्या देखने को मिलेगी, जो उष्मा को रोक सकती है, जो उष्मा को रोक सकती है, और जो उष्मा को रोक सकती है इन्हीं को ही तो हम लोग क्या कहते हैं, ग्रीन हाउस गैसेस। क्या कहते हैं दोस्तों, ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं। और ये जो ग्रीन हाउस गैसेस है दोस्तों, वह कहीं न कहीं सूर्य से आने वाली सौर विकिरणों को, कहीं न कहीं शुक्र ग्रह के पार्थिव विकिरणों को, टेरेस्ट्रियल रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करके उस वातावरण को बहुत ज्यादा गर्म कर लेती है। सिस्टर प्लेनेट की कहीं न कहीं जो है हम इसको क्या दे पाते हैं दोस्तों, संज्ञा दे पाते हैं। सो, ये सारी चीजें समझ में आई, और तो कुछ नहीं है आपके पास में। अब शुक्र ग्रह में एक और चीज बहुत ही प्यारी है, जानने लायक है आपके पास में, कि चारों स्थलीय ग्रहों में सबसे ज्यादा घना वातावरण किसका है? चार स्थलीय ग्रह Mercury, Venus, Earth and Mars, Budh, शुक्र, पृथ्वी व मंगल, इन चारों पार्थिव, आंतरिक, स्थलीय ग्रहों के अंतर्गत सबसे ज्यादा अत्यधिक जो है घना वातावरण वह शुक्र का होगा। सबसे ज्यादा गैसेस यहां देखने को मिलती हैं, तो अत्यधिक घना वातावरण है आपके पास में, पृथ्वी से भी ज्यादा घना है ना, चार स्थलीय ग्रहों का अत्यधिक घना वातावरण यहां पे देखने को मिलेगा। अब यहां पे वातावरण ज्यादा होगा तो ऑब्वियसली वायुमंडलीय दबाव भी ज्यादा होगा, क्योंकि हमारा वातावरण है वह एटमॉस्फेयर है, वही तो कहीं न कहीं प्रेशर पे प्रेशर क्रिएट करेगा सतह के ऊपर। तो वायुमंडलीय दबाव पृथ्वी से भी 92 टाइम्स होता है। कितना होता है आपके पास में? पृथ्वी से बारानवे गुना, 92 टाइम्स जो होता है आपके पास में। सामान्य तौर पे अगर मैं पृथ्वी में कहूं तो इतना दाब जो हम अगर समुद्र के अंदर जाए, समुद्र की गहराई में 900 मीटर जल में, है ना, समुद्र की गहराई में 900 मीटर जल के नीचे जो हमें दबाव महसूस होगा ना, वो शुक्र की सतह पे महसूस होता है। तो सोचो कितना भयंकर वहां का जो है वायुमंडलीय दाब होगा। मतलब एक आदमी जो है उसकी शिराओं से, धमनियों से रक्त फट के बाहर आ जाएगा। हाँ, हमारा जीवन वहां पे संभव ही नहीं है। होगा क्या? बिल्कुल ही नहीं हो पाएगा। अब शुक्र जो है आपके पास में ऐतिहासिक दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण हो चुका है। शुक्र कैसे ऐतिहासिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसकी भी आपको थोड़ी सी जानकारी रखनी चाहिए कि हमारा जो ये प्लेनेट है वीनस जो है वो रात के समय आकाश का प्रकाश स्तंभ के रूप में जाना जाता है। इसको दूसरा एक और नाम देते हैं, रात में आकाश का प्रकाश स्तंभ के रूप में जाना जाता है। प्रकाश स्तंभ को क्या कहा जाता है भैया आपके पास में? लाइट हाउस। लाइट हाउस कहाँ होता है? समुद्र के किनारे जहाजों को बताने के लिए रात के समय कि भैया इधर ना आ जाना, टकरा जाओगे, जहाज क्रैश हो जाएगा, मर जाओगे, घूम लो वहीं से, <laughs> रोटेट कर लो अपनी शिप को, कोई दूसरी जगह ले जाओ। तो लाइट हाउस जो है लगातार तट के ऊपर जो है वो लाइट टॉर्च लगाता रहता है और दूसरे आने वाली शिप जो होती है उनको बताता रहता है कि भैया इस दिशा के अंदर जो है आगे बढ़ रहे हो तुम, तट की तरफ है ना, कहीं ना कहीं लैंड की तरफ आगे बढ़ रहे हो, जमीन की तरफ आगे बढ़ रहे हो, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली जो सी वॉयेजर्स होते थे उनके लिए लाइट हाउस बहुत ही इंपॉर्टेंट डायरेक्शन का काम करता था। वैसे ही ये शुक्र ग्रह है, शुक्र रात के समय आकाश का एक प्रकाश स्तंभ के रूप में जाना जाता है। कई प्राचीन सभ्यताओं के अंदर भी जो है कई बार आपके पास में जो लोग रात को शुक्र देख करके जो है नेविगेट करते थे, दूरबीन के बिना भी इसको देखा जा सकता था ना, तो लोग उस चमकते हुए तारे को, भोर के तारे को, शाम के तारे को, सुबह के तारे को देख करके अपनी दिशा इंगित कर पाते थे। और यह ग्रह जो है हमारे प्रति कहीं ना कहीं आकर्षण भी है। ऑब्वियसली शुक्र ग्रह का एक तापमान हो, चाहे आपके पास सबसे गर्म ग्रह है, इसका वातावरण है, वहां के वायुमंडलीय परिस्थितियां हैं, बहुत ही ज्यादा रहस्यमयी है। अतएव यहां से पृथ्वी से कई सारे अंतरिक्ष यान भी हमने भेजे, जैसे मैरिनर 5, मैरिनर 2, मैरिनर 10 है आपके पास में, पायनियर है आपके पास में। ये सारे मैरिनर और पायनियर कभी भी देखने को मिल जाए ना, ये दो शब्द याद रखना। क्या है पहला शब्द? मैरिनर, और दूसरा है पायनियर। ये दोनों शब्द जो हैं आपके पास में, पायनियर और मैरिनर, ये दोनों ही उन अंतरिक्ष यानों की श्रृंखला के लिए हैं जो शुक्र के खोज के लिए जो कहीं न कहीं जो है हमारी समझ को विकसित करने के लिए पृथ्वी से भेजे गए थे अन्य अन्य देशों के द्वारा। ठीक है, अब हम लोग जानकारी लेते हैं हमारे खुद के ग्रह के बारे में। पृथ्वी की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? तीसरा ग्रह, हेडिंग लगा लो, पृथ्वी। पृथ्वी जो है ऑब्वियसली हमारा प्रिय ग्रह तो है ही है आपके पास में, और विशाल ब्रह्मांड में जीवन के लिए एक अद्वितीय आश्रय स्थल भी है। मतलब हमारे पूरे सौर मंडल के अंदर गोल्डीलॉक जोन में जो है यही ग्रह देखने को मिलता है। तो गोज विदाउट सेइंग, यह एक तो आपके पास में क्या देखने को मिलेगा? गोल्डीलॉक जोन में। किसमें है? गोल्डीलॉक जोन में है। अच्छा, इसके कारण क्या है आपके पास में यहाँ जीवन संभव है। क्या संभव है आपके पास में? जीवन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दूसरा, यहाँ पे विविध परिदृश्य है, नीले रंग की एक तरीके से चादर है ना, जब भी अंतरिक्ष हम देखते हैं ये पूरा, इसको ब्लू प्लेनेट भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि आपके पास में जैसे चंद्रमा से अगर आप पृथ्वी को देखेंगे तो ये पूरा एक नीले कलर का आपको प्लेनेट दिखाई देगा। उसके पीछे आपके पास में कई परिदृश्य भी देखने को मिल जाएंगे, कई सारे ऐसे लैंडस्केप ब्यूटीज भी देखने को मिल जाएंगे जो आ, आ, इसके ऊपर हमने कहा कि लगभग दो तिहाई का हिस्सा जो है, उससे भी ज्यादा हिस्सा जो है वो समुद्र से है, घिरा हुआ है, और जल कहीं न कहीं जो है रोशनी परावर्तित करता है, वो नीली है, तो इसको ब्लू प्लेनेट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है आपके पास में? ब्लू प्लेनेट भी कहा जाएगा। और जैव विविधता हो चाहे स्थलाकृतियों की विविधता हो, परिदृश्यों की विविधता हो, काफी आश्चर्यजनक ग्रह होगा अगर कोई दूसरा एलियन हमारे ग्रह पे आकर के देखने की कोशिश करता है। और एकमात्र ग्रह जहां पे जीवन संभव है पूरे इस सौर मंडल के अंदर। इसके अलावा और पृथ्वी की क्या विशेषताएं बता सकते हो? क्या हम ये कह सकते हैं कि ये एक स्थलीय ग्रह है? क्या मैं ये लिख सकता हूं यह एक स्थलीय ग्रह है? हाँ भैया, कहा था चार स्थलीय ग्रहों में से पृथ्वी भी एक है आपके पास में, ठोस है और गतिशील है आपके पास में। दूसरा, यहां पे इसको ब्लू प्लेनेट कहा जाता है क्योंकि प्रचुर मात्रा में यहां पे जल उपस्थित है। महासागर जो है पृथ्वी के 70% भाग को घेरे हुए। क्या है आपके पास में? ओशियंस है, महासागर हैं 70% पृथ्वी के भाग के ऊपर। और इसी कारण जो है आपके पास में यह ग्रह प्रचुर जल की जो है कहीं न कहीं तरल मात्रा के कारण ब्लू प्लेनेट के रूप में भी जाना जाता है, जो कि जीवन का आधार भी है। कहीं न कहीं हमारा एक वायुमंडल, हमारे वायुमंडल की हम लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं। अगर मैं दोस्तों यहाँ पे हमारे वायुमंडल की बात करूं, वायुमंडल मतलब क्या है? धूल और गैस का मिश्रण। यहाँ पे 78% के करीब तो है क्या देखने को मिल रही है आपको? नाइट्रोजन देखने को मिल रही है। इसके अलावा लगभग 21% के करीब जो है, 20.9 के करीब जो है ऑक्सीजन देखने को मिलती है। फिर आर्गन है, कार्बन डाइऑक्साइड है। कुल मिलाकर के नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की प्रधानता से जो है हमारा बना हुआ है यह वातावरण। और अधिकांश जीवों के लिए दोनों ही महत्वपूर्ण गैसेस है। हालांकि नाइट्रोजन प्रत्यक्ष तौर पर यूज नहीं कर पाते, पर ऑक्सीजन तो यूज होता है। हमारे एक सुरक्षा कवच के रूप में भी सांस लेने के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो प्राणदायी ऑक्सीजन जो है हमारे इस वातावरण में देखने को मिलती है, ठीक है ना। और इस ऑक्सीजन का हमारे लिए तो कहीं ना कहीं जीवनदायी यूज है ही है। दूसरा और क्या यूज हो सकता है बताओ तो? दूसरा और क्या यूज हो सकता है? अगर हमारे वातावरण में ऑक्सीजन है, इसका क्या यूज है? कोई भी चीज को जलाने के लिए, दहन करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। सो ऑब्वियसली अगर कोई, मैं कहता हूं उल्का पिंड, कोई उल्का पिंड जो है वह पृथ्वी में जैसे ही एंटर करेगा उसको जलाने का काम करेगा। याद करो उल्का पिंड पृथ्वी में एंटर करती जो एक फायर बॉल की तरह, एक आग के गोले की तरह आगे बढ़ता है और वो छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाता है। इसके लिए मीटियोर, मीटियोर शावर की बात करते हैं हम लोग। तो उल्का पिंडों को विघटित कर देता है, है ना, जला करके उसको क्या कर देगा? विघटित कर देगा। और उसके विघटन के पीछे जो है सबसे महत्वपूर्ण रोल किसका रहेगा? ऑक्सीजन का रहेगा। जो जला करके टुकड़ों में तोड़ दिया, उसको छोटे-छोटे भागों में कहीं ना कहीं ब्रेक कर दिया है हमने, ठीक है। हमारी जो पृथ्वी है इसके बारे में तो हमको और भी बेहतर जानकारी पता है। याद करो हम जब भी अर्थक्वेक पढ़ते हैं, भूकंप की तरंगों की बात करते हैं, तब हम कहते हैं कि पृथ्वी जो है आपके पास में अलग-अलग क्या बनी हुई है आपके पास में, लेयर से बनी हुई है। तो हम ये कहते हैं कि भैया पृथ्वी जो है संकेंद्रित, मतलब एक ही केंद्र वाली परतों से बनी हुई है, संकेंद्रित परतों से बनी हुई है। और इसको हमने क्या कहा था? क्रस्ट, मेंटल और कोर। क्या नाम लिखा था आपके पास में कि जो ये है आपके पास में क्रस्ट, मेंटल और कोर। कोर में भी हैं आपके पास में आउटर कोर, बाह्य कोर, और फिर है आपका आंतरिक कोर, इनर कोर, आंतरिक कोर, इनर कोर। सारी संकेंद्रित हैं आपके पास में, कंसेंट्रिक जो है आपकी लेयर्स देखने को मिलेगी, अलग-अलग इनके भौतिक और रासायनिक गुण यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसके उपरांत मैं जिस जानकारी आपको यहाँ पे देना चाहूंगा वह जानकारी इस प्रकार है कि हमारे इस ग्रह के ऊपर आपको दिन और वर्ष की जानकारी होनी चाहिए कि लगभग हमारे पास में दिन कितने घंटे का होता है। हम कहते हैं कि गुरुजी दिन जो है लगभग 24 आवर्स का होता है। कितने आवर्स का होता है? 24 घंटे का दिन होता है हमारे पास में। भैया वर्ष कितने का होता है आपके पास में? जो वर्ष जो है वह लगभग देखने को मिलेगा तीन सौ three sixty five point two five days, yes और नो, इतना ही होता है। और इसी को हम लोग जो है हर चार वर्षों में जोड़ करके जो है चौथे वर्ष लीप वर्ष मनाते हैं, और चौथे वर्ष जो है फरवरी 28 नहीं और 29 दिन, दिन की मानी जाती है। तो पृथ्वी अपने अक्ष पे घूर्णन कितने समय में कंप्लीट करती है? लगभग 23 घंटे 56 मिनट और कुछ सेकंड्स होते हैं। टोटल आपके 24 घंटे हम ओवरऑल ले सकते हैं, मतलब उसको घूर्णन में 24 घंटे लगते हैं। यहाँ पे परिक्रमण में, सूर्य की परिक्रमा में 365.25 आपके पास में लग रहा है दिन, है ना। और हर चौथे वक्त ये जो 2525 है इसको ऐड ऑन करते हुए हम लोग लीप वर्ष की गणना में यूज कर सकते हैं। पृथ्वी भी अन्य ग्रहों की तरफ है, तो पृथ्वी की भी दो गुण, दो गतियां होगी आपके पास में। पहला क्या होगा? पृथ्वी जो है वह अपने अक्ष पे क्या करेगी? पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करेगी। दूसरा, वह एक निश्चित ऑर्बिट में सूर्य के चारों तरफ क्या करने वाली है भैया? वह एक निश्चित पथ पे, एक निश्चित ऑर्बिट में सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने वाली, परिक्रमा करने वाली है। सो इसके पृथ्वी के घूर्णन की दिशा याद रखना हमेशा पश्चिम से पूर्व की तरफ होती है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ होती है। और चक्र पूरा करने में लगभग कितना समय ले लेती है? 24 घंटे का समय ले लेती है, है ना। और इसी पृथ्वी के घूर्णन के फलस्वरूप ही हमारे दिन और रात होते हैं। आगे जब हम और पढ़ेंगे ना, अर्थ बहुत अच्छे से पढ़ना, क्योंकि अर्थ ही पढ़ना है, अर्थ की geography पढ़नी है, तो इस ग्रह को ज्यादा परेशान नहीं करेंगे। अभी अभी आपको यह पता होना चाहिए कि जो घूर्णन होता है वह आपके पास में एक अक्ष पे होता है, और यह अक्ष जो है आपके पास में कितने झुकाव पे होता है? लगभग साढ़े तेईस डिग्री। मतलब अगर मैं यहाँ पे परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दूं कोई, तो उससे साढ़े तेईस degree, twenty three and half degree के कोण के ऊपर जो है हमारी अक्षीय धुरी सामान्य जो है आपका अक्षीय तल से साढ़े पैंसठ डिग्री का कोण बनाएगी। तो एक तरफ साढ़े तेईस डिग्री है, बाकी तरफ साढ़े पैंसठ डिग्री का कोण बनेगा। और ये कक्षीय तल से के चारों ओर पृथ्वी की कक्षा तल होता है, जिसको हम प्लेनेटरी ऑर्बिट भी कहते हैं। सूर्य की पूरी परिक्रमा करने में कितना टाइम लगेगा, इसको परिक्रमण में तीन सौ पैंसठ दिन लगेंगे ऑलमोस्ट, है ना। बाकी सारी चीजें मैं आपको लिखा चुका हूं। अब पृथ्वी जो है आपके पास में, पृथ्वी के कई सारे जो हैं, हम लोग जो ये कहते हैं कि सौरमंडल में एक अद्वितीय ग्रह है। अद्वितीय ग्रह क्यों है? क्योंकि अभी तक जितने भी ग्रह हमने पढ़े थे, <clears throat> जैसे हमने पढ़ा था मरकरी, जैसे उसके बाद में हमने पढ़ा वीनस, इन दोनों के ही कोई भी चंद्रमा नहीं थे। पृथ्वी आंतरिक ग्रहों में से पहला ग्रह है अर्थ, जिसका एक मून, एक चंद्रमा दिखाई देगा। तो इसकी भी जानकारी जरूर लेने हैं कि पृथ्वी के पड़ोसियों में से काफी महत्वपूर्ण रूप से अगर देखा जाए तो अर्थ का जो है एक चंद्रमा आपको देखने को मिल जाएगा। अर्थ का क्या है, एक पृथ्वी का एक अनोखा सा चंद्रमा है हमारे पास में, प्राकृतिक उपग्रह नेचुरल सैटेलाइट है। और गोज विदाउट सेइंग हमारे कृत्रिम सैटेलाइट्स हैं, बिल्कुल एक हमारे पास में जो है प्राकृतिक चंद्रमा देखने को मिलेगा। क्या हमारे कृत्रिम सैटेलाइट्स भी हैं? असंख्य है, असंख्य है, क्योंकि हर देश ने जो है अलग-अलग सैटेलाइट पृथ्वी के चारों तरफ भेज रखे हैं, जो जलवायु के लिए, मौसम परिवर्तन के लिए जो है, है ना, नेविगेशन के लिए हैं, जासूसी चीजों के लिए हैं, इन सब चीजों का पता करते हैं। तो पृथ्वी की अवस्थिति शुक्र और मंगल के बीच में, ये तो सभी को पता है। और यहाँ पे यह कहीं न कहीं कहाँ पे है, एक तरफ तो आ गया है भैया शुक्र, फिर उसके बाद में आ रही है आपकी पृथ्वी, और पृथ्वी के आगे क्या है आपका मंगल। तो टोटल आपका ये कौन सा ग्रह हो गया, तीसरा ग्रह हो गया, सूर्य से लगभग तीसरा ग्रह हो चुका है। इसके चंद्रमा के बारे में जरूर आपको कुछ जानकारियां लिखनी चाहिए। जैसे कि चंद्रमा की उत्पत्ति वैज्ञानिक कौतूहल का विषय तो रहा ही कि कैसे चंद्रमा बन गया, अन्य ग्रहों के आसपास में चंद्रमा क्यों नहीं है। तो नासा ने जो है इसी चीज की जानकारी, चंद्रमा के कौतूहल को, चंद्रमा की मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए इन्होंने अपोलो मिशन भेजा था। कौन सा मिशन भेजा था दोस्तों आपके पास में? नासा ने अपोलो मिशन जो है वह चंद्रमा के ऊपर भेजा था कि सर कैसे जो है एक इनसाइट्स, एक अंतर्दृष्टि प्राप्त हो हमारे पास में, और एक विश्लेषण के बाद में हमको ये पता चला कि भैया यहाँ पे कोई न कोई एक ऐसा प्रोटोग्रह, जब हमारी पृथ्वी बन रही थी, सौरमंडल नया नया बन रहा था, तो हमारा जो नया ग्रह बन रहा था, नया सूर्य बन रहा था, हमने कहा प्रोटो सन, प्रोटो स्टार का था, ग्रह भी नया नया बन रहा है, उसको मैं, मैं क्या प्रोटो ग्रह कह सकता हूं? बिल्कुल सर। तो उन्होंने कहा कि जब हमारा ग्रह बन ही रहा था, प्रोटो ग्रह था, पृथ्वी जो है पूर्णतः आपके पास में ज्वालामुखियों से भरी हुई थी, तापमान बहुत ज्यादा था, तब कोई खगोलीय पिंड आया होगा और इस ग्रह से टकराया होगा। कोई एक खगोलीय पिंड आया और इस ग्रह से टकराया, पृथ्वी जो एक प्रोटो ग्रह थी इससे टकराया, और इसके टकराव के फलस्वरूप पृथ्वी का एक हिस्सा जो है इससे अलग हो गया और इसकी परिक्रमा करने लगा गुरुत्वाकर्षण में।
है ना। तो इसको कहीं न कहीं हम चंद्रमा के अंतर्गत जो है अलग-अलग के चंद्रमा कैसे बना होगा उसकी अलग-अलग जो है थ्योरीज के सिद्धांत के अंतर्गत पढ़ते हैं, है ना। कि ऐतिहासिक सिद्धांत कहता है कि पहले पृथ्वी ही थी, पृथ्वी बहुत तेजी रूप से घूम रही थी। क्या घूम रही थी आपके पास में? हमारा विखंडन सिद्धांत क्या कहता है कि पृथ्वी बहुत तेज घूम रही थी अपने अक्ष पे, और उसके कारण क्योंकि वो द्रवीय अवस्था में थी, प्रोटोग्रह की अवस्था में थी, इसमें से कुछ भाग बाहर निकल गया और चंद्रमा बन गया, जो कि आज पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है आपके पास में। इसके उपरांत कहीं न कहीं हम लोग पढ़ते हैं विशा-, जायंट इंपैक्ट सिद्धांत। अभी जो जायंट इंपैक्ट सिद्धांत है यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब जायंट इंपैक्ट सिद्धांत क्या कहता है इसको भी थोड़ा सा सुनते हैं। जायंट इंपैक्ट सिद्धांत कहता है कि जो हमारा प्रोटोस्टार था, बड़े-बड़े स्तर पे जो इस सिद्धांत को समर्थन भी है, तो अच्छे से सुन लेना कि चंद्रमा की उत्पत्ति कैसे हुई। एक प्रलयंकारी घटना हुई थी। इस प्रलयंकारी घटना के अंदर क्या हुआ कि मंगल ग्रह जो मार्स है, मंगल ग्रह के आकार का एक पिंड था, है ना, लिखेंगे सभी, मंगल ग्रह खुद नहीं था, मंगल ग्रह का आकार, इतना आकार था, बड़ा आकार था कि आकार का पिंड, मतलब एक कोई सेलेस्टियल बॉडी, कोई ग्रह हो, उपग्रह हो, कोई भी चीज हो, एक ऐसा पिंड जो मंगल के आकार का था वो पृथ्वी से टकराया, पृथ्वी से टकराया। और पृथ्वी से टकराने के आसपास में जो है एक, ऑब्वियसली जब भी आप दो पत्थरों को भी टकराएँगे तो क्या होगा, उसमें से जो है थोड़ा बहुत जो है मलबा बाहर निकलेगा। तो यहाँ पे भी परिणाम स्वरूप जो है मलबा बाहर निकलेगा, है ना। तो इसके फलस्वरूप क्या हुआ आपके पास में, उत्पन्न मलबा पृथ्वी के चारों ओर कक्षा के अंदर जो है एकत्रित हो जाता है, एकत्रित हो जाता है और अंततः आपका जो चंद्रमा है वो इसी मलबे से बना हुआ है। ध्यान से दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, मंगल के आकार का एक खगोलीय पिंड पृथ्वी जो प्रोटो, प्रोटो ग्रह है उससे टकराता है। इस प्रलयंकारी घटना के फलस्वरूप कई सारा मलबा, खूब सारा मलबा पैदा होता है और ये मलबा जो है एकत्रित होकर के पृथ्वी के चारों तरफ एक निश्चित कक्षा में जो है परिक्रमा करना शुरू कर देता है। और यह परिकल्पना है, यह हाइपोथेसिस है और इसी को जो है द बिग स्प्लैट भी कहते हैं। स्प्लैट का क्या मतलब हुआ आपके पास में, एक झटका लगा पृथ्वी के ऊपर, उस झटके के फलस्वरूप जो है कई सारा मलबा बाहर निकलता है और ये जो मलबा बाहर निकला है वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के अंतर्गत एकत्रित होकर के कक्षा में चारों तरफ परिक्रमा करने लग जाता है, भविष्य में जाकर के एकत्रित होकर चंद्रमा बना देता है। सो अंततः चंद्रमा का निर्माण जो है इसे द बिग स्प्लैट इवेंट भी कहते हैं। क्या लिखते हैं मित्रों? The The big splat, wait wait wait, the big splat event, big splat घटना किसके संदर्भ में है? वह बात की जाती है चंद्रमा के संदर्भ में है, ठीक है ना, कि भैया एक अच्छा ये जो ग्रह, ये जो बताया ना, इसका ग्रह का नाम क्या था? मंगल के समान आकार का जो ये खगोलीय पिंड बताया गया, इसका नाम बताया गया थिया। परिकल्पना है ना, तो यहाँ पे थिया यह एक खगोलीय पिंड बताया जाता है जो पृथ्वी से टकराता है, टकराव के फलस्वरूप मलबा निकलता है, वह एकत्रित होकर के कक्षा में चक्र लगाने लगता है और कालांतर में कहीं न कहीं उपग्रह चंद्रमा के रूप में बन जाता है। आज चंद्रमा का जो है पृथ्वी से जो है आपके पास में चंद्रमा का जो व्यास है पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई है आपके पास में। मोर और लेस आपको बताना चाहूंगा कि लगभग तीन सौ चौरासी हजार किलोमीटर जो है यह दोनों एक दूसरे से दूर है। कितना दूर है आपके पास में? तीन सौ चौरासी हजार किलोमीटर की दूरी है। चंद्रमा का व्यास जो है, जो पृथ्वी का व्यास है, है ना, पृथ्वी का जो आपके पास में व्यास देखने को मिलेगा उससे एक चौथाई है, वन फोर्थ ऑफ अर्थ, एक चौथाई है पृथ्वी से। चंद्रमा जो है ऑब्वियसली टाइडली लॉक्ड भी है। टाइडली लॉक्ड आप समझते हो कि ज्वारीय रूप से बंधा हुआ है। चंद्रमा और पृथ्वी एक दूसरे से कैसे जुड़े हुए हैं? ज्वारीय रूप से बंधे हुए हैं। अब ये ज्वारीय रूप से बंधा, ये टाइडली लॉक क्या है कि कोई भी कक्षीय अवधि उसकी घूर्णन अवधि के बराबर हो जाता है। जैसे कि ये है आपकी अर्थ और ये है आपका मून। यह मून जो है वह अर्थ की क्या कर रहा है दोस्तों, आपके पास में परिक्रमा कर रहा है। यह कहता है कि पृथ्वी के चारों तरफ यह भी दो गति कर रहा है। पहली गति कौन सी होगी आपके पास में? घूर्णन। तो इसकी जो घूर्णन गति है वह कहीं न कहीं इसके परिक्रमण, परिक्रमण गति के बराबर है। इसका जैसे समझ लो आप हो, आपने मेरा हाथ पकड़ा यहां से, आपका राइट हैंड यहां पे, लेफ्ट हैंड यहां पे, आप मेरे सामने खड़े हो और ये मैंने पकड़ करके आपको जो है दोनों दिशाओं, मतलब पूरा का पूरा 360 डिग्री एक रोटेशन दे दिया। तो ये क्या क्या मैंने अपनी जगह पे क्या एक घूर्णन पूरा किया? यस, मैंने, चंद्रमा ने अपनी जगह पे एक रोटेशन भी कंप्लीट किया। एट द सेम टाइम यह पृथ्वी के साथ में टाइडली लॉक्ड है। ये ऐसे समझ लीजिए कि जो पृथ्वी है, ये जो पृथ्वी है हमारी, इस पृथ्वी ने इसको टाइडली लॉक कर रखा है। टाइडली लॉक मतलब हमेशा हमें चंद्रमा की जो है एक ही सतह दिखती है, दूसरी सतह हमें दिखती ही नहीं है।
क्यों? रीजन, जैसे मैं आपको यहां से पकड़ लेता हूं, ठीक है ना, आपने मेरा हाथ पकड़ा और हम ऐसे ऐसे घूमना शुरू हो जाते हैं, और इससे क्या होगा, हमेशा मेरा फेस आपके फेस की तरफ होगा, राइट। मैं कभी भी आपको पृष्ठ या फिर बैक, जो आपके पास में एक्सटीरियर से, पृष्ठभूमि से तो नहीं देख पाऊंगा, पीछे से नहीं देख पाऊंगा। रीजन उसका रहेगा हम टाइडली लॉक्ड है। यहां पे चंद्रमा का घूर्णन और परिक्रमण, जितने देर में चंद्रमा अपने अक्ष पे घूमेगा उतने ही देर के अंदर वह पृथ्वी की क्या कर देगा, परिक्रमा भी कर देगा। इसी कारण यहां पे इसको कह सकते हैं कि अगर कोई वस्तु की कक्षीय अवधि उसके घूर्णन अवधि से मेल खा जाती है, चंद्रमा लगभग आपके 27 दिनों में पृथ्वी की परिक्रमा करता है, तो परिक्रमा में कितना टाइम लगता है आपके पास में चंद्रमा को? 27 दिन लगते हैं, 27 दिन लगते हैं। तो 27 दिन की इसकी परिक्रमा है और एक स्पिन में लगने वाला समय भी बराबर है, तो घूर्णन मतलब एक स्पिन में भी इसको जो है 27 दिन का ही समय लगता है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दोनों ही है। तो परिणाम स्वरूप जो है हम पृथ्वी से लगातार एक ही सतह देख पा रहे हैं, पृथ्वी के लगातार हम एक ही सतह जो है चंद्रमा की देख पाते हैं, ठीक है। लिखिए परिणाम स्वरूप, तो ज्वारीय रूप से बंधे होने के कारण चंद्रमा का घूर्णन परिक्रमण अवधि समान होने के कारण परिणाम स्वरूप पृथ्वी से एक ही सतह दृश्य है। तो चंद्रमा की हम आधी सतह ही देख पाते हैं, ये एक साइड ही देख पाते हैं हम चंद्रमा का, दूसरा साइड हमें दिखता ही नहीं, जिसको हम डार्कर साइड कहते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, डार्कर साइड, क्योंकि हमें पृथ्वी से वो दिखेगा ही नहीं। हमें कोई अंतरिक्ष यान यहां पे ले जा करके टांगना पड़ेगा या फिर उसको रोवर या फ्लाईबाय या ऑर्बिटर में डालना पड़ेगा, तो हमें चंद्रमा के इस दूसरे अंश के बारे में पता चलेगा। यस और नो, ये याद रखेंगे। तो चंद्र हमेशा पृथ्वी से क्या है, ज्वारीय रूप से बंधा है, इसकी कक्षीय अवधि जो है घूर्णन अवधि के समक्ष है, 27 दिन होते हैं, एक स्पिन में लगने वाला समय परिक्रमण के लगभग बराबर है। अतएव परिणाम स्वरूप पृथ्वी पर चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है। इतना सा आप लोगों ने लिख लिया, आगे बढ़ूं मैं। इसकी कुछ और विशेषताएं लिखें हम लोग, जैसे पृथ्वी चंद्रमा की कक्षीय धुरी पे एक महत्वपूर्ण जो है स्टेबलाइजर का कार्य करता है। अब आप कहोगे सर ये चंद्रमा का पृथ्वी के ऊपर क्या रोल है? हम कहते हैं ना कि भैया हमारी जो पृथ्वी है वो साढ़े तेईस डिग्री के अक्ष पे झुकी हुई है, हमारे कक्षीय तल से, हमारे इस कक्षीय तल से, कक्षीय तल से साढ़े तेईस डिग्री के ऊपर झुकी हुई है। तो इस कक्षीय तल से साढ़े तेईस डिग्री पे झुकी हुई जो है, अगर ये चंद्रमा ना होता अगर ये चंद्रमा ना होता तो तुम्हें पता है ये पृथ्वी हमारी साढ़े तेईस की बजाय टोटल पिचासी डिग्री के आसपास में झुक जाती। कितनी झुक जाती? 85 डिग्री के आसपास में झुक जाती। तो थैंक गॉड कि यह एक स्टेबलाइजर फोर्स की तरह भौतिकी के अंदर, फिजिक्स के अंदर जो ये स्टेबलाइजर जो है स्थिरक के रूप में कार्य करता है। तो क्या मैं कह सकता हूं चंद्रमा पृथ्वी का कक्षीय धुरी का एक महत्वपूर्ण स्थिरक है। अगर यहां पे पृथ्वी का झुकाव जो है पिचासी डिग्री तक हो जाता, वर्तमान में जो है घूर्णन धुरी जो है हम लोग कहते हैं साढ़े तेईस degree, eight twenty three point five degree के कोण के ऊपर पृथ्वी झुकी हुई अपने अक्ष पे, ठीक है ना। अगर ये चंद्रमा नहीं होता तो यह और झुक जाती है, स्टेबलाइजर फोर्स की तरह, स्थिरक की तरह कहीं ना कहीं जो है पृथ्वी के लिए कार्य करता है। बाकी दो चीजें और हैं कि सर चंद्रमा जो है आपका वह परिक्रमण कब करता है, घूर्णन कब करता है, ये दोनों ही चीजें मैंने बता दी है। चंद्रमा जो है पृथ्वी के चारों तरफ एक गोल नहीं है एग्जैक्टली, अंडाकार मार्ग की कक्षा के अंदर, अंडाकार मार्ग की कक्षा में पृथ्वी के चारों तरफ परिक्रमण करता है और इसको समय कितना लगता है, लगभग 27.3 दिवस या थ्री, तीन जो है दिन इसको लग जाते हैं, twenty three seven point three days जो है इसको लग जाएंगे। इसके अलावा घूर्णन भी तो करता है, ये रोटेट के अलावा रिवॉल्यूशन के अलावा रोटेशन भी करता है, परिक्रमण के अलावा जो परिभ्रमण भी करता है। तो इसके घूर्णन या परिभ्रमण को जिसको कहा जाएगा, यह धुरी के जो है आपके पास चंद्रमा जो है अपनी धुरी पे, अपने एक्सिस पे लगभग साढ़े सत्ताईस दिनों का जो है एक चक्कर पूरा करता है। तो जो ये अपनी ही धुरी के ऊपर 27.3 दिनों के अंदर एक घूर्णन जो है वह पूरे करता है। तो अगर मैं कह रही हूं आपके पास में तुल्यकालिक घूर्णन के कारण भी पृथ्वी से चंद्रमा की हमेशा एक ही भाग दिखाई देता है, क्योंकि परिक्रमण परिभ्रमण दोनों बराबर है। पृथ्वी का ऐसा नहीं है, पृथ्वी जो है अपने अक्ष पे 24 घंटे में घूम जाती है, जबकि, जबकि सूर्य की परिक्रमा परिक्रमण में तो 365 दिन ले रही है। यस और नो? हमारे यहाँ पे चंद्रमा तो भाई साहब जो है साढ़े, साढ़े सत्ताईस दिनों के अंदर घूम भी लेते हैं और पूरी परिक्रमा भी कर लेते हैं। परिक्रमण परिभ्रमण रोटेशन रेवोल्यूशन दोनों ही सेम ड्यूरेशन में होने के कारण टाइडली लॉक्ड है, पृथ्वी से हमेशा एक ही सरफेस हमें देखने को मिलने वाली है। अब यहाँ पे आ, कुछ और चीजें महत्व की हैं, उससे पहले जो है मैं आपका चंद्रमा की कलाओं पे जो है वह ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है हमारा चंद्रमा, और इस प्राकृतिक उपग्रह इस चंद्रमा के ऊपर जो है कई सारी, देखो पृथ्वी के रोटेशन का, पृथ्वी का रोटेट करते करते रिवॉल्व कर रहा है, लगातार क्या कर रहा है आपके पास में, पृथ्वी की परिक्रमाएं कर रहा है। तो कभी हमें जो है पूरा चंद्र दिखाई दे रहा है पूर्णिमा को, कभी जो है चंद्रमा के ऊपर थोड़ा सा हमको क्रिसेंट देखने को मिला, आधा चंद्रमा दिखता है आपके पास में, कई बार चंद्रमा पूरा गायब हो जाता है। तो जब पूरा चंद्रमा दिखता है इसको कहा जाता है आपके पास में पूर्णिमा का समय। जब चंद्रमा गायब होता है आकाश में या अंधकार में होता है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, अमावस्या का समय।
तो लगातार चंद्रमा की कई अलग अलग कलाएं हैं। इन 27 दिनों के समय को जो है हम ब्रेक करते हैं, अलग अलग टाइम पीरियड से जानते हैं। जैसे कि अमावस्या, अमावस्या क्या है? अमावस्या के दिन चंद्रमा जो है वो क्या हो जाता है आपके पास में? चंद्रमा अदृश्य हो जाता है। अगर चंद्रमा आकाश में नहीं दिखाई देता है तो जहां पे जैसे चंद्रमा नहीं दिखाई दे रहा है इसे अदृश्य कह देते हैं। इसको हिंदी में लिखते हैं, अंग्रेजी में लिखते हैं न्यू मून। क्या लिखते हैं? New moon. New moon मतलब इस अवधि के बाद में अब चंद्रमा वापस, नया चंद्रमा जो है वह डेवलप होना शुरू होगा, है ना। आकाश में नया चंद्रमा जैसे पहले थोड़ा दिखा, फिर थोड़ा ज्यादा दिखा, आधा दिखा, फिर लगभग तीन चौथाई दिखा, फिर पूर्णतः दिखेगा। वैक्सिंग क्रिसेंट किसको कहा जाएगा? वैक्सिंग क्रिसेंट मतलब उत्तरी गोलार्ध से देखने पर, मतलब अगर मैं पृथ्वी के, मैं अगर पृथ्वी के इस नदर्न हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध से देखता हूं, जैसे कि भारत उत्तरी गोलार्ध में, यहां से देखने पर यहां पे प्रावस्था दाई और प्रकाश का एक पतला सा अर्धचंद्र दिखाई देता है, है ना। ये देखो अर्धचंद्र, ये इसको वैक्सिंग क्रिसेंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है आपके पास में? ये है वैक्सिंग क्रिसेंट। मतलब यहां पे प्रावस्था है वो दाई ओर देखने को मिलेगी। क्या है आपके पास में? चंद्रमा के दाई ओर, राइट हैंड, है ना, चंद्रमा के राइट हैंड, मतलब चंद्रमा के दाईं ओर यहां पे हमको प्रकाश का पतला अर्धचंद्र, दाईं ओर प्रकाश का पतला अर्धचंद्र दिखाई देता है। इसको हम वैक्सिंग क्रिसेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? वैक्सिंग क्रिसेंट कहते हैं। फिर है फर्स्ट क्वार्टर। क्वार्टर का समय जो होता है आपके पास में, हम लोग क्या कहते हैं, एक क्वार्टर किसको कहा जाता है आपके पास में? चंद्र जब अर्धवृत्त, है ना, लगभग आपके पास में ये 27 दिन का टाइम पीरियड है, उसमें से एक चौथाई भाग चला जाए, है ना, ये एक चौथाई भाग यहाँ पे जो है जा चुका है। लगभग मैं 28 दिन मान लूं, 27 की जगह 28 दिन मान लूं, है ना, तो चार सप्ताह में से एक सप्ताह जो है यहाँ पे ये कंप्लीट कर देगा ना, तो इसको मैं कह देता हूं एक क्वार्टर। चंद्रमा अर्धवृत्त के रूप में दिखाई देता है। चंद्रमा यहाँ पे फर्स्ट क्वार्टर में कैसा दिखाई देगा आपको? चंद्रमा यहां अर्ध वृत्त के रूप में दिखाई देता है, चंद्रमा अर्धवृत्त के रूप में। फिर आता है आपका, इसके आगे है गिबन्स, है ना। वैक्सिंग गिबन्स क्या हो गया भैया? वैक्सिंग गिबन्स जो है, या वैक्सिंग गिब्स जिसको कहा जाता है, इस वैक्सिंग गिब्स की अवस्था के अंदर अर्ध चंद्रमा और पूर्ण चंद्रमा के बीच का है, मतलब चंद्रमा के बढ़ते आकार का संकेत है आपके पास में, ठीक है ना। यहां पे चंद्रमा का बढ़ता आकार, ये वाला, ये है वैक्सिंग, मतलब पूर्ण चंद्र भी नहीं है, अर्ध चंद्र भी नहीं है, लगभग बीच की अवस्थिति है। चंद्रमा के बढ़ते आकार का संकेत है, इसको वैक्सिंग गिब्स कहा जाता है। अब इसके आगे की और कुछ परिस्थितियां होगी जिनको हम लोग यहां पे क्या लिखेंगे, पूर्णिमा। जैसे पूर्णिमा क्या होगा, अब इस पूर्णिमा वाले दिन चंद्र पूर्णतः प्रकाशित और दृश्यमान होगा। चंद्रमा पूर्णतः प्रकाशित व दृश्यमान होगा। अब जब चंद्रमा पूर्णतः प्रकाशित है, दृश्यमान है, उसको हम लोग क्या कह देते हैं, कहीं न कहीं हमने देखो यहां पे अमावस्या को क्या लिखा था, ये न्यू मून है, तो इसको क्या लिखेंगे, जब चंद्रमा पूरा दिख रहा है तो इसको फुल मून लिखेंगे। क्या लिखेंगे, फुल मून लिखा जाएगा। ये पूर्णिमा होता है दोस्तों आपके पास में। अब अब हमारा जो यहाँ पे वैक्सिंग गिब्स दिखा था, अब यहाँ पे वैनिंग गिब्स दिखेगा। वैनिंग मतलब छटता जा रहा है, कटता जा रहा है। चंद्रमा जो पूर्ण था उसमें से कुछ भाग जो है इसका अदृश्य होता जा रहा है। ये जो चरण पूर्ण, जो पूर्णिमा है आपके पास में और अर्ध चंद्रमा के बीच में देखने को मिलेगा, चंद्रमा के घटते आकार का संकेत है। चंद्रमा के घटते आकार का संकेत है, वैनिंग गिब्स कहा जाएगा। फिर है थर्ड क्वार्टर। क्वार्टर अगेन वापस ये यहां पे आ गया। जब चंद्रमा हमेशा क्या दिखाई देगा आपके पास में, आधा। यहां पे पूरा गायब, यहां पे आधा देखा, यहां पे पूरा देखा, यहां पे वापस आधा दिखेगा। तो थर्ड क्वार्टर क्या होगा, जैसे मैं इस रूप से अगर इसको मैं मान लूं, जैसे ये, तो इसका एक क्वार्टर ये, दूसरा क्वार्टर ये, तीसरा क्वार्टर ये, चौथा क्वार्टर ये। तो थर्ड क्वार्टर में चंद्रमा कैसा दिखाई दे रहा है भैया हमको, थर्ड में चरण, इस चरण में भी जो है अर्धचंद्र दर्शाता है। फर्स्ट क्वार्टर की तुलना में यहां पे जो है इसके विपरीत आधा दिशा, मतलब हमने कहा था फर्स्ट क्वार्टर में अगर इसका राइट हिस्सा दिखाई दे रहा था तो थर्ड क्वार्टर में इसका लेफ्ट हिस्सा दिखाई देगा। ठीक है, तो लिखो इसको कि यहां भी अर्ध चंद्रमा दिखाई देगा, परंतु अर्ध चंद्रमा जो फर्स्ट क्वार्टर में दिखाई दिया था उसके ठीक विपरीत आधे हिस्से पे दिखाई देगा। ठीक है ना, तो यहां पे राइट था तो यहां पे लेफ्ट है ना। तो चंद्रमा का जो यहां पे दाया था, यहां पे बायां हिस्सा प्रकाशमय होगा, है ना, तो जो कि ठीक विपरीत होगा, ठीक विपरीत होगा फर्स्ट क्वार्टर के। तो जो फर्स्ट क्वार्टर के अंदर यहां पे देखने को मिला था राइट, और यहां पे है आपका लेफ्ट हिस्सा जो है प्रकाशमय होगा। अब तीसरा है आपका घटता अर्धचंद्राकार, जिसको हम लोग वेनिंग क्रिसेंट कहेंगे। इस बार क्या होगा आपके पास में, इस प्रावस्था में जो है चंद्रमा का पहले जो है दाया मतलब राइट वाला जो हिस्सा जो है वो क्रिसेंट मतलब अर्धचंद्राकार स्वरूप में प्रदर्शित होता है। इस बार बायां हिस्सा है आपके पास में, मतलब इस बार आपका बायां हिस्सा जो है वह अर्धचंद्राकार रूप में होगा कि किस रूप में होगा? यस, अर्धचंद्राकार स्वरूप में, अर्धचंद्र स्वरूप में क्रिसेंट शेप में दिखाई देगा। ये है क्रिसेंट शेप, ठीक है, इसको क्रिसेंट शेप कहते हैं, ये वाला, ये वाला, ठीक है। ये समझ में आया सभी को? सभी ने लिखा? चंद्रमा की कलाएं अच्छे से समझ में आई आपको? जब पूर्णतः चंद्रमा जो है न दिखाई दे अमावस्या, जब पूर्ण दिखाई दे उसको क्या कहा है हमने? पूर्णिमा कहा है। चारों क्वार्टर को समझा और 27.3 दिवस के आसपास का जो है इसकी समय की जो रूपरेखा है उसको भी हमने यहाँ पे जानकारी के अंदर लिया। कितना समय लग रहा था दोस्तों हमको? 27.3 दिवस रोटेशन रेवोल्यूशन दोनों के अंदर ही हमको नजर आ रहा था। अब यहां पे जो है हमें एक और जानकारी लेनी चाहिए ग्रहण के बारे में। एक्लिप्स क्या होता है? देखिए हमारे सौरमंडल में एक्लिप्स या ग्रहण बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि जब कोई ग्रह चंद्रमा या सूर्य के प्रकाश के मार्ग के बीच में आ जाता है तब यह होता है। जैसे हमारे पूरे सौरमंडल में प्रकाश का, उष्मा का एकमात्र साधन जो है वो सूर्य है। कौन है? सूर्य, जहां से प्रकाश आता है। पृथ्वी प्रकाशमय है सूर्य के कारण, चंद्रमा भी प्रकाशमय है सूर्य के कारण। चंद्रमा से आप कहेंगे चंद्रमा से तो मूनलाइट आती है, चांदनी आती है, तो क्या चंद्रमा की स्वयं का कोई प्रकाश नहीं है? चंद्रमा का कोई स्वयं का प्रकाश नहीं है। वो जो चांदनी है वो सूर्य की ही रोशनी को परावर्तित किया गया, रिफ्लेक्ट बैक किया गया, इसलिए चंद्रमा जो है चमकता प्रतीत होता है रात को, ठीक है ना। अब यहां पे याद रखना है कि जो सूर्य से आने वाली रोशनी के आड़े अगर पृथ्वी आ गया, पहली बात तो तीनों एक सीधी रेखा में देखेंगे, सूर्य, पृथ्वी, चंद्र एक सीधी रेखा में आ गए और पूरा का पूरा जो सनलाइट जो है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पे गिर रहा है और पृथ्वी की छाया जो है वो कहीं न कहीं चंद्रमा पे गिर रही है। इस कारण चंद्रमा अंतरिक्ष में, आकाश में नहीं देखने को मिलता है और इसको चंद्र ग्रहण कहा जाता है उस वक्त, ठीक है ना, जब पृथ्वी की छाया चंद्रमा पे गिरे। इसके ठीक विपरीत दूसरा भी हो सकता है सूर्य ग्रहण। इस सूर्य ग्रहण में क्या होगा भैया आपके पास में? सूर्य ग्रहण के समय जो है यहां पे आपको देखने को मिलेगा कि पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य तीनों हैं और यहां पे सूर्य से आने वाले प्रकाश के बीच में चंद्रमा अवरोध पैदा कर देता है। तो हमें पृथ्वी से यह नजर आता है कि सूर्य के ऊपर कोई एक काला स्पॉट, एक काला धब्बा या चंद्रमा की परछाई सी नजर आ रही है, जबकि सूर्य के प्रकाश के बीच में यह अवरोध के रूप में चंद्रमा बीच में आ चुका होता है। सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण बेहद ही महत्वपूर्ण घटनाएं हैं। चंद्र ग्रहण को तो और महत्वपूर्ण तरीके से आपको जानना चाहिए क्योंकि पृथ्वी के कंटेक्स्ट में जानकारी है कि यह घटना कब होगी, जब पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा कहीं न कहीं जो है एक सीधी लाइन के अंतर्गत हो, है ना। यह घटना तब होगा जब पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा के एक सीधी रेखा से गुजरते हो। लिखेंगे।
पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य। तो पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य जो है ये तीनों ही जो है एक रेखा में हो, एक सीधी रेखा में हो, सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा। और यहां पे बताना है कि पृथ्वी चंद्रमा की सतह पर जो है छाया डालती है। क्या डालती है? पृथ्वी जो है चंद्रमा की छाया छाया डालती और इस परिस्थिति को कहीं के जो ऑब्वियसली जो है इसकी दृश्यता कम कर देगी। और जैसे ही हमारे चंद्रमा की दृश्यता को, चंद्रमा की दृश्यता, दृश्यता मतलब विजिबिलिटी, देख पाने की क्षमता, दृश्यता को कम कर देती है। और इसी घटना को हम चंद्र ग्रहण कहते हैं, है ना, कि भाई हमारा चंद्रमा जो है वो दिखाई नहीं दे रहा है, चंद्र ग्रहण हो चुका है। ये डायग्राम है, बना सकते हैं वीडियो को पॉज करके, है ना। सूर्य बनाएंगे, सूर्य से बेसिकली पृथ्वी बीच में होगी आपकी, सूर्य और पृथ्वी की छाया क्षेत्र में जो है आप मून बनाएंगे और यहाँ पे आप लिखेंगे कि भैया ये मून के ऑर्बिट जो है, मून इसकी परिक्रमा तो कर रहा है, पर जब ये छाया क्षेत्र में चला जाएगा, जब छाया पृथ्वी की जो चंद्रमा की सतह पर होगी तो इसकी दृश्यता कम होगी और इसी दृश्यता की कमी को ही हम लोग क्या कह देंगे आपके पास में, चंद्र ग्रहण की घटना कह देंगे। अब अलग अलग यहाँ पे जो है संरेखण के अंतर्गत के सर पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा जो है कहीं न कहीं संरेखित होती है, एक लाइन के अंतर्गत तो होते ही हैं, पर चंद्र ग्रहण जो है सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा के समय में जो संरेखित होने की घटना ये तीन प्रकार से हो सकती है। एक है पूर्ण चंद्र ग्रहण, कि पूरी तरीके से जो है चंद्रमा जो है आपके पास में क्या हो चुका है, पृथ्वी की छाया से कंप्लीटली कवर हो चुका है। दूसरा हो सकता है आंशिक के सर एक भाग जो है वो उस पृथ्वी की कारण जो है अंधकार युक्त हो चुका है, अदृश्य हो चुका है। जबकि तीसरा होगा आपके पास में उपछाया या पेनिम्ब्रल चंद्र ग्रहण। ये तीनों चंद्र ग्रहण कहीं न कहीं आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसमें सबसे पहला हम पढ़ते हैं पूर्ण चंद्र ग्रहण। पूर्ण चंद्र ग्रहण मतलब चंद्र ग्रहण के समय पृथ्वी की छाया पूर्णतः चंद्रमा की सतह पर पड़ती है। यहां पे चंद्र पृथ्वी के अंधेरे छाया क्षेत्र में होता है। तो यहां पे पूर्ण चंद्र पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा, उसके अंतर्गत आप ये लिख सकते हैं कि पृथ्वी की पृथ्वी की छाया जो है पूर्णतः चंद्रमा को अदृश्य कर दे या ढक ले। अब जब ऐसा हो जाता है, है ना, इस परिस्थिति के अंदर भी जो है आपको कहीं ना कहीं चंद्रमा जो है वह थोड़ा बहुत भी रेडिश देखने को मिलेगा। क्यों रेडिश देखने को मिलेगा? क्योंकि पृथ्वी के आसपास से सिरे से जो है आपको थोड़ी बहुत जो लाइट है वो रिफ्लेक्ट होती हुई नजर आएगी और वह लाइट जो है जनरली ब्लू होती, वह लाइट ब्लू लाइट जो रिफ्लेक्ट होती है उसमें से लास्ट में चंद्रमा तक जो लाइट पहुंचती है वो होती है लाल रोशनी। इस कारण चंद्रमा के ऊपर जो यहाँ पे छाया पड़ती है, जो प्रकाश पड़ता है वो लाल सा होता है और इस कारण पूर्ण चंद्र ग्रहण के अंदर टोटल ल्यूनार एक्लिप्स में जो है चंद्रमा लाल सा नजर आता है। कैसा नजर आता है दोस्तों? लाल चंद्रमा नजर आता है। फिर है आंशिक चंद्र ग्रहण। आंशिक चंद्र ग्रहण में क्या होगा भैया आपके पास में कि चंद्रमा कर तो क्या रहा है, चंद्रमा एक निश्चित कक्षा में पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है। अब चंद्रमा यहां पे नहीं होकर के यहां पे है, इसके कारण क्या हुआ कि चंद्रमा जो है उसका केवल एक हिस्सा ही पृथ्वी की छाया क्षेत्र में, तो इसमें लिखेंगे चंद्रमा का केवल एक हिस्सा ही पृथ्वी के छाया क्षेत्र शेडो जोन में, मतलब पृथ्वी की छाया एक एरिया पे पड़ रही है, दूसरे एरिया पे नहीं पड़ रही है। इससे चंद्रमा की सतह पर बाइट का आभास होता है। जैसे एक चंद्रमा की सतह पे बाइट, बाइट मतलब होता है जैसे अपन ने एप्पल में देखा ना, एप्पल के लोगों में एक बाइट सी काट रखी होती है, मतलब उसका एक हिस्सा जो है वो कहीं ना कहीं जो है वह अंधकार युक्त, बाकी का जो प्रकाश युक्त होगा आपके पास में। तो आपके सामने पृथ्वी की छाया जो है, चंद्रमा की छाया जो है पृथ्वी के सामने वाले हिस्से पर काली दिखाई देगी। और नासा के अनुसार जो बाइट देखते समय इस बात पर निर्भर करता है कि पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा किस आसान पे है ना, जैसे आपके ऑर्बिट में कहाँ है चंद्रमा, यहाँ पे है, यहाँ पे है, कौन से हिस्से पे आपको बाइट देखने को मिलेगी, कौन सा हिस्सा जो है पृथ्वी के छाया क्षेत्र में होगा, इत्यादि इत्यादि। तीसरा है आपका एक और जिसको हम लोग कहते हैं उपछाया या पेनुम्ब्रल चंद्र ग्रहण। चंद्रमा जो है आपके पास में वह पृथ्वी की उपछाया से होकर के गुजरता है। उपछाया का क्या मतलब हो गया भैया आपके पास में, जनरली आपको देखने को मिलेगा कि सूर्य से आने वाली ये जो यहां से जो ऊर्जा है, जो प्रकाश है, वह दोनों ये इस तरीके से ऊपर से आने वाली प्रकाश की किरणें पूरी पृथ्वी को कवर करती। इधर से आने वाली भी जो है कहीं न कहीं सदर्न पॉइंट से आने वाले भी जो है प्रकाश जो है पृथ्वी के दोनों ध्रुवों को प्रकाशमय करता है। पर अब याद ये रखना है यहाँ पे कि उच्चतम, उत्तरतम और दक्षिणतम जो है रेखाएं कहीं न कहीं प्रकाश में रेखाएं जिस आ, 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 कहीं न कहीं छाया का निर्माण करती है उसे उम्रा कहते हैं। उसके क्या कहते हैं? उम्रा कहते हैं। और इसके अलावा आपके पास में जो ये बीच वाली लाइन्स है, कौन सी ये बीच वाली लाइन्स, ये नीचे चली गई यहां तक और ये बीच वाली लाइन जो है ये ऊपर चली गई यहां तक। तो उम्रा, उम्रा के ऊपर और नीचे जो है पेनुम्ब्रा देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग कहते हैं ये छाया है और ये है आपकी उपछाया। इसको क्या कहा जाएगा आपके पास में? उपछाया। तो ये जो उपछाया है, पेनुम्ब्रा है, मतलब चंद्रमा जो है इस बार उम्रा में नहीं है अपितु पेनुम्ब्रा में, मतलब पृथ्वी की छाया नहीं गिरी है, पृथ्वी की उपछाया गिरी है। ये दो ग्रहणों, ग्रहों, ग्रहणों की तुलना में, जैसे अभी हमने कहा था कि पूर्ण हो या फिर अल्प हो, आंशिक हो, है ना, उनसे कहीं ना कहीं जो है ये तुलनात्मक रूप से कम होता है। बहुत ही कम ऐसे जो ओकेजन देखने को मिलते हैं जब हमको उपछाया चंद्र ग्रहण या पेनुम्ब्रल चंद्र ग्रहण यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। इसके उपरांत जो है कई सारे और महत्वपूर्ण जो है, जैसे ब्लड मून क्या होता है, ब्लड मून भी क्या होगा, चंद्र ग्रहण के समय ही देखने को मिलेगा कि पूर्ण चंद्र ग्रहण जब है ये सूर्य से आने वाली रोशनी पृथ्वी पे गिरती है, पृथ्वी की छाया उम्रा के अंतर्गत जो है चंद्रमा लोकेटेड है। जब चंद्र ग्रहण पूर्ण होता है उस समय पृथ्वी जो है वो सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है, पृथ्वी जो है सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ चुकी है। इस वक्त जो छाया इस पे पड़ती है वो सूर्य के प्रकाश जो है सीधा चंद्रमा पे नहीं पहुंचता है। तो कैसे पहुंचता है कि पृथ्वी के किनारों पे ब्लू लाइट देखने को मिलती है, पृथ्वी के किनारों के आसपास में यह स्कैटर्ड हो जाती है, अपवर्तित हो जाती। और ये, ये अपवर्तित प्रकाश है, ये जो स्कैटर्ड लाइट है यह आगे ट्रेवल करती है चंद्रमा तक, और चंद्रमा तक जाते जाते ये वायुमंडल की जो नीली रोशनी है वो फिल्टर हो जाती है, अपवर्तित हो जाती है और एक लाल चमक में परिवर्तित हो जाती है। और उस लाल चमक के कारण ही चंद्रा, जो चंद्रमा है वो पूरी लाल रोशनी से सराबोर हो जाता है, ये रक्त के समान कहीं न कहीं जो लाल दिखाई देता है, इसको ब्लड मून कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है आपके पास में? ब्लड मून कहा जाता है। तो चंद्रमा कई बार आपको कैसा दिखाई देता है आपके पास में? लाल नजर आता है। इसके पीछे रीजन क्या हो जाएगा? इसके पीछे रीजन हो जाएगा कि वायुमंडल की नीली रोशनी फिल्टर होकर के चंद्रमा तक पहुंचते पहुंचते लाल चमक का निर्माण करती है, और वही लाल चमक रक्त के समान लाल या ब्लड कहीं ना कहीं जो एक ब्लडी रेड कलर यहां पे देती है, इसको ब्लड मून कहा जा सकता है दोस्तों आपके पास में। ब्लड मून देखा है तुम लोगों ने कभी? ब्लड मून बेहद ही महत्वपूर्ण, ये देखो, ये देखो, ये ब्लड मून आपको देखने को मिलेगा। अभी रिसेंटली एग्जाम्पल भी था। और यहाँ पे जो वायुमंडलीय स्थितियां होती है चंद्रमा की, वो उस प्रकाश को इतना फिल्टर कर देती है, अपवर्तित कर देती है कि हमारे यहां से तो ब्लू लाइट गई थी, जबकि वहां तक पहुंचते पहुंचते वो मात्र लाल, नीला प्रका, लाल प्रकाश जो है वो बचता है। तो लाल प्रकाश जहां पे उपस्थित हो जाता है और यहाँ पे पूर्णिमा में से एक जो है आपके पास में ब्लड मून भी कहा जा सकता है। तो पतझड़ के समय जो है पत्तियां यहाँ पे लाल हो जाती हैं, तो यह भी ब्लड मून का ही एक जो है इंगन देखने को मिलता है। एक और चीज जो है आपको पता होनी चाहिए मित्रों, वह है सुपर मून। अब सुपर मून क्या होगा? पृथ्वी जो है कहीं न कहीं आ, आ, उसकी परिक्रमा कर रहा है चंद्रमा। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा जो कर रहा है आपके पास में, जैसे यह मैं मान लेता हूं अर्थ, यह है आपकी पृथ्वी। चंद्रमा जो परिक्रमा कर रहा है वह इस तरीके से करता है। वह कभी पृथ्वी के नजदीक है तो कभी पृथ्वी से काफी दूर है, और जो भी चीज नजदीक है वो छोटी नजर आती है। जैसे जैसे मैं अपना हाथ कैमरे के नजदीक लेकर आ रहा हूं, हाथ बड़ा नजर आ रहा है, राइट? सेम वे में जैसे मैं दूर जा रहा हूं, अब मेरा चल क्षेत्र है, फोटो है, वो आपको छोटा देखने को मिलेगा वीडियो में, स्क्रीन में। जैसे जैसे नजदीक आता जा रहा हूं, बड़ा देखने को मिल रहा है। ठीक वैसे ही चंद्रमा जो है वो पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है, और पृथ्वी की परिक्रमा करते वक्त जब भी आपके पास में दो स्टेजेस में होता है, एक स्टेज होता है दूर की जिसको कहा जाता है एपोजी। क्या कहा जाता है? एपोजी। और एक स्टेज होता है जब चंद्रमा पेरिजी मतलब नजदीक में होता है। उपसौर अवस्था, अपसौर अवस्था। और उपसौर और अपसौर अवस्था के अंदर चंद्रमा जो है उसका साइज भी बड़ा होता है। जब नजदीक होगा तो पेरिजी अवस्था में सुपर मून देखने को मिले। चंद्रमा जो है वह चौदह परसेंट ज्यादा बड़ा होगा। कितने परसेंट? ऑलमोस्ट 14% जो है वह ज्यादा बड़ा दिखाई देगा आपके पास में, 30% ज्यादा चमकदार नजर होगा। तो ज्यादा बड़ा है साइज में, ज्यादा चमकदार है साइज में, सुपर मून की घटना हमको देखने को मिलेगी। यहां पे चंद्रमा जो है सामान्य से अधिक निकट होता है पृथ्वी के। क्या लिखेंगे आपके पास में? पेरिजियन पूर्णिमा क्या कहा जाएगी आपके पास में? चंद्रमा सामान्य से अधिक निकट है, अधिक बड़ा है और अधिक चमकदार है। इसी परिस्थिति को हम लोग क्या कहेंगे? जो है पेरिजियन पूर्णिमा कहेंगे। और इस पेरिजियन पूर्णिमा को ही हम सुपर मून कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? सुपर मून कहते हैं। हमने एक कहावत सुनी कि once in a blue moon, कहावत सुनी है कि नहीं सुनी है? Once in a blue moon. Blue moon मतलब बहुत ही रेयर, बहुत ही दुर्लभ घटना का प्रतीक है आपके पास में।
बहुत ही दुर्लभ, ये एक मुहावरे के रूप में भी है कि भैया आप मूवी देखने जाते हो, भाई मैं यूपीएससी एस्पिरेंट हूं, once in a blue moon, कोई छह महीने बारह महीने में एक बार कोई दोस्त के साथ में जाके कोई लेजेंडरी मूवी देख के आ गए तो ठीक है, अदरवाइज तो मेरे को शौक नहीं है, ठीक है। तो once in a blue moon, इसी तरीके से जो ये ब्लू मून जो शब्द यूज हुआ है आपके पास में, यह भी आपको पता होना चाहिए। एक दुर्लभ घटना है आपके पास में, ब्लू मून जो है नीला नहीं होता, ऐसा नहीं कह सकते कि चंद्रमा जो है कभी लाल कभी नीला नजर आता है, नो, ब्लडी मून एक अलग बात है, ब्लू मून में कभी भी चंद्रमा नीला नहीं आता है। यहां पे एक उपयोग एक अवधि के लिए अतिरिक्त पूर्णिमा को इंगित करता है। <coughs> जैसे हमारे यहां पे हम कहते हैं कि भैया महीने में दिन कितने हैं, महीने में दिन है भैया तीस, और चंद्रमा जो है लगभग सत्ताईस पॉइंट तीन घंटे के अंदर जो है एक चक्र पूरा कर देता है, एक परिक्रमा भी पूरी कर देता है। इस हिसाब से देखा जाए तो एक पूर्णिमा जो है इस टाइम पीरियड में आ जानी चाहिए, ठीक है ना। पर साल भर में अगर मैं कैलकुलेट करूं इस हिसाब से लगभग मेरे पास में हर तीस में से मैं अगर सत्ताईस पॉइंट तीन को अगर मैं माइनस करता हूं, मेरे पास में दो point seven days extra add on होते हैं, यस और नो, दो पॉइंट सात। और इन दो पॉइंट सात को मैं बारह महीने के लिए जोड़ूं, हर महीने ये ये बच रहा है कि नहीं बच रहा टाइम मेरे पास में, हर बारह महीने, इसको बारह महीने से अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो लगभग कितना चौबीस के करीब आ गया। तो हर डेढ़ से ढाई साल के बीच में मेरे पास में एक पूर्णिमा एक्स्ट्रा होगी कि नहीं होगी? यस, जनरली हर एक महीने में एक पूर्णिमा आनी चाहिए, पर हमारा महीना तीस दिन का होता है, चंद्रमा का आपके पास में परिक्रमण परिभ्रमण का सत्ताईस पॉइंट तीन दिन होता है, हिसाब से मेरे पास में जो है ढाई दिन जो है हर महीने का एक शेष अवधि रहती है। अगर मैं बारह महीने से मल्टीप्लाई कर दूं इसको तो मेरे पास में हर डेढ़ डेढ़ साल से ढाई साल के बीच में एक अवसर ऐसा मिलेगा मेरे को <clears throat> जब पूर्णिमा महीने में एक नहीं और दो आएगी। जब आपके पास में अतिरिक्त पूर्णिमा होगी, जिस महीने में आपके पास में अतिरिक्त पूर्णिमा होती है, यानी एक निर्धारित अवधि में जो चार पूर्णिमाएं होती हैं, एक दुर्लभ घटना है जो हर ढाई वर्ष में नजदीक निर्मित होती हैं हमारी पृथ्वी पे, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्लू मून कहा जाएगा। उन्नीस सौ चालीस के दशक से जो है ये शब्द जो है दो पूर्ण चंद्रमाओं का एक कैलेंडर माह में आ जाना, इसको क्या कहा जाएगा, ब्लू मून क्या है, दो पूर्ण चंद्रमा का एक कैलेंडर माह में आ जाना, और इसी को ही हम लोग क्या का नाम दे दे रहे हैं, ब्लू मून के नाम से इंगित कर रहे हैं, ठीक है ना। इसी तरह हार्वेस्ट मून हो सकता है आपके पास में। चंद्रमा ऑब्वियसली बहुत ही महत्वपूर्ण है और कई सारी चीजें जो है जो हम पृथ्वी वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो उस वक्त भी आएगा, इसके घूर्णन से रिलेटेड, इससे रिलेटेड कई सारी और घटनाएं हैं, है ना, इसके पोल्स के रिलेटेड, वायुमंडल के रिलेटेड। अब हम चंद्र ग्रहण के अपितु जो है सूर्य ग्रहण की तरफ भी जो है आपका ध्यान आकर्षित करते हैं और आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं क्लास के अगले पायदान की तरफ, जहां पे हम लोग हमारे पृथ्वी के आगे, है ना, पृथ्वी के आगे हम बढ़ने की कोशिश करेंगे, जहां पे हम बात करेंगे मंगल ग्रह की। देखिए मंगल ग्रह बेहद ही महत्वपूर्ण है दोस्तों आपके पास में। हम लोग इसको लाल ग्रह की संज्ञा भी देते हैं, यस और नो, क्या कहते हैं हम लोग इसको? लाल ग्रह, लाल ग्रह, रेड प्लेनेट की संज्ञा भी जो है इसको दी जाती है। देखिए लाल ग्रह इसको कहा जाता है, उसके पीछे कहीं न कहीं एक महत्वपूर्ण रीजन जो है वह आपको पता होना चाहिए दोस्तों। रेड प्लैनेट, हमारा वाला कौन सा था? ब्लू प्लैनेट, और मंगल को क्या कह रहे हैं? लाल ग्रह कहा जाता है। क्योंकि जो पृथ्वी से हम लोग इसको देख पाते हैं, सबसे पहली चीज तो आसानी से बेसिकली जो है हम एक नॉर्मल टेलीस्कोप के माध्यम से भी इसको देख सकते हैं। और यहाँ पे पृथ्वी के आकार में लगभग आधा है। अगर आप देखेंगे ये हमारी पृथ्वी है और ये हमारा लाल ग्रह मंगल है, ये लगभग इसका आधा है, है ना। तो आकार में पृथ्वी का आधा, ठीक है। अच्छा, ये शेप है आपके पास में, याद रखने की कोशिश करनी है कि मंगल जो है आपके पास में कई सारी विशेषताएं लिए हुए हैं और कई सारे वैज्ञानिक इसको स्टडी करने की कोशिश भी करते हैं। और टोटल जो मंगल की सतह है वो पृथ्वी की सतह के जैसे नहीं है, कोई वहां पे जल वगैरह की बात करें आपके पास में तरल अवस्था में नहीं, गोल्डीलॉक जोन के बाहर जो ठहरा, और यह एक पूर्णतः रेगिस्तान है। क्या है दोस्तों आपके पास में? यह एक तरह का रेगिस्तान है, ठीक है ना। आपके पास टोटल डेजर्ट सरफेस देखने को मिलेगी, एक ठंडा कोल्ड डेजर्ट जिसको कह सकते हैं, ठंडा कोल्ड डेजर्ट है आपके पास में, है ना, ठंडा रेगिस्तान है दोस्तों आपके पास में। अच्छा, कोई मुझे बताना चाहेगा कि मंगल जो है वह लाल क्यों दिखाई दे रहा है? अन्य ग्रहों की जो है आपके पास में अलग अलग कलर दिखाई दे रहे हैं, ये लाल क्यों दिखाई दे रहा है? यहाँ पे जो पूरा रेगिस्तान है दोस्तों आपके पास में, और आपकी जो मिट्टी है, मृदा जो है, वहां पे आयरन ऑक्साइड बहुत ही ज्यादा है। क्या ज्यादा है आपके पास में? आयरन ऑक्साइड। अच्छा, जो ये आयरन ऑक्साइड जो है आपके पास में, इसकी ज़्यादा होने के कारण जो है मृदा कहीं न कहीं जो है वो कैसी दिखाई देती है? लाल रंग की दिखाई देती है। आयरन ऑक्साइड मतलब जब जंग लग जाता है लोहे में, फेरस में कहीं न कहीं हाइड्रोक्सिल ऑक्साइड जुड़ जाता है, ऑक्सीजन जुड़ जाती है, उसकी बातचीत की जा रही है। सो इस सतह पे कहीं न कहीं हाइड्रो आयरन ऑक्साइड मिलने के कारण या फिर जंग के कारण जो है ये लाल रंग की दिखाई देती है और पूरा का पूरा डेजर्ट, कोल्ड डेजर्ट जैसा है मंगल जो है। अब इसके वातावरण की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो जी हाँ, तो वातावरण पे अगर दोस्तों हम लोग इसके वायुमंडलीय विशेषताओं की अगर बात करें बहुत ही विरल वातावरण है। वातावरण कैसा है दोस्तों आपके पास में? वातावरण जो है वह विरल है, मतलब ज़्यादा कोई सघन नहीं, कोई ज़्यादा गैसें वगैरह यहाँ पे वायुमंडलीय दाब परिस्थितियाँ ज़्यादा नहीं है। कुछ गैसें हैं, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, आर्गन है, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, है ना, आर्गन गैस जिसको कहा जाता है, है ना, ये ऐसी गैसेस यहाँ पे देखने को मिलेगी। पृथ्वी के विपरीत जो है इसकी सतह जो है वो काफी निष्क्रिय है। निष्क्रिय का क्या मतलब हुआ आपके पास में कि आ, कोई ज्यादा यहाँ पे जो है सक्रिय ज्वालामुखी जो है अब नहीं देखने को मिलते। याद करने की कोशिश करो, हमने आ, एक ग्रह पढ़ा था मंगल, सॉरी वीनस, शुक्र, वहां पे हमने कहा था कि सर हाँ कुछ सक्रिय ज्वालामुखी हैं, मरकरी पे भी देखने को मिले थे, पर यहाँ पे नहीं है। मतलब यहाँ सक्रिय ज्वालामुखी शांत हो चुके हैं, यहाँ की सतह वह निष्क्रिय है। सतह कैसी है आपके पास में? सतह जो है वह निष्क्रिय है, है ना। सारे के सारे जो ज्वालामुखी एक वक्त एक्टिव थे वो आज क्या है? शांत है। वोल्केनिक एक्टिविटीज क्या हो चुकी है आपके पास में? आज डॉर्मेंट है, है ना। आज वह सारे के सारे ज्वालामुखी शांत है। लगभग आपके पास में कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड सबसे ज़्यादा है 96%। कितनी है दोस्तों आपके पास में? 96% CO2 देखने को मिलती है आपके पास में, और 1 पॉइंट बाकी के जो 4% उसमें 2% आपकी नाइट्रोजन है, और आपके पास में लगभग 1.8% के करीब ऑर्गन देखने को मिलेगा। थोड़ी बहुत ऑक्सीजन, मीथेन और जल भी विद्यमान है, है ना। इसके साथ में थोड़ी बहुत ऑक्सीजन है, थोड़ा बहुत जल है और सी एच फोर यानी मीथेन भी है, पर ये बहुत ही कम मात्रा के अंदर है। तो जब ये बहुत ही कम मात्रा में है, क्या यहाँ पे जीवन संभव होगा? जीवन संभव नहीं है। पर ये तो आज की परिस्थितियां हैं। अगर मैं बात करूं कि जल जो है आज तो नहीं है, पर एक वक्त, एक वक्त ऐसा भी रहा होगा कि इसके यहाँ पे जल के प्रमाण भी मिले, कि मंगल की सतह के ऊपर जो है जल के प्रमाण देखने को मिले। और जब जल के प्रमाण मंगल की सतह पे हमें देखने को मिले हैं, पॉसिबल है कि सर आज नहीं तो पहले कहीं न कहीं मंगल पे जीवन रहा होगा। तो मंगल ग्रह पे ये एक परिकल्पना बताई जाती है कि प्राचीन बाढ़ के निशान जो हैं वो स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। वर्तमान में ज़्यादातर बर्फ जो है वो आपके पास में मंगल की सतह के नीचे बर्फ के रूप में पाई जाती है, और कुछ एरिया में थोड़ा तरल और खारे जल के भी संकेत देती है आपके पास में। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि हाँ, यहाँ पे जल के प्रमाण भी हैं। क्या है आपके पास में? जल के प्रमाण भी है, पर जल जो है वह बर्फ के नीचे देखने को मिलेगी और थोड़ा बहुत जो है यहाँ पे खारा तरल, खारा तरल जल भी अवेलेबल हो सकता है मंगल के कुछ हिस्सों के अंदर, है ना। सो कई सारे जो हैं यहाँ पे अन्वेषण किए गए और मंगल के बारे में बेहतरीन जानकारी जो है हमने यहाँ पे लिखने की चेष्टा की। अब हम बात करते हैं मंगल के दिन और रात के बारे में कि जो हमारा मंगल ग्रह है आपके पास में, मंगल का एक दिन मतलब अपने दूरी पे, अपने अक्ष पे एक चक्र पूरा करना, एक रोटेशन, एक घूर्णन पूरा करना, इस शब्द को बेसिकली जैसे हमारे यहाँ पे क्या कहा जाता है, डे कहा जाता है। मंगल के एक दिन को क्या कहा जाता है, मंगल के एक दिन को सोल कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? सोल कहा जाता है। मतलब एक नामकरण है, पृथ्वी की तुलना में जो है अधिक थोड़ा सा लंबा दिन होता है। जैसे हमारे यहाँ पे 24 घंटे का दिन होता है, हमारे यहाँ 24 घंटे का दिन होता है, इनके यहाँ पे जो दिन है वो 24.6 घंटे का होता है। कितने घंटे का होता है दोस्तों? साढ़े चौबीस घंटे से थोड़ा सा ज्यादा होता है। ये तो हो गया एक घूर्णन, यानी पृथ्वी अपने अक्ष पे जैसे पूरा करती है तो एक दिन होता है 24 घंटे, ये भी अपने अक्ष पे जो है पूरा लगभग जो टाइम निकाल रहा है वह मार्च जो है जीरो वन पॉइंट जीरो थ्री लगभग चौबीस पॉइंट छह घंटे के आसपास का समय निकाल पाता है। ये तो हो गया इसका एक मंगल दिवस। अब मंगल सूर्य की परिक्रमा कितने समय में करता है? मंगल जो है सूर्य की परिक्रमा यानी एक वर्ष जो है मंगल का वह छह सौ सत्तासी डेज का होता है। मतलब पृथ्वी के अनुसार अगर मैं दिन काउंट करता हूं, पृथ्वी के अनुसार दिन काउंट करूं तो छह सौ सत्तासी दिनों में जो है, है ना, लगभग यह अपना पूरा का पूरा जो है टाइम पीरियड कंप्लीट करने वाला है। मतलब हमारे यहाँ पे लगभग एक आ, साल यहाँ के दो साल के बराबर आप काउंट कर सकते हैं, ठीक है ना। हमको सूर्य की परिक्रमा में कितना टाइम लग रहा है? एक वर्ष। इसको कितना लग रहा है? दो वर्ष लग रहा है। अच्छा, इसके उपरांत आपको एक और चीज लग पता होनी चाहिए कि मंगल ग्रह से संबंधित सबसे रुचिकर खोजों में से जो है वैज्ञानिक कई सारी चीजें जो है पता कर रहे हैं कि क्या मंगल को, आपने एलन मस्क को सुना होगा, एलन मस्क जो है मंगल को लेकर के काफी ज्यादा क्या है आपके पास में आ, आ, वो आ, उनको कौतूहल रहता है कि क्या मंगल एक वक्त गोल्डीलॉक जोन में रहा होगा, आज गोल्डीलॉक जोन से बाहर है, पर इस मंगल के ऊपर क्या ऐसी जीवनमय परिस्थितियां बनाई जा सकती, कभी जीवन था? कई लोग जो हैं यहाँ पे भविष्य में जीवन की संभावनाएं भी देखते हैं। और यहाँ पे ऑब्वियसली गोज विदाउट सेइंग हमारे <clears throat> मंगल ग्रह को जो है आपके पास में मंगल की भी कई सारी जो है आपके पास में परिक्रमा करते हैं। जैसे पृथ्वी की परिक्रमा कौन कर रहा है? पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे हैं चंद्रमा। वैसे ही मंगल की परिक्रमा भी कुछ चंद्रमा करते हैं कि नहीं करते हैं? बिल्कुल करते हैं सर। सो मंगल ग्रह के अंदर भी जो है आपके पास में दो चंद्रमा देखने को मिलेंगे। ये जैसे मंगल ग्रह है आपका, इस मंगल ग्रह के दो चंद्रमा हैं जो इसकी एक निश्चित पथ पे क्या करते हैं, परिक्रमा कर रहे होते हैं। इनका नाम क्या है? फोबोज और डीमोज। मेरे साथ में बोलो, फोबोज और डेमोज। <clears throat> इनका नाम लिखेंगे दोस्तों।
फोबोस और डेमोस। ये फोबोस और डेमोस जो हैं दोस्तों, यह दो आपके पास में चंद्र मंगल हैं, जो कि मंगल के ही चंद्रमा के रूप में देखने को मिल जाएंगे आपको। ये मंगल की परिक्रमा करते रहते हैं और सूर्य से लगभग ये चौथा ग्रह है हमारा, है ना। जो आंतरिक ग्रहों में जो आपके पास सबसे पहला था बुध, उसके बाद में था शुक्र, उसके बाद पृथ्वी आई, उसके बाद में मंगल आया। और हमारे सौर मंडल में पृथ्वी और बृहस्पति के मध्य है ये मंगल ग्रह। अब ऐतिहासिक झलक ऑब्वियसली मानव सदियों से इस मंगल ग्रह की जानकारी लेने की कोशिश करता है। दूरबीन से भी परिष्कृत दूरबीन हो थोड़ी सी उसकी सहायता से भी दिखाई दिया जाता है आपके पास में। तो सो मंगल हमारी जिज्ञासाएं जो है काफी है, इस कारण हमने परसिवरेंस और क्यूरियोसिटी दो रोवर भी यहां पे भेजे। परसिवरेंस और क्यूरियोसिटी, क्यूरियोसिटी ये दो परसिवरेंस और क्यूरियोसिटी जैसे रोवर्स जो थे वो चंद्रमा की धरती पे जाकर के बेसिकली क्या करते हैं, सतह पे खोज करते हैं, वहां की तस्वीरें और डेटा एकत्रित करके हमें पृथ्वी पे भेजने का कार्य करते हैं। ठीक है, तो यह बेसिक जानकारी हो गई मंगल की। अब हम आते हैं सतही ग्रहों को। देखो बुध हो गया, शुक्र हो गया, पृथ्वी हो गया, मंगल हो गया, ये सतही ग्रह है। इस सतही ग्रह के बाद अब जोवियन प्लेनेट है, गैसीय प्लेनेट है। इसमें सबसे प्रमुख जो है आपका बृहस्पति है। बृहस्पति की अगर बात करूं आपके पास में दोस्तों, तो सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह है आपके पास में। तो अन्य सभी ग्रहों को जो है आपके पास में एकदम बौना बना दे। अगर बृहस्पति के करीब सभी ग्रहों को रख दिया जाए ना, तो छोटी छोटी एक फुटबॉल के सामने क्रिकेट की बॉल लगेगा, ठीक है ना। बृहस्पति इतना आकार में बड़ा है। तो हमारे सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो लिखेंगे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह। क्या ये सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है दोस्तों आपके पास में? और बृहस्पति जो है अन्य सभी ग्रहों की तुलना में दो गुने से भी अधिक व्यास में है आपके पास में। तो जितने भी आपके पास में ग्रह हमारे पास में जो आठ ग्रह देखने की कोशिश की, सभी की तुलना में दो गुने से भी ज्यादा जो है ये विशाल है। तो लगभग जो है दो गुने से भी ज्यादा है, है ना, अन्य ग्रहों की तुलना में। किसी भी ग्रह को उठा लो उसकी टू टाइम से भी ज़्यादा यह विशाल देखने को मिलेगा। इसकी कुछ विशेषता है कि तारे के साथ जो है यह साम्यता रखती हैं, लेकिन यह भी है कि आपके पास में प्रज्वलित होने के लिए महत्वपूर्ण द्रव्यमान प्राप्त नहीं कर पाया। मतलब इसके पास में इतना हाइड्रोजन हीलियम भरा था कि सर अगर इसके पास में थोड़ा सा द्रव्यमान मास और ज्यादा होता ना, हो सकता है <laughs> ये जुपिटर है ना एक तारे की तरह होता, तो एक तारे के समक्ष जो है साम्यता रखता है आपके पास में। क्या रखता है? तारे के समक्ष। मतलब क्या हुआ आपके पास में, भाई के पास में हाइड्रोजन है, हीलियम है, सॉरी भाई के पास में हाइड्रोजन है, हीलियम है और ग्रेविटी है। क्या है? और ग्रेविटी है। अब ये तीनों ही चीजें याद करो, सूर्य को पढ़ा था हमने तब ये सारी चीजें जरूरी थी, हाइड्रोजन, हीलियम और ग्रेविटी, और उसके कारण जो सूर्य में नाभिकीय संलयन अभिक्रिया शुरू हो गई थी। पर इसका मास इतना ज्यादा, द्रव्यमान इतना ज्यादा नहीं है आपके पास में, तो प्रज्वलित होने के लिए जो महत्वपूर्ण द्रव्यमान यह प्राप्त नहीं कर पाया। अदरवाइज यह भी कहीं ना कहीं जो एक तारे की साम्यता तो रखता है, तारे का जैसा एटमॉस्फेयर है ठीक ऐसा ही एटमॉस्फेयर हमारे इसका भी है। तो खगोलीय पिंडों में सबसे अनूठी श्रेणी में जो है हम इस, इस बृहस्पति को शामिल कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं, बृहस्पति को हम सभी लोग गुरु भी लिखते हैं ना, गुरुवार, बृहस्पतिवार, तो ये गुरु के समक्ष भी हैं। जैसे गुरु अपना पूरा जीवन जो है स्वयं मोमबत्ती की तरह जल करके दूसरों के अंधेरे जीवन में ज्ञान व प्रकाश से भर देता है, ठीक उसी तरह ये भी गुरु है आपके पास में। बाकी अन्य, अन्य जितने भी ग्रह है उनके ऊपर कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं आने देता। आप कहेंगे गुरुजी कैसा नकारात्मक प्रभाव? क्या आपने सुना था कि सर क्यू, अ, नेपच्यून, नेपच्यून के आगे, वरुण ग्रह के आगे जो है कुइपर बेल्ट में कई सारे जो है खगोल पिंड है, है ना, एस्टेरॉयड बेल्ट, मार्स, मंगल और बृहस्पति के बीच में यहाँ पे एस्टेरॉयड बेल्ट है, उल्काएं हैं कई सारी, है ना, लाखों की तादाद है और वो तैर रही है, फ्लोट कर रही है। यह पृथ्वी की तरफ या मंगल की तरफ कभी भी जो है पहुँच सकती हैं। इनकी भी ग्रेविटी कम थोड़ी है, इनकी भी ग्रेविटी अच्छी खासी है। पर यहाँ पे जो उपस्थित आपका, यहाँ उपस्थित जो है उल्का पिंड, ये सारे के सारे उल्का पिंड, ठीक है ना, यही नहीं, इसके अलावा नेपच्यून से आगे जो ट्रांस नेपच्यूनियन ऑब्जेक्ट्स हैं, जो ऊर्ट्स क्लाउड्स के अंदर भी ये जो उल्का पिंड वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। अब ये अगर यहाँ पे बृहस्पति नहीं होता ना, तो ये सारे के सारे इन इंटरनल टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स और सूर्य की तरफ जाते आगे। Thanks कि सूर्य जैसे इस बड़े द्रव्यमान से दूर आउटर Solar System में, बाह्य सौर मंडल के अंदर जोवियन प्लैनेट्स में बृहस्पति जड़ा एक विशाल काय कहीं न कहीं जो है एक बड़ा सा प्लैनेट आपके पास में देखने को मिलेगा। जो ये प्लैनेट ना होता यहाँ पे, तो ये सारे के सारे उल्कापिंड जो हैं इसके गुरुत्वाकर्षण के अंदर नहीं आते और वो सीधे पृथ्वी से, मंगल से, वीनस से, मरकरी से और सूर्य से टकराते, तबाही होती। एक एस्टेरॉयड आके टकराया था, पूरा का पूरा पृथ्वी को जो है जीवन विहीन कर दिया था। याद करो, पढ़ते हैं हम लोग, डायनासोर्स को कहीं ना कहीं जो गायब कर दिया था एक छोटे से एस्टेरॉयड ने।
अब सोचने की कोशिश करो, यह गुरु की कहीं न कहीं कितनी महिमा है, बृहस्पति की क्या एक इंपॉर्टेंस है हमारे Solar System में। कोई भी एस्टेरॉइड आ रहा है, वो एस्टेरॉइड जो है गुरुत्वाकर्षण के कारण किसकी तरफ आकर्षित हो जा रहा है, किसकी तरफ आकर्षित हो जा रहा है, ट्रांस नेपच्यूनियन हो, क्यूपर बॉयल से आ रहा हो, ऊर्ट्स क्लाउड से आ रहा हो, वो सारे के सारे जुपिटर की तरफ जो है चले जाते हैं। और जुपिटर पूरा का पूरा किससे बना हुआ है, ये तो तारे के समान है, तारे के समक्ष है कहीं न कहीं, और तारे की साम्यता रखने के कारण जो इसमें हाइड्रोजन है, हीलियम है, तो सोचिए कोई गैस के गुब्बार में कितने ही बड़े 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 एस्टेरॉइड गिर जाए उससे कोई फर्क थोड़ी पड़ रहा है। तो बोले और लाओ, और लाओ, और है कोई आसपास, मेरा द्रव्यमान बढ़ रहा है, मेरा गुरुत्वाकर्षण बढ़ रहा है। और थैंक्स टू जुपिटर के इसी के कारण कोई भी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट, कोई भी खगोलीय, अ, पिंड जो है वो पृथ्वी की तरफ नहीं आ रहा है, ठीक है। इसीलिए ठीक इसी तरह आपको भी अपने जीवन में एक गुरु जरूर रखना चाहिए। अकादमिक जीवन की मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, यह कई सारे ऐसी भ्रांतियां, कई सारे ऐसे डिप्रेशन के मोमेंट्स, नेगेटिव थॉट्स आप तक पहुंचने से पहले ही जो है खुद अपने ज्ञान से, प्रज्ञा से, है ना, विजडम से उसको नष्ट कर देगा। चलो, तो अब पता चला कि सर बृहस्पति ग्रह कितना महत्वपूर्ण है। धन्यवाद देना चाहिए बृहस्पति ग्रह को कि भैया सारे के सारे ऑब्जेक्ट अपनी तरफ खींच लेता है और पृथ्वी पे जीवन संभव हो पाया है, ठीक है। चलो, ये समझ में आया, अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों आपको। विशाल आकार है आपके पास में, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसको हम लोग गैस गाय, गैस जायंट भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों आपके पास में? इसको हम लोग गैस दानव की संज्ञा भी देते हैं, गैस दानव या फिर गैस जायंट लिखते हैं आप लोग। अच्छा, ये पृथ्वी के जैसे यहाँ पे चट्टानी ग्रहों के विपरीत एक तरीके से पूरा गैस का ही बना हुआ है। मुख्य रूप से हाइड्रोजन और हीलियम है यहाँ पे। क्या है आपके पास में, कौन सी गैस, गैस है दोस्तों? हाइड्रोजन है और हीलियम गैस यहाँ पे देखने को मिलेगी। और ठोस सतह का अभाव है। अनुमान है कि हमारे ग्रह के आकार के संभावित ठोस कोर जरूर हो सकता है कि जैसे यह बाहर वाला, ये बृहस्पति देखने को मिल रहा है, बृहस्पति बाहर से तो पूरा का पूरा क्या है, 90% तो पूरा क्या है, गैस है। इसके अंदर हो सकता है कि पृथ्वी के आकार का कोई ठोस कोर जरूर होगा। ऐसी संभावनाएं कहीं न कहीं जो है, अनुमान जो है ऐसे लगाए जाते हैं कि सर इसके इनसाइड्स में क्या होता होगा कि, आ, क्योंकि एक बृहस्पति जो है, एक बृहस्पति जो है, जुपिटर जो है, वो लगभग 12,000 अर्थ के बराबर है। कितनी? 12,000 पृथ्वी का आयतन जो होगा, आयतन जो होगा उसके बराबर जो है एक, एक जुपिटर है, एक बृहस्पति है। एंड ऑब्वियसली ये दिखने में भी थोड़ा मंत्रमुग्ध करने वाला है। क्यों है गुरुजी मंत्रमुग्ध करने वाला? ये ऐसा दिखता है और जब इसको प्रॉपर टेलीस्कोप के माध्यम से देखा जाता है तो इस पे कई सारे ऐसे तूफानी स्ट्रक्चर्स, ऐसे साइक्लोनिक स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं, स्टॉर्म्स देखने को मिलते हैं, मंत्रमुग्ध करने वाले जो है कई चित्रपट देखने को मिलते हैं, जैसे कि ट्रेपेस्ट्री इसको कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? ट्रेपेस्ट्री इसको कहा जाता है। तो ग्रेट रेड स्पॉट क्या है आपके पास में? ग्रेट रेड स्पॉट जो है आपके पास में, यह सदियों से जारी यहाँ का एक विशाल तूफान है, है ना। लिखेंगे।
सदियों से जारी विशाल तूफान है। ये कहाँ है? बृहस्पति के ऊपर देखने को मिलेगा। अब यह भी कहीं ना कहीं शनि की तरह इसके भी कुछ वलय है, पर बृहस्पति के पास में भी कई सारे ऐसे जो है आपको क्या देखने को मिलेंगे? वलय देखने को मिलेंगे। क्या देखने को मिलेंगे दोस्तों? वलय देखने को मिलेंगे। वलय क्या होता है? रिंग्स, है ना, रिंग्स है, और इसके चारों तरफ जो ये रिंग्स है इसमें क्या होगा आपके पास में? डस्ट और गैसेस। क्या है दोस्तों ये? डस्ट और गैसेस है, है ना, गैस है और इसमें धूल के कण होंगे आपके पास में। अब बृहस्पति के वलय जो है वो काफी धुंधले होते हैं, तो जितना हमको यहां से पृथ्वी से देखने के ऊपर शनि ग्रह के जो वलय हैं, जो छल्ले हैं, जितने क्लियर दिखाई देते हैं उतना बृहस्पति के नहीं दिखाई देते। तो बृहस्पति के पास भी वलय हैं, यह याद रखना है कि सर बृहस्पति के पास भी वलय उपस्थित हैं, परंतु अस्पष्ट है। अस्पष्ट का क्या मतलब हुआ सर? आपके पास में यह निरीक्षण जो है इनका बहुत ही चुनौतीपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ये काफी धुंधले दिखाई देंगे आपको। कैसे होंगे आपके? धुंधले होंगे, अनक्लियर होंगे, अस्पष्ट होंगे आपके पास में। दूसरा एक और चीज आपको पता होना चाहिए कि बृहस्पति जो है वह बहुत ही ज्यादा जो है घूर्णन तेज खतर-, खतरनाक तरीके से करता है। हमने क्या कहा, एक बृहस्पति बराबर, हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, एक बृहस्पति बारह हजार पृथ्वियों के बराबर होता है। और बृहस्पति का एक दिन जो है पता है कितना होता है? दस घंटे में। मतलब अपने अक्ष पे बृहस्पति जो है वह लगभग तीव्र घूर्णन करने के कारण, अब इसी तीव्र घूर्णन के कारण ही तो इसके ऊपर ये सारे के सारे बवंडर आते हैं, ये सारे के सारे जो इसको वर्ल्ड विंड कहते हैं, क्या कहते हैं हम लोग? बवंडर। तो ये बवंडर आने के पीछे रीजन क्या है? बृहस्पति का एक दिन जो है वह दस घंटे में समाप्त हो जाता है। कितने में? दस घंटे में यह अपने अक्ष पे घूर्णन कंप्लीट कर लेता है। इस कारण इसमें कई सारे बवंडर देखने को मिलेंगे, बवंडर देखने को मिलेंगे, जिसको हम अंग्रेजी में क्या लिखेंगे? वर्ल्ड विंड। सोचो पृथ्वी के आकार का आयतन का दस हजार गुना ज्यादा है, बारह हजार गुना ज्यादा है, और भाई यह पृथ्वी से भी आधे समय में जो है अपने अक्ष पे जो है कहीं ना कहीं क्या कर दे, पूरा रेवोल्यूशन जो कि आपके पास, सॉरी रोटेशन जो कि घूर्णन है वो पूरा कर दे रहा है। अपने आप में बड़ी बात है। पर सूर्य से लगभग जो है आंतरिक ग्रह चार, फिर एस्टेरॉयड बेल्ट और फिर पांचवें नंबर पे आता है। क्योंकि ये तीव्र घूर्णन करता है तो दिन तो बहुत छोटा है, दिन तो दस घंटे का ही होगा आपके पास में, पर बृहस्पति सूर्य की परिक्रमा करने में जो है अपना अच्छा खासा लंबा समय लेता है, क्योंकि ऑर्बिट काफी लंबी हो गई ना, सूर्य से काफी ज्यादा दूर है। अब वो सूर्य की परिक्रमा करेगा तो ज्यादा बड़े पथ के ऊपर जो है इसका घूर्णन करना होगा। तो परिक्रमा में जो है आपके पास में एक जोवियन वर्ष लेता है, है ना, एक गुरु वर्ष, बृहस्पति वर्ष या जोवियन वर्ष, ये कितने का होता है आपके पास में?
पृथ्वी के अनुसार 11.8 वर्ष है ना, ये बराबर ये सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करता है और इसी को ही कहीं न कहीं जो है जोवियन वर्ष कहा जाता है। तो जोवियन वर्ष कितने, जोवियन वर्ष कितने दिनों का होता है, कितने वर्षों का होता है, तो पृथ्वी के सापेक्ष देखा जाए तो लगभग 12 वर्ष है ना। और इसीलिए देखो कुंडली में भी कभी भी गुरु की जो दशा होती है ना वो बहुत लंबी चलती है। अच्छे टाइम आया आदमी का गुरु के अनुसार तो बहुत लंबा, और अगर किसी का गुरु ऊपर नीचे है, आगे पीछे है, है नीच का है, तो भाई मान के चलो लपेटता जाता है आदमी बहुत लंबा सा। तो गुरु जो है वो आपके पास में काफी ज्यादा समय लेता है, 11.8 वर्ष यहाँ पे लेकर के चल रहा है। अब यहाँ पे हमने मंगल के भी जो हैं छोटे मोटे दो फेबोस और डिमोस, दो चंद्रमा पड़े थे। अब गुरु इतना बड़ा है, आयतन में इतना बड़ा है, हमने कहा बारह हजार पृथ्वी या दस हजार पृथ्वी के आयतन के बराबर है, तो बृहस्पति जो गुरु है क्या इसका गुरुत्वाकर्षण बल भी ज्यादा होगा? बिल्कुल सर, इसका होगा बहुत ही शानदार गुरुत्वाकर्षण। और अपने कोई भी कोई भी ग्रह का ग्रह का गुरुत्वाकर्षण जो है जितना ज्यादा होगा, गुरुत्वाकर्षण जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा चंद्रमा होंगे। तो इसके पास में कितने चंद्रमा हैं टोटो? टोटल पिचानवे, नाइन्टी फाइव चंद्रमा है आपके पास में। और बृहस्पति जो है वह सूर्य और सूर्य से कहीं न कहीं जो देखा जाए तो मंगल और शनि के बीच में है आपके पास में। तो यह फिफ्थ प्लैनेट है। कौन सा है दोस्तों? फिफ्थ प्लैनेट है दोस्तों आपके पास में। एक तरफ मंगल है, <coughs> मंगल है, फिर आपके पास में बृहस्पति है और फिर आपको देखने को मिलेगा शनि ग्रह, ठीक है ना। तो इसकी अवस्थिति में भी यह कहीं न कहीं पांचवा ग्रह है। कहां से आपके पास में? सूर्य से यह पांचवा ग्रह देखने को मिलेगा। और कई सारे आपके पास में इसमें छोटे मोटे 95 क्या है वलय के अलावा, देखो एक तो आपके पास में वलय भी है, वलय के अलावा भी इस इन वलय के आसपास में आपको पिचानवे छोटे मोटे चंद्रमा देखने को मिल रहे हैं, ठीक है ना। अब बृहस्पति का जो अवलोकन भी किया जाता होगा प्राचीन काल से ही, बहुत ही महत्वपूर्ण दूरबीन के माध्यम से देखा भी जा सकता है। पर याद रखना बिना नग्न आ, मतलब आप जो है नग्न आंखों से नहीं देख सकते। यहां पे कोई एक उन्नत दूरबीन भी है तो उससे आप इसको जरूर देख पा रहे होंगे, ठीक है। इसको आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं दोस्तों। यस सो दोस्तों आ, इस अवस्थिति के उपरांत मैं और जरूर बताना चाहूँगा आपको कि यहाँ पे कई सारे अंतरिक्ष यान भी जो हैं हमने भेजे थे। इसके ऊपर आपको नाम पायनियर के बाद में, वायेजर के बाद में पता होगा कि सौरमंडल में इसकी अवस्थिति के अलावा हमको आ, इसके ऊपर कई सारे हमने वो भी भेजे थे। जैसे आप नाम पढ़ेंगे पायनियर, पायनियर जो है आपके पास में जो अंतरिक्ष यान भेजे गए थे पायनियर टेन और इलेवन, और इसके अलावा है वॉयेजर।
वॉयजर। अब वॉयजर भी अलग अलग श्रृंखला थी, वॉयजर प्रथम वॉयजर द्वितीय, दोनों ही कहीं न कहीं जो हैं इन जोवियन प्लैनेट्स को स्टडी करने के लिए, बृहस्पति को स्टडी करने के लिए बेसिकली कई सारे रहस्य जो है इस ग्रह के उद्गार किए थे इन्होंने। अब इसके आगे आता है हमारा शनि ग्रह। कौन सा ग्रह है आपके पास में? सैटर्न। अब देखिए शनि ग्रह के कंटेक्स्ट में अगर मैं दोस्तों बात करूं आपके पास में, बेहद ही रोचक और लगभग अगर मैं कहूं Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter के बाद में ये रहा हमारा सैटर्न। यहाँ पे सैटर्न शनि जो है वह सूर्य से कौन से नंबर पे ग्रह है दोस्तों आपके पास में? छठा ग्रह है। कौन सा है आपके पास में? छठा ग्रह आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और सिक्स प्लेनेट है आपके पास में। हमारे सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। क्या है आपके पास में? हमारे सौर मंडल का लिखो दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। अच्छा, यहाँ पे प्रायः सौर मंडल का इसको जो है, अच्छा जब भी कोई आदमी है आपके पास में या औरत है, बहुत सारे ऑर्नामेंट्स पहन के रखेगा खूबसूरत दिखने के लिए, तो अपन कहते हैं ना कि इस ये कहीं काफी ज्यादा ये ऑर्नामेंट की तरह दिख रहा है, बहुत ही ज्यादा सुसज्जित है, ज्यादा डेकोरेटेड है। वैसे ही हमारा सारे के सारे प्लैनेट्स भी देखो, सारे प्लैनेट्स देखो आपके पास में एकदम बुध शांत, वीनस एकदम गर्म है ना, सबसे हॉटेस्ट प्लेनेट है हमारे, पृथ्वी थोड़ा बहुत ब्लू है ना, मार्स पूरा ठंडा रेगिस्तान, जुपिटर पूरा गैस से भरा हुआ तारे की तरह था, बस थोड़ा आयतन कम रह गया आपके पास में, गैसीय है ना, द्रव्यमान कम रह गया, यूरेनस, नेपच्यून वगैरह ये भी थोड़ा सा अलग है। बट हमारा ये सैटर्न जो है ना, इसके वलय, इसके जो छल्ले हैं वो काफी बेसिकली क्या है, आकर्षक है, काफी बेसिकली क्या है आपके पास में ध्यान आकर्षित करने वाले हैं। तो आश्चर्यजनक वलयों के लिए यह जाना जाता है। यहाँ पे इन वलयों में अनगिनत बर्फ और चट्टानों के टुकड़े पाए जाते हैं और एक जटिल बैंड की संरचना का दर्शन करते हैं। एक, एक तरीके का मिस्टीरियस, एक तरीके का मायावी यह बैंड जो है आपको कहीं इनके दिव्य दृश्य के रूप में जो है निर्मित करता है। तो जब भी हम इसको बाइनो एक तरीके से टेलीस्कोप से देखते हैं तो शनि जो है उसके वलय की सुंदरता और आकर्षण जो है उसका मुकाबला कोई अन्य ग्रह नहीं कर पाता है। तो शनि के चारों तरफ जो छल्ले हैं, ये जो छल्ले हैं इसके चारों तरफ ये जो वलय है, है ना, इसकी सुंदरता और इसके आकर्षण के बराबर किसी और ग्रह के छल्ले नहीं है। इसीलिए इसे सौरमंडल का गहना भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है आपके पास में इसको? सौर मंडल का गहना भी इसको कहा जाता है दोस्तों। ठीक है, अब इसकी संरचना की बात करें, क्या यह भी एक जोवियन प्लेनेट है, गैसीय प्लेनेट है? यस, ये गैसीय जायंट है आपके पास में। तो बृहस्पति से साम्यता इसमें भी दर्शाई जाती है आपके पास में, है ना। तो इसको भी लिख सकते हैं कि सर यह भी क्या है आपके पास में, गैसीय अथवा जोवियन ग्रह है, ठीक है। इस पे भी कहीं न कहीं हाइड्रोजन और हीलियम देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी? हाइड्रोजन और हीलियम मुख्य तत्व होंगे आपके पास में। अब हमने कहा था कि सर यहाँ हाइड्रोजन हीलियम है तो वातावरण घना होगा, तो इस घने वातावरण के कारण जो शनि चारों तरफ से जो है गैसों से ढका होता है, तो इसमें लिखेंगे कि शनि का वातावरण जो है वह क्या होता है? डेंस होता है, घना होता है, गैसों से चारों तरफ से घिरा होता है। तीसरा इसके अंदर आप लिखने की कोशिश करेंगे इसके अंदर कि सर जो इसके अंदर भव्य छल्ले देखने को मिलेंगे शनि के चारों तरफ। देखो ये चारों तरफ ये क्या है? भव्य छल्ले हैं आपके पास में। शनि को विशेषता अगर एक देता है आपके पास में तो टोटल इसके सात वलय है, और ये सात वलय या सात जो छल्ले हैं आपके पास में, रिंग्स है इसके चारों तरफ, ये एक निश्चित अंतराल से एक दूसरे से अलग होती हैं आपके पास में, और अंतरिक्ष में एक मनोहर सा दृश्य उत्पन्न करती हैं, ठीक है ना। बहुत ही ज्यादा आपके पास में शानदार एक तरीके से जो है मनोहर सा दृश्य इसको देती हैं। हमारे पूरे सौर मंडल में जो है ऐसा कोई और अन्य ग्रह नहीं है जिसके पास में इतने वलय हो, इतना ऑर्डरली सिस्टमेटिकली तरीके से हो और इतना खूबसूरत आकर्षक दिखने वाले हो। तो बिना किसी तकनीकी सहायता के मानव नेत्रों से भी बेसिकली जो है इस ग्रह को खोजा जा सकता है। और यह शनि, शनि जो है वो प्राचीन काल से ही लोगों को पता था आपके पास में। अब याद यह रखना है कि शनि का घनत्व बहुत कम है, है ना। हमारे जो जल का घनत्व होता है, पानी का घनत्व होता है, उससे भी कम होता है। तो लिखेंगे शनि का घनत्व जल से भी कम होता है दोस्तों आपके पास में। अब इसके उपरांत हम कहीं न कहीं शनि ग्रह के ही दिन और वर्ष की बात करते हैं। दिन मतलब अपने अक्ष के ऊपर जो है कितने घंटे में ये एक चक्र पूरा करता है भैया। तो दिन शनि पे अगर देखा जाए बहुत ही छोटा होता है। जैसे गुरु लगभग दस दिन था, ये भी दस पॉइंट सात दिन है। कितना है आपके पास में? टेन पॉइंट सेवन आवर्स, है ना। टेन पॉइंट सेवन आवर्स में जो है एक दिन कंप्लीट हो जाता है। वर्ष की बात करते हैं, अगर मैं शनि के वर्ष की बात करूं तो पृथ्वी के लगभग उनतीस वर्षों के बराबर यहां का एक वर्ष होता है। तो पृथ्वी पे जो है आपके पास में टोटल जो उनतीस वर्ष होंगे, उनतीस इयर्स होंगे, उतने में जो है शनि का एक होगा। तो लगभग लेंथ ऑफ द ईयर कितना होता है? दस हजार सात सौ सालों, सात सौ दिनों के अंदर जो है यह सूर्य की एक परिक्रमा, एक वर्ष जो है वो कहीं ना कहीं पूरा करता है। अब इसमें एक और रोचक चीज है कि भैया इसके पास में एक सौ छियालीस चंद्रमा है। कितने हैं आपके पास में? ये शनि, ये इसके वलय, इसके चारों तरफ कहीं ना कहीं ये चंद्रमा देखने को मिलते हैं। तो चंद्रमा कितने हैं आपके पास में? एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस यहाँ पे चंद्रमा देखने को मिलते हैं। और ब्रह्मांड में अवस्थिति के क्रम में जो है सूर्य से छठा है आपके पास में, सिक्स प्लैनेट है, और बृहस्पति और अरुण के बीच में है आपके पास में। अवस्थिति क्या है आपके पास में? ब्रह्मांड से देखा जाए तो सूर्य से तो जो कहीं न कहीं जो है सिक्स्थ प्लेनेट है, एक तरफ आपके पास में जो है बृहस्पति है और फिर आता है आपका शनि, और उसके बाद में जो है आपका कौन सा प्लेनेट होगा जिसको हम लोगों ने यूरेनस कहा या अरुण ग्रह कहते हैं। अरुण लिख दो क्योंकि आप हिंदी मीडियम में हो, इंग्लिश में इसको यूरेनस लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? यूरेनस इसको लिखा जाता है। अब प्राचीन टाइम से ही बेसिकली इसको हम नग्न आंखों से देख पा रहे हैं, खगोलीय पिंड की तरह है आपके पास में। अभी जैसे हमने वॉयेजर लिखा था जो बृहस्पति के लिए था, वो वॉयेजर यहाँ पे भी गया था शनि पे। अभी हमने पायनियर पढ़ा था, पायनियर जो बृहस्पति के लिए था वो कहीं ना कहीं शनि के ऊपर भी गया था। इसके अलावा है कैसिनी। तो कई सारे रोबोटिक मिशन जो हैं यहाँ पे भेजे हैं हमने, जिसमें कि पायनियर, वॉयेजर और कैसिनी, ये इंपॉर्टेंट मिशंस हैं जो इसके धरातल और इस धरातल के अलावा इसकी संरचना के बारे में, इसके वलयों को जानने के लिए एक अमूल्य अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। ये याद रहेगा दोस्तों आपको, बेहद ही आसानी से याद रखने योग्य चीज है और बहुत ही बारीकी से बेसिकली इसका आपको अध्ययन भी करना है। अब शनि के आगे बढ़ो, ये शनि हो गया कंप्लीट, इसकी जानकारी ली हमने, है ना। हमारे सौर मंडल का गहना है भैया, ये क्या ही कहना है इनका। फिर है यूरेनस, जिसको हम लोग लिखते हैं आपके पास में अरुण ग्रह। क्या लिखते हैं दोस्तों आपके पास में? अरुण ग्रह। अरुण ग्रह की बात करें आपके पास में तो अपने निकटतम जो सहयोगी हैं आपके पास में, उनसे कहीं न कहीं ये घिरा हुआ है। तो सौरमंडल में अपनी एक अनूठी विशेषता से युक्त है कि ये नीले रंग का है, विशिष्ट झुकाव के साथ में। पहली बात तो इसका नीला रंग होगा, नीला रंग है। और बाकी के प्लैनेट्स देखोगे दोस्तों, अपने अक्ष पे पृथ्वी जैसे है, ये यूं झुकी हुई है साढ़े तेईस डिग्री पे और उस पे झुकाव कर रही है। इसका अक्ष देखो आपके पास में कहाँ है, जैसे ये है अरुण ग्रह, तो इसका अक्ष ऐसे भी नहीं है, ऐसे भी नहीं है, इसका अक्ष है लगभग ऐसे, क्या है ऐसे। और ये इस अक्ष के ऊपर जो है सूर्य के ठीक विपरीत दिशा के अंदर घूमता है। सूर्य कैसे घूमता है आपके पास में? एंटी क्लॉकवाइज। ये कैसे घूमेगा? क्लॉकवाइज। तो यह क्लॉकवाइज दिशा के अंदर कहीं न कहीं जो है आपके पास में घूमने की कोशिश करने वाला है, है ना। ये अपने अक्ष के चारों तरफ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमता है। तो ये यहां पे देखो, जैसे बॉल कैसे, एक तो है शक्तिमान, शक्तिमान सबने देखा है, सीधे खड़ा होकर के घूम घूम करके जो है आपके पास में प्लेनेट जो है वो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, घूमर जैसे आपने नृत्य देखा होगा। और एक है आपके पास में जैसे कोई प्लेनेट लुढ़क रहा है, लुढ़कते हुए अपनी कक्षा के अंदर सूर्य की परिक्रमा कर रहा है, लुढ़कते हुए लुढ़कते हुए आपको लगेगा जैसे बॉल है, एक बॉल है और ये बॉल लुढ़कते हुए अपने इस निश्चित पथ पे, इस निश्चित पथ के ऊपर अपनी कक्षा में जो है सूर्य की परिक्रमा कर रही है। एक विशिष्ट झुकाव है इस ऐसे ग्रह का, एक रोचक अध्ययन का भी यह विषय बनसा जाता है दोस्तों आपके पास में।
अब इसके अंदर भी कहीं न कहीं ये भी गैसीय प्लेनेट है, बिल्कुल सर, यह भी आपका एक गैसीय ग्रह है। और गैसीय ग्रह होने के साथ ही इसके कोर के अंदर, इसके कोर में भी, यूरेनस के कोर में भी जो है आपके पास में बर्फ देखने को मिलती है। क्या देखने को मिलेगी आपके पास में? बर्फ देखने को मिलती है। इसीलिए इसे आइसी जायंट या बर्फीला हार्ट है ना, आइसी हार्ट जायंट भी इसको कहा जाएगा। ज्ञात गैसें जो हैं आपके पास में जायंटों के विपरीत, जैसे आपने शनि के अंदर कोर में देखा कि गैस है और बृहस्पति के कोर में भी गैस है, पर इसके ठीक विपरीत यूरेनस के अंदर बेसिकली क्या देखने को मिलेगा, यूरेनस को हम गैस जायंट नहीं कहते, यूरेनस को हम लोग कहते हैं बर्फ जायंट। क्या कहते हैं आपके पास में? आइसी जायंट के रूप में, है ना, बर्फीला दानव के रूप में इसको जाना जाता है दोस्तों। इसकी संरचना जो है चट्टानी कोर जरूर है, पर उस चट्टानी कोर के ऊपर जो है जल है, मीथेन है, अमोनिया है। क्या है आपके पास में? जल, मीथेन और अमोनिया, ये तीनों के तीनों ही जो हैं तरल रूप में, लिक्विड रूप में इसके कोर पे पाई जाती हैं, कोर पे पाई जाती हैं। सो ऑब्वियसली कोर जो है वो silicate F E, F E N I मतलब फेरस निकल से बना होगा, मेंटल वाटर अमोनिया और मीथेन से बना हुआ है। ये पूरा का पूरा मेंटल किससे बना हुआ है आपके पास में? ये बीच वाला भाग, ये पूरा पानी, अमोनिया और मीथेन से बना हुआ है, और ये आइस के रूप में, किसके रूप में? आइस के रूप में। अतएव इसको हम क्या कहते हैं कि भैया ये बर्फीला हार्ट है। ज्ञात गैस जो भी है यहाँ पे वो सारे के सारे क्या है आपके पास में? बर्फ के रूप में यहाँ देखने को मिलेगी। और लास्ट में जो है कहीं ना कहीं क्लाउडी गैसी लेयर जो उसके ऊपर देखने को मिलेगी, आउटर एटमॉस्फेयर इसको हम कह सकते हैं इस यूरेनस का। अब इसका आसमान कैसा दिखाई देता है उसकी बात करते हैं। इसका वातावरण जो है वह कहीं न कहीं नीला दिखाई देता है ना। जैसे ये है आपके पास में यूरेनस की अरुण ग्रह की पिक्चर जो हमने कहीं न कहीं सैटेलाइट से और आ, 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 अन्य उपकरणों से ली। तो कैसा दिख रहा है आपके पास में? आप इस ग्रह का वायुमंडल लेके, सबसे पहले ग्रह पे गैसें कौन सी हैं? गुरुजी हाइड्रोजन है और हीलियम है। इसके अलावा अभी हमने क्या पढ़ा था कि गुरुजी मीथेन भी है, C H four methane gas भी यहां पे देखने को मिलती है। अब इन तीनों गैसों का मिश्रण यूरेनस को जो है एक विशिष्ट नीली चमक देता है। कैसी चमक देता है आपके पास में? एक नीली छवि देता है। और ये एक ब्लू कलर भी जो है एक अपने आप में ही एक आकर्षक सा एक ब्लू कलर आता है इसके अंदर के, मीथेन की उपस्थिति के कारण एक आकर्षक नीला रंग मिल जाता है, ठीक है ना। तो मीथेन के कारण इसको एक आकर्षक नीला रंग जो है मिलता है। अच्छा, इसके अलावा हमारी जो एक जेमिनाई, जेमिनाई करके जो वेधशाला है आपके पास में, स्पेस जिसको हम लोग लेबोरेटरी कह सकते हैं, अन्य दूरबीन जो भी हैं ये अवलोकन करती हैं ग्रहों को। और यूरेनस को जब ये अवलोकन करती हैं तो यहाँ पे अतिरिक्त धुंध इसे जो है नेपच्यून की तुलना में हल्का रंग प्रदान करती है। क्या कहती है कि भैया यहाँ पे है अतिरिक्त धुंध, अतिरिक्त क्या है आपके पास में? धुंध है। अब इस धुंध के कारण, धुएं के कारण जो है, जो नीला रंग होगा वह क्या होगा आपके पास में? थोड़ा हल्का नीला होगा। ये देखो, ये एकदम डार्क नहीं है, हल्का नीला रंग है। और आपका जो दूसरा है, अरुण के अलावा जो नेपच्यून है, वरुण है, वरुण ग्रह जिसको हम लोग नेपच्यून जो सबसे लास्ट ग्रह है, आठवां ग्रह है, वह क्या होगा आपके पास में? गहरा नीला होगा। क्या होगा आपके पास में? गहरा नीला रंग का होगा। पर यहां धुंध ज्यादा होने के कारण, हमारा यूरेनस का वातावरण जो है आपके पास में धुंधमय होने के कारण यह हल्का नीला नजर आता है। क्या इसके भी वलय हैं? बिल्कुल सर, हमारे इस अरुण ग्रह के पास में भी काफी वलय हैं। कितने वलय? टोटल तेरह वलय है दोस्तों। कितने वलय होंगे? टोटल तेरह वलय से एक खूबसूरत रूप से एक समुचित है आपके पास में। इसके चारों तरफ जैसे एक वलय दिख रहा है, ऐसे ऐसे तेरह वलय जो है, रिंग जो है, छल्ले जो है, इसके चारों तरफ है। प्रत्येक का एक आकर्षण है। भीतरी वलय जो है ज्यादा डेंसर, ज्यादा क्लाउडी होते हैं, ज्यादा मिस्टीरियस होते हैं। और बाहरी जो होंगे, जैसे ये, ये जो चमक रहा है वो क्या है आपके पास में? ज्यादा झिलमिलाते हुए, ज्यादा चमकीले से प्रतीत होंगे दोस्तों आपको। सो दोस्तों यहाँ पे तेरह वलय देखने को मिलेंगे। अंदर वाले जो हैं वो ज्यादा आपके जो हैं, भीतरी वाले जो हैं वो ज्यादा गहरे होंगे, इनमें चमक नहीं। बाहर वाले वलय जो हैं ज्यादा चमकीले होंगे। अच्छा, यहाँ पे यूरेनस की एक और चीज है, यह एक झुका हुआ ग्रह है। कैसा ग्रह है आपके पास में? बेंट, टोटली जो है आपके पास में जो अक्ष होना चाहिए वो इस तरह झुका हुआ है। तो अद्वितीय झुकाव है आपके पास में। बाकी आठों ग्रहों में ऐसा झुकाव नहीं है जैसा यूरेनस में देखने को मिलेगा। तो अपने वलयों या रंगों के अद्वितीय झुकाव के लिए यह ग्रह जो है बाकियों की भीड़ से काफी अलग सा दिखता है आपके पास में। एकमात्र ग्रह है जो पूरी तरीके से जो है अपनी तरफ का घूर्णन करता है। इसके अलावा बाकी सातों ग्रह अलग ही तरीके से घूम रहे हैं, ये अलग तरीके से घूम रहा है। घूर्णन की दिशा पृथ्वी के जो है सहित अधिकांश ग्रहों के ठीक विपरीत होती है। तो यहां पे याद रखना, घूर्णन जो है पृथ्वी के विपरीत है। मतलब पृथ्वी का कहां होता है? पृथ्वी का होता है वेस्ट से ईस्ट। और यूरेनस का कैसे घूर्णन होगा? यूरेनस का घूर्णन जो होगा वह इसके ठीक विपरीत होगा। जैसे अगर ये इसका वेस्ट है और ये इसका ईस्ट है, तो यहां पे वेस्ट से ईस्ट की बजाय ईस्ट टू वेस्ट इसका घूर्णन होगा दोस्तों आपके पास में। और क्लॉकवाइज घूर्णन होगा आपके पास में। कैसा घूर्णन माना जाएगा इसको? क्लॉकवाइज, दक्षिणावर्त घूर्णन इसको माना जाएगा आपके पास में। अब जो ये यूरेनस को अगर हम पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, इसकी अनूठी विशेषताएं तो हमने देखी ही देखी, इस पे दिन और रात भी समझ लेते हैं कि सर हमारा यूरेनस जब घूम रहा है इस पे दिन और रात, ये हबल टेलीस्कोप से लिया गया ये फोटोग्राफ है, इसका नासा ईएसए के साथ में बनाया गया है, हबल टेलीस्कोप इन लोगों ने बनाया था।
यूरेनस जो है आपके पास में एक दिन जो है सत्रह घंटे का होता है। एक दिन कितने घंटे का होता है? सत्रह घंटे का एक दिन माना जाता है। जबकि यहाँ पे एक वर्ष जो है अनंत काल जैसा लगता है। अनंत काल में क्यों कह रहा हूं? चौरासी वर्ष, पृथ्वी के चौरासी वर्षों के बराबर इसका एक वर्ष होता है। मतलब हमारा अरुण ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने में कितना टाइम ले रहा है? 84 इयर्स ले रहा है। इसके सहचर भी होंगे कि नहीं होंगे? बिल्कुल। यूरेनस जो है, अरुण ग्रह जो है, इसके 27 चंद्रमा दिखते हैं। कितने हैं आपके पास में? 27 चंद्रमा आपको देखने को मिलेंगे जो इसकी परिक्रमा कर रहे हैं। और एक अनोखी विशेषता भी है, यहाँ पे अंतरिक्ष के अंदर स्थिति क्रम में देखा जाए तो सूर्य से लगभग जो है सातवां प्लेनेट है, ये सेवेंथ प्लेनेट के रूप में देखने को मिलेगा, है ना। और ये सातवें प्लेनेट पे उपस्थित आपका ये जो ग्रह है, किन दो ग्रहों के बीच में, एक तरफ शनि है, दूसरी तरफ नेपच्यून है। तो शनि से तो आगे होगा आपका, यहाँ पे आ जाएगा अरुण ग्रह और इसके वरुण के पहले होगा लास्ट में, जिसको वरुण हम नेपच्यून कहते हैं। तो ये यूरेनस है, ये नेपच्यून है। शनि को हम लोग क्या लिखते हैं? सैटर्न। क्या लिखते हैं? सैटर्न लिख रहे हैं। ये सारी चीजें क्लियर है। और यह ग्रह अपने आप में ही कैसे आपको जैसे एक तरीके से रोटेट कर, रोल कर रहा है, क्या कर रहा है आपके पास में? रोल कर रहा है। तो यूरेनस ऐसा ग्रह है जो लुढ़कता हुआ अपनी कक्षा के अंदर कहीं कहीं सूर्य की परिक्रमा करता हुआ प्रतीत होने वाला है। अब यूरेनस का अनावरण जो है विलियम हर्शल है 1971 में, आ, आ, 1781 के अंदर विलियम हर्शल। ये विलियम हर्शल जो है आपके पास में ग्रेट ब्रिटेन के तट पे कहीं कहीं अन्वेषण कर रहे थे। उस वक्त उन्होंने जो है यूरेनस का अध्ययन किया और यूरेनस का अनावरण किया। ऑब्वियसली यूरेनस एग्जिस्ट कर रहा था, उनको पहली बार देख करके दुनिया को बताया। और वॉयेजर जैसे स्पेसक्राफ्ट है आपके पास में, वॉयेजर टू स्पेसिफिकली अगर कहा जाए, वॉयेजर टू जैसे स्पेसक्राफ्ट जो है एकमात्र अंतरिक्ष यान है जो आज तक इस बर्फीले विशालकाय ग्रह के करीब जा चुका है। कौन सा है आपके पास में? वॉयेजर टू। ये एकमात्र अंतरिक्ष यान है जो कहीं न कहीं इस विशालकाय ग्रह तक पहुंच पाया है, बर्फीले विशालकाय ग्रह तक। याद रखना इसका हार्ट कैसा है? आईसी हार्ट है। कैसा है? आईसी हार्ट देखने को मिलेगा। अब इसके आगे कौन सा ग्रह है? आठवां ग्रह है हमारा वरुण ग्रह। कौन सा ग्रह है? नेपच्यून। नेपच्यून की अगर दोस्तों मैं बात करूं, और भी ज्यादा अनूठा ग्रह है आपके पास में। कैसे? सबसे पहले तो इसको हिंदी में क्या कह रहे हैं अपन? वरुण ग्रह। आठवां ग्रह है हमारे पास में। नेपच्यून ग्रह जो है आपके पास में हमारे सौर मंडल का अंतिम ग्रह है, अंतिम ग्रह है। तो जो सबसे लास्ट में है, क्या मैं उसको प्रहरी भी कह सकता हूं? यस। तो हमारे सौर मंडल का प्रहरी भी इसको कहा जाता है, सौर मंडल का प्रहरी के रूप में, है ना, एज अ वॉचमैन और watch dog of the solar system भी इसको कहा जाता है। अब सूर्य से काफी दूर है भाई, ये नेपच्यून प्लेनेट है, सूर्य से कितना दूर है आपके पास में। अब जब सूर्य की रोशनी, सूर्य की उष्मा यहाँ तक नहीं पहुँच पाएगी, क्या अत्यधिक ठंडा होगा, और निरंतर हवाओं के कारण भी कहीं ना कहीं जो ये यहाँ का प्लेनेट का तापमान बहुत ही कम होगा। तो ऑब्वियसली यह अत्यंत ठंडा है आपके पास में। और एक और चीज, नीले रंग का दिखाई देगा। कैसे दिखाई देगा आपके पास में? नीले रंग का दिखाई देगा। यहाँ पे ऑलरेडी हमने पहले भी बताया था कि यहाँ पे एक तो ठंड ज्यादा है, दूसरा निरंतर काफी हवाएँ यहाँ पे बहती हैं, गहरे नीले रंग का ये ग्रह है और रहस्यमय काफी खूबसूरत क्षेत्र दिखाई देता है। यूरेनस और नेपच्यून दोनों को ही बेसिकली हम लोग क्या कहते हैं, बर्फ जायंट कहते हैं। क्या कहते हैं? बर्फ जायंट के रूप में इसको जाना जाता है। आउटर solar system में है, सौर मंडल के अंदर जो है यह यूरेनस और नेपच्यून, यूरेनस और नेपच्यून को एक और नाम से जाना जाता है, बर्फ जायंट तो कहते हैं, ये दोनों के कोर में बर्फ है, है ना। इसके अलावा इनको जुड़वा ग्रह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जुड़वा ग्रह। जुड़वा ग्रह क्यों कहा गया आपके पास में कि लगभग लगभग इनके जो है कोर के अंदर केमिकल्स हैं, गैसेस हैं, संरचना है, वो एक सी है। आईसी, इसको जो है आईसी डेप्थ भी कहा जाता है। नेपच्यून जो है यूरेनस के ही समान जो है आइस जायंट के अंदर वर्गीकृत कर किया जाता है, पर इसके घूर्णनशील बादलों के नीचे जो है जल, अमोनिया, मीथेन का सघनता देखने को मिलेगा। सो ऑब्वियसली आईसी डेप्थ यहाँ पे देखने को मिलेगी। मतलब यहाँ पे आपके कोर है, कोर है, मेंटल है, और इसके चारों तरफ जो है आपको बादल है, गैस है, है ना। तो ये तो पूरा का पूरा क्या है आपके पास में, किससे बना हुआ है? नीफे से बना हुआ है। और ये क्या है आपके पास में? जल, मीथेन, हाइड्रोजन, हीलियम, जो किस फॉर्मेट में है आपके पास में? आइस स्टेज के अंदर है। किसके अंदर देखने को मिलेगा आपके पास में? बर्फ की स्टेज में देखने को मिलेगा, है ना। और हमारे जो है, जो लगभग हमारे ग्रह पृथ्वी के आकार का एक ठोस कोर होगा, इसके अंदर निकल फेरस का बना हुआ, बाकी पूरा का पूरा जो है आइसी डेप्थ यहाँ पे देखने को मिलेगा। एक और चीज है ब्लू मिस्टिक। अब ब्लू मिस्टिक क्या होता है भैया आपके पास में? इस ग्रह का वातावरण हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन और आपके ऑब्वियसली हमने कहा था हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन का मिश्रण कैसा होता है? ब्लू कलर का होता है, नीले रंग का होता है। सो क्योंकि यहां पे हाइड्रोजन, हीलियम और मीथेन है, इसके कारण इस मिश्रण के कारण, इस मिश्रण के कारण एक नीला मनोरम रंग जो है आपको दिखाई देगा यहाँ पे। और यह नीला नीला मनोरम रंग जो होगा आपके पास में, इसी को ही ब्लू मिस्टिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नीले रंग, मनोरम रंग के कारण, ग्रह नीले आकर्षण के कारण जो है मीथेन की उपस्थिति का कहीं कहीं रीजन माना गया। क्या है आपके पास में रीजन? मीथेन। अगर इस ग्रह के ऊपर मीथेन उपस्थित है तो यह नीले रंग का कहीं कहीं देखने को मिलता है। क्या इस पे वलय होंगे? बिल्कुल होंगे। कितने वलय हैं आपके पास में? टोटल सिक्स रिंग्स हैं, छह वलय यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और ऑब्वियसली यह भी छह के छह जो वलय हैं जो कि इस नेपच्यून के, इस वरुण ग्रह के चारों तरफ जो है लगातार आपको जो है धुएं के, आइस के, कहीं के जो गुब्बार के रूप में इसके चक्कर लगाते हुए प्रतीत होंगे। नेपच्यून की जो पवनें हैं, इस ग्रह का वातावरण बहुत ही ज्यादा घना है, है ना। तो वातावरण कैसा है आपके पास में? घना वातावरण। अच्छा, जब भी घना वातावरण होगा तो क्या वहां पे पवनें चलेगी? यस। और जब पवनें चलती हैं, तेज पवनें चलती हैं आपके पास में, तो यहां पे तूफान आएगा, है ना। इससे पहले तूफान की बात हमने कहां पे की थी? यहां पे की थी बृहस्पति पे। यहां पे भी तूफान देखने को मिलेंगे। तो नेपच्यून पे आपको तूफान देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर मैं यूरेनस की बात कर रहा हूं, नेपच्यून की बात कर रहा हूं, वरुण ग्रह की बात कर रहा हूं, तो ये 16 घंटे के अंदर, 16 घंटे के अंदर जो क्या करता है, अपना धुरी के ऊपर एक जो है अक्ष के ऊपर जो है एक चक्र पूरा कर लेता है। और एक वर्ष की अगर मैं बात करूं तो भाई साहब ये सबसे ज्यादा समय ले रहा है, 165 इयर्स। कितना ले रहा है आपके पास में? 165 पृथ्वी वर्ष लेता है। तो यहां पे सूर्य से इसकी दूरी बहुत ज्यादा है, तो ऑब्वियसली यहां पे ज्यादा समय ले रहा है। तो एक वर्ष 165 पृथ्वी दिवस बराबर है और एक दिन पृथ्वी के 16 घंटे के बराबर है। तो आपने एक चीज ऑब्जर्व की क्या, जैसे जैसे हम पृथ्वी से आगे की तरफ जा रहे हैं, नेपच्यून की तरफ जा रहे हैं, तो दिन तो छोटे होते जा रहे हैं, वर्ष बहुत ज्यादा बड़े होते जा रहे हैं। यस और नो? वर्ष यहाँ पे ज्यादा बड़े होते जा रहे हैं। क्या इसके चंद्रमा भी होंगे? यस, इसके पास में भी बोल भैया 16 चंद्रमा है। कितने हैं आपके पास में? 16 इसके खुद के ही चंद्रमा है, 16 इसके मून्स हैं, और हर एक की एक अलग विशेषता भी है आपके पास में। ये है आपका आपका वरुण ग्रह। इस वरुण ग्रह के जो हैं गैलेटिया, नाइडिया, थैलेसा, डेस्पिना, प्रोटियस, लैरिसा, ये अलग अलग 16 चंद्रमा हैं आपके पास में। और इसकी अवस्थिति दिखाऊं मैं तो आठवां है, एट्थ है और लास्ट प्लेनेट के रूप में देखने को मिलता है। सूर्य से सबसे दूर है आपके पास में, फारदेस्ट अवे, सबसे ज्यादा सूर्य से सबसे ज्यादा दूर देखने को मिलेगा आपके पास में। अंतरिक्ष की विशालता में इसका जो एकमात्र ग्रही पड़ोसी कौन है आपका? यूरेनस, है ना। इसका लास्ट में कौन है? ग्रहीय पड़ोसी कौन है आपका? यूरेनस, अरुण ग्रह, ठीक है, इसको याद रखेंगे। आपका यह है वरुण, इसके पास वाला अरुण ग्रह है जो आपका इसका आ, आ, कहीं न कहीं देखने को मिलेगा कि भैया पार्टनर था, इसके पड़ोस में था। अब नेपच्यून और यूरेनस की उपस्थिति में नीले रंग के कहीं न कहीं विभिन्न रंग होते हैं आपके पास में, और यूरेनस जो है आपके पास में हमने बताया था आपके पास में एक वहां का जो है वातावरण काफी सुस्त है, इतना घना नहीं था, और इसकी तुलना के इसी कारण जो है यूरेनस जो था आपके पास में यह हल्का रंग कहीं न कहीं देखने को मिला था, धुंध ज्यादा थी वहां पे, जबकि हमारा नेपच्यून का वातावरण काफी घना है, काफी तेज हवाएं चलती है, तूफान भी आते हैं, और साफ वातावरण के कारण यहां पे क्या देखने को मिलेगा, वायुमंडल में धुंध कम है, और जब धुंध न के बराबर हो तो नीली रोशनी ज्यादा बिखरी होती है, और यहाँ पे दोनों ही नीले planets, icy planets, icy giants देखने को मिलते हैं, अरुण व वरुण ग्रह। बट वरुण ग्रह, नेपच्यून ग्रह ज्यादा नीला दिखाई देता है। कैसा दिखाई दिखाई देता है आपके पास में? ज्यादा नीला दिखाई देता है दोस्तों आपके पास में। इसके उपरांत जो है कई बौने ग्रह भी आपको देखने को मिलेंगे। बौने ग्रह जिसको हम लोग ड्वार्फ प्लेनेट कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों आपके पास में? ड्वार्फ प्लेनेट बेहद ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। इन बौने ग्रहों के अंदर, ड्वार्फ प्लैनेट्स के अंदर हम कहां से आते हैं ये कि जो सूर्य है, सूर्य है, सूर्य के चारों तरफ कौन सा है आपके पास में, जैसे मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, फिर ये एस्टेरॉइड बेल्ट आ गया, इसके आगे क्या आ गया आपका जुपिटर, बृहस्पति, सैटर्न, शनि, यूरेनस और फिर नेपच्यून। इसके आगे जो भी ऑब्जेक्ट आएंगे है ना, उसको हम लोग कहेंगे कि सर यह क्यूपर बेल्ट है। क्या है आपके पास में? इसको हम लोग क्या नाम दे देंगे आपके पास में कि यह कुइपर बेल्ट है। कैसा बेल्ट है भैया आपके पास में? Kuiper belt. अच्छा, क्यूपर बेल्ट जो है आपके पास में, उसमें कई सारे बर्फीले क्षेत्र भी होंगे। सूर्य से जितना जितना दूर तापमान कम होगा, कई बर्फीले क्षेत्र होते हैं, और उसी में स्थित होता है आपका यह प्लूटो। तो यह कहां है आपके पास में कि भैया प्लूटो आ रहा है आपके कुइपर बेल्ट के बर्फीले क्षेत्र में देखने को मिलेगा। है क्या ये? ये एग्जैक्ट प्लैनेट नहीं है, इसको हमने कहा है बौना ग्रह, है ना। तो यह कूपर बेल्ट में कई सारे ऐसे छोटे मोटे जो हैं एस्टेरॉइड्स देखने को मिलेंगे, प्लेनेटॉइड्स देखने को मिलेंगे, छोटे छोटे जो है ग्रहीय टुकड़े, खगोल, पिंडशिलाएं देखने को मिलेगी। उन सभी कूपर बेल्ट में जो है सबसे ज्यादा बड़ा यह देखने को मिलता है। यहां तक कि 2006-2014 तक तो हमने जब तक ग्रहों की परिभाषा सुनिश्चित नहीं की थी, हम इसको भी नौवां ग्रह मानते थे, प्लूटो को ग्रह मानते थे पहले। अभी हमने कुछ दशक पहले ही जो है इसको हटाया है ग्रहों की सूची से। अब कूपर बेल्ट में जो है सबसे बड़ी ज्ञात वस्तु है आपके पास में, क्या है आपके पास में? इसको लिखेंगे आप लोग।
सबसे बड़ी ज्ञात वस्तु है। और इसी कारण कहीं न कहीं इसको एक और संज्ञा यहाँ पे दी जाती है, और वो संज्ञा की दे-, क्या दी जाती है आपके पास में कि भैया को बोला जाता है the prince of the Kuiper belt. क्या बोला जाता है इसको? The prince of the Kuiper belt. ठीक है, सो इसे कूपर बेल्ट का राजा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कूपर बेल्ट का राजा, मतलब इससे बड़ा और कोई नहीं है। सबसे बड़े से बड़ा जो है ये एक बौना ग्रह है, प्लूटो है आपके पास में, सुदूर खगोलीय पिंड है। इसके निकट क्षेत्र में कई वैज्ञानिक जिज्ञासाएं भी रही हैं। रहस्यों को जानने के लिए सौरमंडल कैसे उत्पन्न हुआ होगा, क्या उत्पत्ति हुई होगी, इसको थोड़ा सा और बेहतर तरीके से जानने की कोशिश करते हैं। पहले हमने इसको नौवें ग्रह का दर्जा भी दिया था, पर फिर पता चलता है कि ग्रहों में सबसे छोटा जो यह, आ, आ, प्लूटो है, यह एग्जैक्ट ग्रह है ही नहीं, यह तो एक बौना ग्रह है, एक ड्वार्फ प्लेनेट है। ये ग्रह की स्थिति अल्पकालिक थी। क्यों आपके पास में क्या इसका कारण था आपके पास में कि इसी के समान आयाम के कई अन्य खगोलीय पिंड जैसे कि सेरेस है, मेकमेक है, एरिस है, जब उनकी खोज की गई तो पता चला है ना, इसमें ही इसके मेकमेक लिखा जाता है आपके पास में इसको, ठीक है ना, माकमेक है ना। और इसके अलावा एक और था जिसको हम लोग कहते हैं एरिस। क्या लिखते हैं? जब इनको खोजा गया तो फिर बोले कि क्या नौ प्लेनेट, अगर ये प्लेनेट है, प्लूटो अगर प्लेनेट है, तो क्या ये आपके पास में दसवां, ये ग्यारहवां, ये बारहवां प्लेनेट है? नहीं। फिर लोग चकित हो गए, फिर पता करने लगे ये है क्या। ये सारे के सारे ट्रांस नेपच्यूनियन ऑब्जेक्ट है, नेपच्यून के आगे मतलब कूपर बेल्ट में पाए जाने वाले कहीं ना कहीं बौने ग्रह हैं। और ये बौने ग्रहों की जब खोज हुई तो पता चला कि सेरेस, मेकमेक और एरिस को देखा कि भाई प्लूटो भी तो ऐसा ही है, प्लूटो को क्यों ग्रह की संज्ञा दे रखी है। तो वर्ष 2016 का समय आया, और जब वर्ष 2016 का समय आता है आपके पास में तो प्लूटो का जो दर्जा है वह हटा दिया जाता है। कब आपके पास में? 2006 की बात करते हैं हम। सबसे पहले तो एक बार किसकी बात कर लेते हैं, वर्ष 2006 में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन जो है आपके पास, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ, इन्होंने एक वर्गीकरण प्रस्तुत किया। और इन्होंने क्या कहा, किसी वस्तु को ग्रह कहे जाने के लिए सबसे पहली चीज तो क्या है कि पहली परिभाषा वह होगी कि वह सूर्य की परिक्रमा करें, है ना, कि जो सन है उसके कहीं न कहीं निश्चित चारों तरफ वह क्या कर ले, परिक्रमा कर ले। दूसरा कहा गया आपके पास में आकार गोलाकार होना चाहिए, तो दूसरी परिभाषा क्या रखी, आकार कैसा होगा मित्रों, गोलाकार होना चाहिए आपके पास में। तीसरी इसके आगे और रखिए कि अन्य समान आकार की वस्तुओं से रहित हो, तो एक स्पष्ट कक्षीय पथ होना चाहिए। तो सपोज इस, अ, यहां पे आपके पास में यह प्लूटो है, यह है आपके पास में सपोज प्लूटो, जो सूर्य की क्या कर रहा है भैया, परिक्रमा कर रहा है, सूर्य की परिक्रमा कर रहा है। तो इस प्लूटो के इस ऑर्बिट में, जिस कक्षा में यह सूर्य की परिक्रमा कर रहा है, इस ऑर्बिट में कोई भी अन्य क्या नहीं होना चाहिए आपके पास में, अन्य कोई भी खगोलीय पिंड नहीं होना चाहिए, कोई भी एस्टेरॉयड या कोई भी ऐसी पिंडशिला प्लेनेटेसिमल्स नहीं होना चाहिए। ये अपनी कक्षा को पूर्णतः क्लीन कर ले, इसका गुरुत्वाकर्षण इतना स्ट्रांग हो कि आसपास में इसकी कक्षा में चल रहे जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं उसको अपने अंदर समा ले। तो यहां पे ये गोलाकार होने के अलावा अन्य समान आकार की वस्तुओं से रहित होना चाहिए, इसकी कक्षा स्पष्ट कक्षीय पथ होना चाहिए आपके पास में। अब ये तीन चीजें थी जिसको हमने कहा था कि तो अगर ये तीनों चीजें हैं तो ग्रह हो जाता। पर अब एक और चीज है, सर क्या ये गोलाकार है? बोले गोलाकार है। क्या सूर्य की परिक्रमा करता है? बोले सूर्य की परिक्रमा करता है, पर इसका कक्षीय पथ स्पष्ट नहीं था। इसका कक्षीय पथ स्पष्ट नहीं होने के कारण, मतलब पहले जो शुरुआत के दो मापदंड थे उन दो मापदंडों में तो कहीं न कहीं ये जो है खरा उतरा है, पर इन दो मापदंडों के उपरांत जो हम तीसरे मापदंड के मित्रों यहां पे बात करेंगे तो तीसरे मापदंड तक आते आते है ना यह कहा गया कि भैया यह जो प्लूटो है वो तीसरे मापदंड का पूरा नहीं करता। मतलब, मतलब यह प्लूटो के रास्ते में ये चेरॉन है, है ना, एरिस के रास्ते में जो डिस्नोमिया है, कई सारे अन्य छोटे छोटे आपको क्या देखने को मिलेंगे, इसकी पथ में कई खगोलीय पिंड और है। तो बौने ग्रह के रूप में इसको नामित किया गया, इसको ड्वार्फ प्लेनेट कह दिया हमने। अब पता चला बौने ग्रह और ग्रहों में क्या अंतर है, मतलब आपके रास्ते के अंदर आप ही हो, आपकी कक्षा में, पृथ्वी की कक्षा में सिर्फ पृथ्वी ही है, इस अपनी ऑर्बिट में सिर्फ वही घूम रहा है। छोटे मोटे जो भी आपके पास में और कोई भी वस्तुएं थी पृथ्वी ने उसको अपने अंदर समा लिया पहले। तो सरल शब्दों में बौना ग्रह वह खगोलीय पिंड होगा, सूर्य की परिक्रमा करता है, लगभग गोलाकार है, द्रव्यमान जो है उसके अंदर अच्छा खासा है और पिंडों का कक्षीय परिवेश का अतिव्यापन नहीं करता है, है ना, और इसका कोई चंद्रमा नहीं हो आपके पास में, ठीक है ना। So obviously goes without saying कक्षीय परिवेश का यह अतिव्यापन नहीं करता और इसका कोई अपना खुद का मून भी नहीं होता चाहिए।
वर्ष 2016 में हमने क्या किया फिर इसके कारण वर्ष 2006 में नासा के ही एक न्यू होराइजन्स मिशन के अंतर्गत इसका प्लूटो का अन्वेषण किया गया। न्यू होराइजन्स मिशन है, सैटेलाइट भेजा हमने कहीं न कहीं प्लूटो के आसपास में, और यह 2015 में प्लूटो पर पहुंचता है और इसके आसपास के वातावरण की जो है हमको छवियां कहीं न कहीं जो है पृथ्वी के ऊपर भेजता है। और 9 साल की यात्रा के बाद में न्यू होराइजन्स जो है इसके वैज्ञानिकों ने कहीं न कहीं लक्ष्य प्राप्त किए, प्लूटो को अच्छे से स्टडी किया। वर्ष 2019 में कहीं न कहीं 2019 में यहां पे जो हम लोग कहते हैं ना क्यूपर बेल्ट ऑब्जेक्ट, केबीओ कहा जाता है इसको, कूपर बेल्ट में जितने भी खगोलीय पिंड पाए जाते हैं तो सबसे ज्यादा कूपर बेल्ट ऑब्जेक्ट के अंदर एक आपके पास वो सबसे दूर है जिसको कहा जाता है एरोकॉट। क्या कहा जाता है आपके पास में? एरोकॉट। एरोकॉट तक कहीं न कहीं जो है ये पहुंच चुका है हमारा न्यू होराइजन्स मिशन। तो अपनी लंबी यात्रा के दौरान जो है इसने चंद्रमाओं को स्टडी किया, आयो को स्टडी किया, यूरोपा को स्टडी किया, गैनीमीड को स्टडी किया, इसकी सबकी प्रभावशाली तस्वीरें लेके पृथ्वी को भेजी और प्रति वर्ष 3 लाख मील की गति से यह हमारे सौर मंडल की सीमा की ओर लगातार उड़ान भर रहा है। न्यू होराइजन्स मिशन बहुत ही महत्वपूर्ण है और सबसे महत्वपूर्ण चीज कि ये अभी तक सुरक्षित है। तो मिशन ने क्यूपर बेल्ट ऑब्जेक्ट जो है उसके अंदर कई इकाइयों का अध्ययन किया दोस्तों, और या इसके अलावा भी कई सारी चीजें हैं नासा ने जो है समय समय पे अन्वेषण के लिए अलग अन्य चीजें जो हैं समय समय पे भी आपके पास में यहाँ पे लॉन्च किए। न्यू होराइजन्स याद रखेंगे आप, आप। इसके अलावा नासा के द्वारा जूनो मिशन भेजा गया था सौर मंडल का जो निर्माण कैसे हुआ उसको स्टडी करने के लिए, क्योंकि सौर मंडल में हमने क्या कहा कि हमारे सौर मंडल का 99% मास किसके पास में है? सूर्य के पास में है। 1% किसके पास में है? बाकी सारे ग्रहों के पास में है। बाकी पूरा का पूरा Solar System 1% से बना हुआ है। उसमें भी सबसे बड़ा कौन सा है कि पृथ्वी से 10,000 12,000 गुना बड़ा है आपका बृहस्पति। तो बोले इस बृहस्पति को अध्ययन करो, सूर्य के पास जाओगे जल जाओगे फूक जाओगे, पर सूर्य से ही कहीं हमने लिखा ना बृहस्पति में हमने एक, एक, एक लाइन लिखी थी, याद करो कि यह तारे से साम्यता रखता है, सूर्य से साम्यता रखता है, है ना। परिस्थितियां बृहस्पति के लगभग सूर्य के जैसी है, संरचना सूर्य जैसी है, वातावरण सूर्य जैसा है। और जब अगर आप बृहस्पति को अच्छे से समझ पाओगे तो बृहस्पति में अंतर क्या है कि खाली बृहस्पति की गैसें जल नहीं रही है, बृहस्पति में कहीं न कहीं जो ईंधन तो है पर वह ईंधन अभी खर्च नहीं हो रहा है। तो आप आराम से एक मिशन भेज सकते हो, जैसे कि नासा ने भेजा है जूनो मिशन। तो नासा ने जो जूनो मिशन भेजा वो किसके लिए भेजा कि जाओ बृहस्पति की संरचना समझ के आओ, बृहस्पति का संगठन समझ के आओ, वहां के चुंबकीय क्षेत्र का अध्ययन करो और सौरमंडल के गठन के दौरान कैसी परिस्थितियां रही होगी उसके बारे में ज्यादा जानकारी उठा के लाओ। तो हमें पृथ्वी के, पृथ्वी पे होते हुए हमारे सौरमंडल के अन्य ग्रहों के बारे में जानकारी भी मिलती, जैसे जूनो बृहस्पति के लिए था। ऐसे चुंबकीय क्षेत्र को जानकारी मिलना जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होता है दोस्तों, आपके पास में अगर मिल जाता है तो वारे ही न्यारे।
अब इसके आगे एक और ग्रह होता है, बौने ग्रह समझे, इसके आगे एक और ग्रह होता है जिसको हम लोग कहते हैं क्षुद्र ग्रह, एस्टेरॉइड जिसको कहा जाता है। हमने कहा ना हमारे सौर मंडल को हम लोगों ने दो भागों में बांटा, पहला है इनर सौर मंडल, आंतरिक सौर मंडल ग्रह या आंतरिक ग्रह जिसको कहा, इनर प्लैनेट्स। फिर एस्टेरॉइड बेल्ट आया था, क्षुद्र ग्रह पट्टी। इसके बाद में आए थे बाह्य ग्रह जिसको हमने आउटर जोवियन गैसीय ग्रह कहा था, चार उनकी भी बात की हमने, ठीक है। तो इन आंतरिक ग्रहों के और बाह्य ग्रहों के बीच में, इन सतही ग्रहों और गैसीय ग्रहों के बीच में उल्का पिंड पाए जाते हैं, क्षुद्र ग्रह की पट्टी पाई जाती है। तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा मंगल और इसके ठीक बाहर देखने को मिलेगा बृहस्पति। तो मंगल और बृहस्पति के बीच में सूर्य के चारों तरफ आपको क्या देखने को मिलेगा, यहां पे एक निश्चित कक्षा के अंदर क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र ग्रहों का बेल्ट देखने को मिलेगा। अब आप कहेंगे सर इसको क्षुद्र ग्रह क्यों कहा? क्षुद्र, क्षुद्र शब्द होता है जो बचा कुचा, मार्जिनलाइज्ड, पीछे छूटा हुआ, वह मटेरियल जो प्लैनेट्स के बनने के वक्त कहीं न कहीं बना होगा, पर प्लैनेट्स बन चुके हैं, अब जो लास्ट में कहीं न कहीं वेस्ट बच चुका है उसको कहीं न कहीं जो है क्षुद्र ग्रह के रूप में माना जाता है। ऐसे खगोलीय पिंड होंगे जो कहीं न कहीं ग्रहों के अवशेष हो। क्या है आपके पास में, कहीं क्या है ये आपके पास में, ग्रहों के अवशेष हैं। और है क्या ये सारे के सारे खगोलीय पिंड, बड़ी बड़ी चट्टाने हैं आपके पास में जो बहुत पहले विघटित तो हो गए थे, ये ऐसी सामग्रियां हैं जो ग्रह नहीं बन पाई, जो ग्रह नहीं बन पाए। और जो ग्रह नहीं बन पाई ऐसी चट्टानें बड़ी बड़ी, कुछ आपके पास में मीटर ही हो सकती हैं, कुछ किलोमीटर्स बड़ी बड़ी चट्टानें, सोचो दो किलोमीटर बड़ी एक चट्टान पूरे के पूरे सौर मंडल में तैर रही है, सूर्य के गुरुत्वाकर्षण में और सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा कर रही है, ठीक है ना। यह है आपका एस्टेरॉयड बेल्ट, है ना, जो कभी ग्रह नहीं बन पाए। तो क्षुद्र ग्रहों से बेसिकली भरा हुआ आपके पास में एक पूरा बेल्ट है, एक पूरी पट्टी है, क्षुद्र ग्रह पट्टी इसको कहा जाता है। और एक बहुत ही विशाल रूप से यह विस्तारित है। यह क्षेत्र लाखों खगोलीय पिंडों के अंतर्गत यहाँ पे जो छोटे छोटे शिलखंड यहाँ पे देखने को मिलेंगे, छोटी छोटी शिलाएं देखने को मिलेगी। यहाँ पे आकार के अंदर काफी विविधता है, जैसे कई छोटे हैं और कई तो होंगे वो कई मील है और कई कुछ एक्सेप्शनल भी होंगे आपके पास में। यहां पे एक एक्सेप्शनल देखने को मिलेगा आपको सेरेस। सेरेस। अब ये जो सेरेस है आपके पास में, यह हमारा जो चंद्रमा है उसका एक चौथाई।
हमारा मून है, मून बटा चार कर लो, इतना बड़ा, मतलब सोचो हमारा चंद्रमा कितना बड़ा है कि उसका गुरुत्वाकर्षण हमें यहाँ पृथ्वी पे फील होता है, उसका एक चौथाई, कोई छोटी मोटी नहीं है ये खंड शिला है, ये एस्टेरॉइड, ये क्षुद्र ग्रह कितने बड़े होंगे। तो सोचो सेरेस तो आपके पास में जो है क्षुद्र ग्रह बेल्ट का सबसे बड़ा पिंड है, और ये सेरेस जो है, हिंदी वाले इसको ऐसे लिखे सेरेस, यह चंद्रमा का एक चौथाई है आपके पास में। इसका प्रभावशाली आकार है, विशेषताएं भी हैं, और इसी कारण इस सेरेस को हम लोग जो है बौना ग्रह भी कहते हैं, बौना ग्रह भी कहते हैं। बौना ग्रह क्यों कहा कि ऑब्वियसली सर ये सेरेस जो है आपके पास में सूर्य की परिक्रमा कर रहा है कि डन, क्या गोल है आकार के अंदर, थोड़ा बहुत होगा या नहीं भी होगा, बट याद ये रख लेना कि इसने अभी तक अपने पथ के ऊपर चलने वाले सारे ऑब्जेक्ट्स को क्लियर नहीं किया है। तो कई तो सैकड़ों मील बड़े भी हैं। सोचो कोई ऐसे ही ऐसा पत्थर, ऐसा पहाड़ तैर रहा है, हिमालय जैसे पहाड़ के पहाड़ तैर रहे हैं इस एस्टेरॉइड बेल्ट के अंदर, और वो पूरे सूर्य की परिक्रमा कर रहा है। अगर एक आधा पृथ्वी पे आके गिर गया तो है लंका लग जाएगी। तो क्षुद्र ग्रह समझ में आए। क्षुद्र ग्रह ऑब्वियसली क्या होते हैं इसके बारे में हम लोग थोड़ी सी जानकारी यहाँ पे लेते हैं कि क्षुद्र ग्रह की यहाँ पे कि यह क्षुद्र ग्रह की परिभाषा आप लिखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है। चट्टानी और धात्विक खगोलीय पिंड कैसे हैं आपके पास में? चट्टानी और धात्विक खगोलीय पिंड हैं। अच्छा, ये कितने छोटे हो सकते हैं? एक कंकड़ से लेकर के, कंकड़ के आकार के भी हो सकते हैं, उससे लेकर के लगभग ये 600 मील, 600 मील बहुत ज्यादा एरिया हो जाता है, 600 मील तक भी बड़े हो सकते हैं। 600 किलोमीटर लगभग कितना हो गया आपके पास, 800 किलोमीटर के बराबर 600 मील वाला एरिया, इतने बड़े बड़े हो सकते हैं। तो ये जो प्लेनेटॉइड्स इसको कहा जाता है, क्षुद्र ग्रह के लिए प्रयोग किया जाता है ये शब्द आपके पास में प्लेनेटॉइड्स। प्लेनेटॉइड्स, प्लैनेट्स जो हैं जिन खंड शिलाओं से बने, आपका घर ईंटों से बना है ना, प्लैनेट्स भी ऐसे छोटे छोटे प्लेनेटॉइड से बना होता है जो कई सारे मीलों के बड़े बड़े पत्थर होते हैं ना, ऐसे पत्थरों से जुड़ जुड़ करके, ऐसे ही चट्टानी धात्विक खगोलीय पिंडों से जुड़ के बना होता है। और <coughs> इन्हीं चट्टानी धात्विक खगोलीय पिंडों को हम प्लेनेटॉइड्स कहते हैं। तो प्लेनेटॉइड क्षुद्र ग्रह के लिए प्रयोग किया जाने वाला एक और शब्द है। प्लेनेटॉइड्स पूछ ले, क्षुद्र ग्रह पूछ ले, क्षुद्र ग्रह पट्टी पूछ ले, आपको पता होना चाहिए कि अंतरिक्ष में ये चट्टानें हमारे सौर मंडल के प्रारंभिक गठन के समय से उपस्थित हैं और अवशिष्ट का निर्माण करती है, अवशिष्ट है ना। तो जब सौर मंडल का निर्माण हुआ था, निर्माण के समय से उपस्थित हैं, है ना। और कुछ प्लेनेटॉइड्स या क्षुद्र ग्रह प्लैनेट्स में कन्वर्ट हो गए, बट कुछ पीछे रह गए, तो इनको कह सकते हैं कि यह एक बाकी जो अवशिष्ट सामग्री के रूप में आज भी सूर्य की चारों तरफ परिक्रमा कर रहे हैं, अवशिष्ट निर्माण सामग्री के रूप में देखने को मिलेगा। तो क्षुद्र ग्रह क्लियर होगा, होगा आपको बहुत ही अच्छे से। इसके आकार में विविधता है, सेरेस की बात की, उत्पत्ति की बात की, है ना। अच्छा, एक और चीज आपको पता होनी चाहिए कि यहाँ पे जो क्षुद्र ग्रह हैं इसकी उत्पत्ति के बारे में तो पता ही होगा। कई ऐसे क्षुद्र ग्रह वह पृथ्वी की तरफ आ जाते हैं, तो ऑब्वियसली गोज विदाउट सेइंग यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक बहुत ही खतरनाक खगोलीय घटना घट सकती है। एस्टेरॉयड जब भी पृथ्वी की तरफ आता है टकरा सकता है और उस टकराव से पृथ्वी के सतह पे जो जीवन है वह नष्ट हो सकता है। यस और नो, यह नष्ट भी हो सकता है दोस्तों। इसके आगे हम बात करते हैं कुइपर बेल्ट की। जैसे कि मैंने बताया कि ये सूर्य है, सूर्य के चारों तरफ अन्य अन्य ग्रह हैं, लास्ट में यूरेनस है, अरुण ग्रह, फिर है वरुण ग्रह, नेपच्यून। तो ये नेपच्यून के आगे जो है ये पूरा का पूरा खगोलीय पिंड और पाए जाएंगे। और ये सारे के सारे खगोलीय पिंडों में क्या होगा आपके पास में, यहां पे क्षुद्र ग्रह के जो हमने क्षुद्र ग्रह बेल्ट पढ़ा, एस्टेरॉइड बेल्ट पढ़ा, उसके ही समान सौरमंडल की शुरुआत के अंदर जो खगोलीय अवशेष है वो यहां भी पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं, क्षुद्र ग्रह बेल्ट के समान कुइपर बेल्ट में भी सौर मंडल निर्माण के समय से बची हुई अवशिष्ट निर्माण सामग्री पाई जाती है। तो एक तो इनर और आउटर प्लेनेट, सतही और गैसीय प्लेनेट के बीच में था एस्टेरॉयड बेल्ट, जिसको हमने कहा था क्षुद्र ग्रह बेल्ट। इसके बाद में नेपच्यून के आगे जो है आपके पास में क्यूपर बेल्ट है। अब ये जो क्यूपर बेल्ट है यहां पे भी सारे खगोलीय अवशेष है, सेलेस्टियल सारे के सारे जो है वेस्ट मटेरियल है, पतली क्षुद्र ग्रह बेल्ट के विपरीत, है ना। क्षुद्र ग्रह बेल्ट तो बहुत ही पतला होता है, कूपर बेल्ट एक बहुत ही ज्यादा मोटी डिस्क है, है ना, मोटी डिस्क के रूप में दिखाई देगा आपके पास में। अब इससे भी आगे जाओगे, ऊर्ट क्लाउड। ऊर्ट क्लाउड से ये थोड़ा सा अलग होता है। ऊर्ट क्लाउड हमने जैसे पिछले लेसन में पढ़ा था, ऊर्ट क्लाउड से ये थोड़ा सा अलग है। ऊर्ट क्लाउड में हमने क्या कहा था, बर्फीले पिंडों से कहीं न कहीं जो है एक बहुत ही दूर क्षेत्र के अंतर्गत देखने को मिलेगा। कूपर बेल्ट सहित हमारे पूरे सौर मंडल को कहीं न कहीं ये कवर करता है, ठीक है ना। सो, जो बर्फीले पिंडों से युक्त होता है, एक दूर का क्षेत्र है आपके पास में Oort cloud. Oort cloud, Oort cloud क्या काम करता है, क्या होगा आपके पास में, जो आपके पास में ऊर्ट क्लाउड से अलग करने का यह कार्य करता है पूरे सौर मंडल को, है ना, ऊर्ट क्लाउड है ना आपके पास में। तो जो ये क्यूपर बेल्ट है, क्यूपर बेल्ट का क्या कार्य है, क्यूपर बेल्ट हमारे सौर मंडल को ऊर्ट क्लाउड से कहीं ना कहीं एक तरीके से मैं कहूं विभाजित करता है या आपके पास में जो है दूर करता है, है ना। तो इसका एक महत्वपूर्ण कार्य क्या होगा आपके पास में कि ऊर्ट क्लाउड से अलग करना पूरे सौर मंडल को, ऊर्ट क्लाउड से अलग करना। अब सोचिए हमने कहा था नेपच्यून पूरा, और नेपच्यून और यूरेनस को हमने जो आइसी जायंट कहा था, क्योंकि सूर्य से काफी दूर है, तापमान काफी कम है, तो क्या यहाँ पे बर्फीले पिंड होंगे, क्या यहाँ पे आइसी ऑब्जेक्ट या आइसी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स होंगे? बिल्कुल सर। तो इस ऊर्ट क्लाउड में भी, सॉरी, और इस कूपर बेल्ट में भी जो है कई सारे आइसी ऑब्जेक्ट्स देखने को मिलेंगे। क्या देखने को मिलेंगे आपके पास में? बर्फीले पिंड पाए जाते हैं। अच्छा, जब यहां पे बर्फीले पिंड पाए जाते हैं जो कि पूरे सौर मंडल के अंदर लगातार घूम रहे, तो इन दोनों क्षेत्र में जो है धूमकेतु देखने को मिलेंगे। तो कूपर बेल्ट और कूपर बेल्ट के आगे है आपका ऊर्ट क्लाउड, यहां पे धूमकेतुओं का जन्म होता है। किसका जन्म होता है आपके पास में? धूमकेतुओं का जन्म स्थान है। अब अच्छा, धूमकेतु क्या होते हैं? आइसी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उसमें गैस होती है साथ में, और ये लगातार सूर्य की परिक्रमा करते हैं। जब सूर्य से थोड़ा दूर चले जाते हैं तो इनके अंदर जो है किसी भी प्रकार की जो है गैस जो है वो जलती नहीं। सूर्य के जितना नजदीक आएंगे इसमें गैस में दहन होगा, और गैस में दहन होगा तो ऑब्वियसली धुआं निकलेगा, इसकी एक टेल दिखती है। तो इन्हीं धूमकेतुओं को हम पुच्छल तारे के रूप में भी देखने की कोशिश करते हैं। धूमकेतु बेहद ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, पूछा भी गया है आपके पास में, है ना। इसके अलावा है ऊर्ट क्लाउड। ऊर्ट क्लाउड देखो आपके पास में जनरली जो है यह सौर मंडल है हमारा, इस सौर मंडल के चारों तरफ क्या है? कूपर बेल्ट है। कूपर बेल्ट के चारों तरफ देखने को मिलेगा ये ऊर्ट क्लाउड एक बादल के रूप में। ऊर्ट क्लाउड हमारे सौर मंडल के चारों तरफ एक विशाल गोलाकार आवरण, मतलब जैसे मैं कह दूं कि ये हमारा Solar System है ये इतना सा, इस Solar System के ही चारों तरफ जो है आपको देखने को मिल जाएगा ऊर्ट क्लाउड। इसके चारों तरफ क्या देखने को मिल जाएगा? ऊर्ट क्लाउड। अच्छा, इस ऊर्ट क्लाउड वाले एरिया के अंदर काफी सारे ऐसे, जैसे अभी हमने कहा कि क्षुद्र ग्रह हैं, काफी आइसी ऑब्जेक्ट्स देखने को मिलेंगे। और ग्रहों और कूपर, जैसे हमारे ग्रह है Solar System के अंदर और बाकी चारों तरफ क्या है आपके पास में कूपर बेल्ट, तो ग्रहों और कूपर बेल्ट की सपाट डिस्क जैसी संरचनाओं के विपरीत ऊर्ट क्लाउड जो होगा वो पूरे के पूरे जो है बर्फीला, एक कल्पना में कहा जाता है कि भाई कल्पना में जो है बर्फीले अंतरिक्ष के मलबे से भरा हुआ एक विशाल बुलबुले के रूप में, एक बबल के रूप में दिखाई देता है। तो हमारे सौरमंडल के चारों तरफ ऊर्ट क्लाउड का एक बबल, एक बुलबुला सा दिखाई देता है, गोलाकार आवरण सा दिखाई देता है। और इस मलबे के टुकड़े जो हैं पहाड़ों जितने बड़े होते हैं और बादलों में से जो है ये आपके पास में ऐसा कहा जाता है अरबों और खरबों पिंड ऐसे जो हैं यहाँ पे इस ऊर्ट क्लाउड्स में देखने को मिलेंगे। आंतरिक डिस्क में देखा जाएगा आपके पास में इसके आकार का जो खंड होता है आपके पास में वो एक हेलियोस्फीयर के से काफी दूर होता है, मतलब सूर्य के प्रभाव क्षेत्र से काफी दूर है। इसके कारण इसके जो भी खंड होंगे, जो भी गैसेस होगी, जो भी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स होंगे वो काफी बर्फीले होंगे, काफी आइसी ऑब्जेक्ट्स में देखने को मिलेंगे हमको, ठीक है। अच्छा, वर्तमान समझ क्या कहती है हमारी ऊर्ट क्लाउड तक? ऊर्ट क्लाउड जो है आपके पास में लंबी अवधि के जो धूमकेतु होते हैं, धूमकेतु यहां से निकल के आते हैं। हमारा सौरमंडल है, बीच में चारों तरफ क्या है आपके पास में कूपर बेल्ट है, कूपर बेल्ट के चारों तरफ है ये है आपके ऊर्ट क्लाउड। ये ऊर्ट क्लाउड में धूमकेतुओं की उत्पत्ति की व्याख्या होती है, है ना। तो ऑब्वियसली आज भी इस पे जो है कई अवधारणाएं बनती हैं कि कई धूमकेतु आते हैं, है ना, सूर्य की परिक्रमा करके जाते हैं और इस सूर्य के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव का, हेलियोस्फीयर का, ऑब्वियसली सौरमंडल के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता होगा इस ऊर्ट क्लाउड का, अगर ये होता तो क्या होता। धूमकेतु की यहां बात की जाती है तो धूमकेतु एक और नया चीज है। क्या है धूमकेतु? धूमकेतु जमी हुई गैसें हैं, जमी हुई चट्टानें, जमी हुई धूल से बने हुए बर्फीले पिंड है। क्या है आपके पास में? सबसे पहले देखो, गैस है और चट्टान है और धूल है, और ये सारे के सारे सूर्य से काफी दूर हैं, तो क्या है? बर्फीले हैं। कैसे हैं? आइस के अंदर कन्वर्ट हो चुके हैं। सूर्य से ज्यादा दूर होंगे तो तापमान कम होगा, तो इनकी चौड़ाई जो है कुछ मील के जैसे होती है और दसियों मील तक जो है आपके पास में ये लंबे भी हो सकते हैं। तो अच्छी खासी इनकी चौड़ाई होती है, इनकी एक तरीके से लंबाई हो सकती है। तो आपके पास में ये जो धूमकेतु हैं, ये है क्या आपके पास में? एक तरह का सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट है, खगोलीय पिंडी है, गैस है, चट्टाने हैं, धूल है, पर सूर्य की परिक्रमा कर रहा है। क्या कर रहा है भाई मेरा? सूर्य की परिक्रमा कर रहा है। अब जब ये सूर्य की परिक्रमा करता है, सौरमंडल से काफी दूर है, सूर्य से काफी दूर है, तो कूपर बेल्ट से निकल रहा है, धूमकेतुओं की अवस्थिति हम जनरली कहते हैं कूपर बेल्ट या फिर उससे भी बियॉन्ड है। तो लगभग ये सूर्य की परिक्रमा करने में कितना टाइम ले लेता है? यहां से ये घूम करके सूर्य की परिक्रमा करने में, लगभग परिक्रमा करने में ये मैं कह सकता हूं।
सामान्य धूमकेतु जो है वह 200 वर्ष ले लेता है, 200 वर्ष ले लेता है और 200 वर्षों में जो है वह सूर्य की एक परिक्रमा कंप्लीट कर रहा होता है। ऊर्ट क्लाउड से निकल करके सौर मंडल में एंटर करता है, सूर्य के नजदीक आता है, फिर घूम करके वापस ऊर्ट क्लाउड की तरफ वापस जाता है। तो ये एक बहुत ही लंबी अवधि के धूमकेतु होते हैं। यह हमें कई सदियों में एक बार देखने को मिलते हैं। खगोलीय यात्री जो है सूर्य को की केवल एक ही परिक्रमा करने में के अंदर कहीं कहीं जो है आपके पास में काफी वर्ष लग जाते हैं। कुछ खगोल यात्री तो इतने भी बताते हैं कि हमारे पास में जो नॉर्मल धूमकेतु हैं वो 200 साल के करीब जो है उसमें सूर्य की एक परिक्रमा करते हैं। पर कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि ऐसे धूमकेतु भी जो इतनी दूरी से आते हैं कि 2.5 लाख वर्ष के अंदर सूर्य की परिक्रमा होती है। कितने? 2.5 लाख वर्ष के अंदर कई धूमकेतु सूर्य की परिक्रमा करते हैं। सोचो इतना दूर होते हुए भी वो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, तो कुछ तो होगा आपके पास में। आंतरिक सौरमंडल की ये जब यात्रा करने की कोशिश करते हैं, क्यों आते हैं भैया? कि सूर्य के प्रभाव में आ गए। किसके कारण आ गए आपके पास में? क्योंकि जो हमारा सूर्य है दोस्तों आपके पास में, यह लगातार आपका क्या करता रहता है, ऐसे किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ जो है गुरुत्वाकर्षण से खींच लेता है। तो ग्रह है और तारों के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में आ जाते हैं। ये किसके प्रभाव में आ गए भैया? ग्रहों और तारों के गुरुत्वाकर्षण प्रभाव में आ गए। अच्छा, जब ये ग्रहों और तारों के गुरुत्वाकर्षण प्रभाव में आ गए तो दूरस्थ है, कहीं न कहीं हमने कहा ट्रांस नेपच्यून, नेपच्यून से भी आगे हैं, कूपर बेल्ट में हैं, ऊर्ट क्लाउड में, वहां की स्थिति से बेसिकली यह इस लंबी कक्षा को पूरा करते हुए जो है सूर्य की ओर पुनर्निर्देशित हो जाते हैं। ठीक है ना, सूर्य की ओर पुनः निर्देशित हो जाते हैं। और जब ये सूर्य की तरफ आना शुरू करते हैं, सूर्य के निकट पहुंचते हैं। जब सूर्य के निकट पहुंचते हैं तो सूर्य की हीट इनको लगती है, तो जो ये बर्फीले थे, आइसी थे, तो धूमकेतु का बर्फीला कोर जो है वो गैस और धूल छोड़ना शुरू कर देता है, क्योंकि है तो गैस, तो जैसे जैसे वो पिघलने लग जाएगी, बर्फ थी पहले जमा हुआ था, जैसे ही सूर्य की गर्मी पड़ेगी, उष्मा पड़ेगी, यह जो सूर्य के उष्मा के कारण यह है आपके पास में जो कॉमेट है, इसको क्या कहा जाता है? कॉमेट कहा जाता है धूमकेतु को अंग्रेजी के अंदर। तो ये धूमकेतु के कोर में है क्या? चट्टाने हैं, गैस है। अब ये चट्टाने हैं, गैस है और जो धूल है सूर्य के नजदीक आते पिघलने लग गई, पिघलने लग गई तो यहां पे डस्ट जो है वो पीछे की तरफ जाने लगेगी। यस और नो? डस्ट पीछे की तरफ जाने लगेगी।
भाई कोई भी रेत से भरा हुआ टैंकर आगे जा रहा है, है ना, आगे की तरफ बढ़ रहा है, उस पे पीछे की तरफ जो है पूरा का पूरा टैंकर में जो ट्रक में रेत भरा हुआ है, अब वो आगे की तरफ जा रहा है, धूल किस किस तरफ जाएगी? पीछे की तरफ जाएगी ना, यस और नो, धूल पीछे की तरफ जाएगी। तो ये सूर्य की तरफ बढ़ता जा रहा है, ऊष्मा के अंदर इसके बर्फ का कोर जो है वो पिघलता जा रहा है, गैस है और धूल के कण है वो पीछे की तरफ जा रहे हैं। तो एक होगा इसका टेल, इसका कहीं न कहीं जो है पूंछ होगा, पूंछ होगा आपके पास में, टेल होगा, और जो ये टेल है उसमें कहीं न कहीं हमें डस्ट और गैसेस देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी? और इतना दूर क्या होगा? हाइड्रोजन और हीलियम ही होगा। हाइड्रोजन और हीलियम और कई सारे आपके पास में धूल के कण देखने को मिलेंगे। बर्फीला कोर जो है धीरे धीरे गैस और धूल के कण यहाँ पे छोड़ने लगता है। यहाँ पे लिखा जा सकता है गैस और धूल के कणों युक्त पूंछ, ठीक इसकी विपरीत दिशा में, जैसे ये इस दिशा में आगे बढ़ रहा है तो इसके ठीक विपरीत दिशा में जो है, ये इस दिशा में आगे बढ़ रहा है तो इसके ठीक विपरीत दिशा में गैसों की डस्ट टेल यहाँ पे देखने को मिल जाएगी आपको, ठीक है ना। अच्छा, इसके अलावा नाभिक जो है इसके चारों ओर क्या हो रहा होगा आपके पास एक बादल की संरचना बन जाएगी जिसको हम लोग कॉमा कहेंगे। जैसे एक बादल की संरचना बन जाएगी जिसे हम कहेंगे कॉमा। इसका कोर जो है या नाभिक बादल की संरचना बन जाएगी और उस बादल की संरचना को हम लोग क्या नाम दे रहे हैं मित्रों, हम इसको कह रहे हैं कॉमा। क्या कह रहे हैं? कॉमा। अब यहां पे जो ये कॉमा के रूप में कहीं ना कहीं ये जो हमें दिखाई देगा आपके पास में, कॉमा कैसा होता है? Something like this, something like this. यहां पे कॉमा जो बनेगा आपके पास में, अब धूमकेतु की दो अलग-अलग पूंछ होगी। जो ये धूमकेतु हमको आकाश में अंतरिक्ष में दिखाई देगा, ये धूमकेतु आता हुआ, इसकी दो पूंछें होती है जनरली लिखेंगे। अच्छा, कौन-कौन सी दो पूंछें होती हैं आपके पास में? पहला हमने बताया है धूमकेतु की वो पूंछ जो आपके पास में गैसों के जलने के कारण बन रही है। दूसरी पूंछ वहां पे जो धूल के कण है वो पीछे की तरफ जा रहे हैं, तो धूल के कहीं न कहीं जो धूल से बनी हुई एक सफेद पूंछ होती है, व्हाइट टेल होती है, वो चौड़ी और घुमावदार मार्ग का कहीं न कहीं अनुसरण करती है। इसके विपरीत है ना, एक तो हो गई आपके पास में सफेद पूंछ जो कहीं न कहीं जो है धूल के कणों से बनी हुई है, दूसरी है आपके पास में विद्युत आवेशित गैस के अणुओं से बनी हुई नीली आयन पूंछ, ब्लू आयन टेल। तो जो ये है नीली ion tail, blue ion tail, ये सूर्य से कहीं न कहीं जो है हमेशा सूर्य के सीधे दूर की ओर जो है इशारा करती हैं और खगोलीय पथिकों पर सूर्य के प्रभाव का कहीं न कहीं प्रमाण भी बताती है कि लगातार सूर्य की हीट, जैसे यहाँ पे है सन, यहाँ पे है सूर्य, तो ये सूर्य की तरफ आगे बढ़ रही है, पर जो गैसें हैं वो जल करके बेसिकली जो है वह पीछे की तरफ जाती हुई नजर आ रही है। तो ये है आपकी ब्लू आयन टेल, और आपके पास में इसके आसपास में ही देखने को मिलेगा। जैसे ये सूर्य की परिक्रमा करता रहेगा तो परिक्रमा पथ के ऊपर हमेशा इस परिक्रमा पथ के आपेक्ष में, है ना, परिक्रमा पक्ष के साथ साथ में जो है आपको देखने को मिलेगी इसकी एक सफेद पूंछ जो कि धूल के कणों से बनी हुई है। दूसरी है नीली आयन पूंछ जो कहीं न कहीं विद्युत आवेशित इलेक्ट्रिकली चार्ज गैस पार्टिकल से बनी हुई है, और यह सूरज की सूरज की डायरेक्शन के ठीक विपरीत दिशा में देखने को मिलेगा आपके पास में। ठीक है, यहां तक ये क्लियर हो गया। सो <clears throat> धूमकेतु पता है, क्षुद्र ग्रह पता है आपको, I guess बहुत ही अच्छे से समझ में आया है ये। क्षुद्र ग्रह, एस्टेरॉइड, एस्टेरॉइड बेल्ट, धूमकेतु जिसको हमने कॉमेट अभी पढ़ा। एस्टेरॉइड और कॉमेट में क्या अंतर है आपके पास में? भैया एक चट्टान और धातु का बना हुआ है क्षुद्र ग्रह तो, है ना, पर यह धूमकेतु तो बहुत दूर है, इसके लिए यह क्या होगा आपके पास? बर्फ, धूल, कार्बनिक यौगिकों से बना हुआ है। एस्टेरॉइड जो है आपके पास में मंगल और बृहस्पति के बीच में है, क्षुद्र ग्रह पट्टी के अंदर देखने को मिलेगा। यह कूपर बेल्ट और ऊर्ट क्लाउड से उठ उठ करके आता है और सूर्य की परिक्रमा करके जाता है। 200 साल से लाखों साल भी ले सकता है ज्यादा। अब इनका आकार जो है, कक्षाएं जो है वो छोटी होगी, क्योंकि लगभग आपके पास में आ, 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 हमने कहा बृहस्पति मंगल के बीच में तो ज्यादा बड़ी कक्षा नहीं है, पर ये तो दीर्घ वर्तीय कक्षा के अंदर होंगे आपके पास में, और हो सकता है कि जो इनका कहीं न कहीं कक्षा का जो तल है वह भी थोड़ा सा एलिप्टेड हो, थोड़ा सा झुका हुआ हो। अब यहां पे प्रकाश के छोटे बिंदुओं के रूप में ये प्रतीत हो सकते हैं। जैसे अभी एक क्षुद्र ग्रह जो है पृथ्वी की परिक्रमा करने आ रहा है, कल मैं करंट अफेयर में भी पढ़ाऊंगा कि सूर्य पृथ्वी के आकाश में एक चंद्रमा दिखता है, अभी अगले दो महीने तक दो चंद्रमा दिखेंगे, लघु चंद्रमा इसको कहा गया है आपके पास में, ड्वार्फ मून कहा गया है। अब जो दूसरा चंद्रमा कहां से आया कि सर ये है तो एक क्षुद्र ग्रह ही है, एक एस्टेरॉइड है, ये पृथ्वी की परिक्रमा करेगा पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण में आकर के दो महीने तक और फिर वापस जो कहीं कहीं वापस लौट जाएगा, जिसमें एक बहुत सी छोटी पूंछ नहीं होती है। परंतु ये धूमकेतु तो सूर्य के पास में आएगा तो चमकने लगेगा, एक कॉमा बनाएगा, एक लंबी पूंछ का निर्माण भी करेगा आपके पास में, है ना। दोनों टेल पढ़ा आपने, व्हाइट टेल और ब्लू आयरन टेल, ठीक है ना। अब इसके अंदर हमने कहा कि क्षुद्र ग्रह तो एक तरीके से ये है अवशिष्ट वस्तुएं हैं, तो सतह में परिवर्तन मुख्यतः टकराव के कारण होगा। जब तक कोई चीज इससे टकराती नहीं इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। और धूमकेतु की सतह में परिवर्तन क्यों हो रहा है? धूमकेतु की सतह में परिवर्तन जो है वो बर्फ जो जमी हुई थी वो धीरे धीरे उत्परिवर्तन करता है, ऊर्ध्वपातन होता है, सूर्य के निकट आने पर वह ज्यादा सक्रिय हो जाता है। तो सूर्य के नजदीक अगर पहुंचेगा तो सक्रिय होगा, और यहां पे तो टकराव के कारण ही वह सक्रिय होगा। टेल फॉर्मेशन, कभी भी एस्टेरॉइड हमारे पृथ्वी पर टकराता है कोई उसका टेल फॉर्मेशन होता है? बोले नहीं होता सर। परंतु अगर धूमकेतु सूर्य के नजदीक आएगा तो दो टेल बनाएगा, एक सफेद है जहां पे धूल के कण है, और चार्ज इलेक्ट्रिकल पार्टिकल जो गैसेस में है वह कहीं के ब्लू आयन टेल बनाएगा, तो यह पूंछ का विकास करेगा धूमकेतु कॉमेट। ठीक है, हमारे क्षुद्र ग्रह में बेसिकली जो है हम सेरेस को पढ़ते हैं, एस्टेरॉइड की बेल्ट के अंदर देखने को मिलता है आपके पास में।
धूमकेतु तो हर 200-300 साल में देखने को मिलते हैं, तो रिकॉर्ड करने की आवश्यकता होती है। तो प्राचीन काल से ही बेसिकली ध्यान रखना होता है कि कौन सा कॉमेट, कौन सा धूमकेतु जो है हमारे सौर, सौर मंडल में कब आने वाला है, है ना। उदाहरण सेरेस है, वेस्टा है, प्लास है, हाइजिया है, ये क्षुद्र के ग्रह हैं आपके पास में, ये हेली कॉमेट है, है ना, हेलबॉप है, ये सारे के सारे धूमकेतु के उदाहरण के रूप में देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें करने के बाद में उल्का पिंड आपको पता होना चाहिए। अब उल्का पिंड क्या होता है? हम कहते हैं ना कि सर उल्का पिंड पृथ्वी पे गिरा था और उल्का पिंड के पृथ्वी पे गिरने के कारण क्या हुआ था, एक बहुत ही बड़ा इंपैक्ट हुआ, टकराव हुआ और पृथ्वी का जो है पूरा का पूरा जो है जीवन लुप्त हो चुका था, कहीं कई सारी प्रजातियाँ जो है नष्ट हो चुकी थी। तो उल्का पिंड क्या होते हैं? उल्का पिंड छोटे टुकड़े होते हैं जो दूर से टकराने पर क्षुद्र ग्रहों से अलग होकर टूट जाते हैं। क्या है आपके पास में? जैसे कि दो बड़े-बड़े जो एस्टेरॉयड आपस में टकराए, आपस में टकराए तो उनकी एक छोटी सी खंडशिला जो है वो अलग हो गई, और ये जो छोटा सा खंडशिला अलग हो चुका है यह कहीं न कहीं आपके पास में धूमकेतुओं, है ना, क-, ये टुकड़े धूमकेतुओं से भी उत्पन्न हो सकते हैं, ये टुकड़े क्षुद्र ग्रहों से भी उत्पन्न हो सकते हैं। तो उल्का पिंड कोई छोटा मोटा चट्टान का टुकड़ा है जो दो क्षुद्र ग्रहों के एस्टेरॉयड के टकराने से पैदा हुआ हो, या फिर कोई धूमकेतु का ही एक टुकड़ा टूट करके अलग हो गया हो। तो एस्टेरॉयड के एक टुकड़े को हम लोग क्या नाम दे रहे हैं आपके पास में? मीटियोरॉइड, जो अंतरिक्ष में, अभी भी ये कहां है भैया? अंतरिक्ष में, या तो कोई धूमकेतु से बना हुआ होगा या क्षुद्र ग्रह का छोटा मोटा टुकड़ा होगा, मीटियोरॉइड कहा जाएगा इसको, उल्का पिंड कहा जाएगा। अब इससे भी आगे हम कहेंगे सर उल्का, उल्का क्या होती है, मीटियोर्स क्या होते हैं? जब यह कहीं न कहीं गुरुत्वाकर्षण के कारण जो है वह पृथ्वी की तरफ आने लग जाए, तो लोकप्रिय रूप से इसको टूटता तारा भी कहते हैं हम लोग। क्या कहते हैं आपके पास में? टूटता तारा, है ना। अच्छा, टूटते तारे के टाइम फिंगर्स क्रॉस्ड, हे भगवान या अल्लाह, हे गुरु, हमको क्या बना लो, आईएएस बना लो। ये चीजें होती है कि नहीं होती है? अब तुम्हें पता होना चाहिए कि ये टूट तारा नहीं टूट रहा है, आसमान में इनको मीटियोर शावर कहा जाता है। तो आसमान में कहीं ना कहीं एक प्रकाश रेखा बना देता है आपके पास में। तो जब आकाश में ये दिखाई देता है तो एक उल्कापिंड तेजी से गति करता है, और ये तेजी से गति जो है आपके पास में लगभग 200 किलोमीटर की ऊंचाई पे वायुमंडल के अंदर जो है, जो मीजोस्फेयर है, मीजोस्फेयर में जैसे ही एंटर करता है वहां है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की उपस्थिति में यह दहन करना शुरू करता है, घर्षण से दहन होगा और उस दहन के फलस्वरूप आग लग जाएगी, और जिसको आप कहीं न कहीं जो टूटता तारा कहते हैं या टूटा हुआ तारा कहते हैं, जिसको कहीं न कहीं आप ये कहते हैं ये एक एस्टेरॉयड होता है, एक मीटियोर होता है। तो उल्का पिंड जो है दोस्तों आपके पास में, वो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही कहीं न कहीं तीव्र उष्मा प्रतिरोध घर्षण के कारण जो है वहां की गैसेस जलने लग जाती हैं, ठीक है ना। आसपास में एक चमकदार रेखा का निर्माण करता है और इसे ही उल्का कहा जाता है। इसे ही क्या कहा जाता है? उल्का कहा जाता है, मीटियोर कहा जाता है। तो सोचो मीटियोरॉइड कहां था?
अंतरिक्ष में था तो मीटियोरॉइड था, जब पृथ्वी के वातावरण में एंटर कर चुका है तो उल्का मीटियोर कह दिया है। अब जब ये जलेगा, था कितना आपके पास में, सपोज हम कहते हैं कि सर एक किलोमीटर या फिर हम कह देते हैं सौ मीटर बड़ा चट्टान था, एक चट्टान जो सौ मीटर बड़ी चट्टान थी पृथ्वी की तरफ आ रही थी, पर जलते जलते लास्ट में आते हुए एक छोटी मोटी चट्टान की तरह, एक ऐसी चट्टान जिसको आप हाथ में उठा सको, मतलब इतना बड़ा टुकड़ा जो है इतनी छोटी सी पट्टा एक रॉक के रूप में जो है पृथ्वी पे गिरे आकर के, तो उसको हम लास्ट में क्या कहेंगे, उसको मीटियोराइट कहते हैं। क्या कहेंगे आपके पास में, मीटियोराइट कहते हैं। इनके उपनाम है टूटता हुआ तारा। इसके विपरीत ये कोई तारा नहीं है, पर हम लोगों को कहीं कहीं वो प्रकाश पुंज दिखाई देता है, प्रकाश रेखा दिखाई देती है, तो आप इसे टूटता तारा कहते हैं। धूमकेतुओं से थोड़ा सा भिन्न है ये आपके पास में, ये याद रखना है आपके पास में कि भ्रम पैदा कर सकता है कि क्या ये धूमकेतु है, पुच्छल तारा है, कॉमेट, नहीं, ये नहीं है, ठीक है ना। सो यहां पे आपको एक फायरबॉल, एक चमकती हुई उल्का दिखाई देगी। पृथ्वी के वायुमंडल में घर्षण के कारण जो है उष्मा है, असामान्य रूप से ज्यादा चमक होती है आपके पास में, तो इसको कई लोग जो हैं शुक्र या चंद्रमा से भी जो है अधिक चमकीला देख सकते हैं। तो कॉमेट से बन सकता है, एस्टेरॉइड से बन सकता है, इसका एक टुकड़ा मीट, मीटियोरॉइड कहलाता है। और जो ये उल्कापिंड है, मीटियोरॉइड है, ये पृथ्वी के मीजोस्फीयर में एंटर किया, मध्यमंडल में एंटर किया, तब वहां पे जाकर के यह है ना घर्षण से जलना शुरू हो जाता है और इसको हम लोग मीटियोर कहते हैं। इसको मीटियोर शावर भी कहते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में टूट गया। लास्ट में जाते हुए जलने के उपरांत एक छोटी सा खंडशिला के रूप में पृथ्वी पे यह पहुंच पाता है, जिसको मीटियोराइट लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? मीटियोराइट लिखा जाता है। तो मीटियोरॉइड, मीटियोर, मीटियोराइट, पता चला आपको, है ना। तो इस प्रकार आपको पता होना चाहिए कि क्या-क्या अलग-अलग उल्का पिंड क्या है, मीटियोरॉइड है, उल्का क्या है, मीटियोर कहलाएगा आपके पास में। जलने के उपरांत पृथ्वी पे पहुंचा, मीटियोराइट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? मीटियोराइट यह कहलाने वाला है दोस्तों आपके पास में। सो लास्ट में आता हुआ आपके पास में जो जलने के, तो वायुमंडल में पूरी तरह तो नहीं जलता, सौ में से निन्यानवे परसेंट जल के खत्म है, एक दो परसेंट इसका जो द्रव्यमान बचेगा पृथ्वी पर उतरने में सफल हो जाएगा, तो उसे धूमकेतु कहते हैं। उसे क्या कहते हैं हम लोग? धूमकेतु कहते हैं। तो मीटियोराइट क्या होगा? तो यह उल्कापिंड वायुमंडल में पूरी तरह नहीं जलता है, यह पृथ्वी तक जो उल्कापिंड का हिस्सा पहुंच पाता है इसे धूमकेतु कहा जाता है, इसे मीटियोराइट कहा जाता है। तो उल्कापिंड के टकराने के बाद पृथ्वी की सतह पर एक गोलाकार अवसाद, एक खड्डा, एक डिप्रेशन, एक क्रेटर बन जाता है। यस और नो? आप पानी में भी कोई पत्थर मारोगे तो एक वहां पे छोटा सा गर्त पैदा होगा। मिट्टी का ढेर है उसमें भी आप लोग जो है छोटा मोटा एक पत्थर बड़ा सा उठा के मारोगे, गेंद उठा के मारोगे, उसमें भी खड्डा हो जाए। सोचो आप अंतरिक्ष की ऊंचाई से एक जो क्या लेके आए हो, उल्का पिंड लेके आए और वो पृथ्वी पे टकराया, एक खड्डा, एक डिप्रेशन पैदा होगा कि नहीं होगा? यस। यहां पे क्रेटर बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं आपके पास में? क्रेटर्स का निर्माण हो सकता है।
अब ये धूमकेतु जो है आपको याद रखने योग्य चीजें क्या हैं इसके अंतर्गत कि पृथ्वी धूमकेतु द्वारा छोड़े गए मलबे से गुजरती है तो उल्कापात होता है। क्या होता है आपके पास में? उल्कापात होता है। कई बार जो है आपके पास में पृथ्वी की कक्षा जो है वो उस कक्षा के साथ में, उस एरिया के साथ में आ जाती है कि धूमकेतु ने कई मलबे छोड़े, उस मलबे के अंदर जो है एस्टेरॉयड हो सकता है, छोटा मोटा आपके पास में उल्कापिंड हो सकता है। उस उल्कापिंड वाले रास्ते में हम पहुँचे तो वो घर्षण करते हुए पृथ्वी के सतह तक पहुँच पाएँगे। <coughs> इसको उल्कापात कहते हैं। धूमकेतु सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं तो ऑब्वियसली कई सारे कणों को, जैसे आपके पास में चट्टानों को लगातार जो है रिलीज करते रहते हैं। पृथ्वी का पथ जो है धूमकेतु के मलबे से जब भी टकराता है तो हमें उल्कापात का अनुभव होता है। जैसे ये उल्कापात लगातार ये होता जा रहा है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इन बौछार को पृथ्वी के आकाश में देखने को मिलेगा तो हम लोग इनको कहेंगे कि भैया ये यहाँ पे क्या हो रहा है, मीटियोर शावर हो रहा है, उल्कापात हो रहा है। क्या हो रहा है? उल्कापात हो रहा है। तो उल्कापात क्या होता है, मीटियोर शावर क्या होता है, इसको याद रखेंगे। तो एक बिंदु विशिष्ट नक्षत्र के अंदर अगर ये मेल खाता है, जैसे कि उल्कापात का कहीं कहीं नाम भी दे दिया जाता है कि ये उस नक्षत्र का है, उस तारामंडल का है, उस एस्टेरॉइड का हो सकता है, उस धूमकेतु का हो सकता है, इस प्रकार भी इसको रखा जा सकता है। और जब भी ये पृथ्वी पे गिरेंगे एक इंपैक्ट क्रेटर क्रिएट करेंगे। क्या क्रिएट करेंगे आपके पास में? एक खड्डा क्रिएट करेंगे। तो क्षुद्र ग्रह या उल्कापिंड जैसी वस्तुएँ ग्रहों या चंद्रमाओं के जो हैं, कोई पृथ्वी का भी हो सकता है, कोई चंद्रमा के ऊपर भी, तो प्लैनेट्स हैं और सैटेलाइट्स हैं, इन दोनों के ऊपर ठोस पिंडों की सतह पर जो एक अविश्वसनीय रूप से जो है उच्च गति से टकराते हैं और उसके कारण शॉक वेव पैदा करते हैं और कहीं न कहीं जो है चट्टान के अंदर जो है ये एक तरीके से बहुत ही बड़ा सा क्रेटर डेवलप कर देते हैं। ऐसा ही एक क्रेटर जो है चिक्सुलब के अंदर देखने को मिला है आपके पास में। हाँ, साधारण सी टक्कर होती है भैया आपके पास में, तो चिक्सुलब, चिक्सुलब इंपैक्ट क्रेटर जो है वह कहीं न कहीं जो है क्रिटेशियस, क्रिटेशियस पीरियड के अंत में डायनासोर्स की विलुप्ति के कारण के लिए जो जिम्मेदार बताया गया था वो ये था कि यहाँ पे भी आपके पास में जो है एक गोलाकार गड्ढा, गोलाकार छेद, एक डिप्रेशन देखने को मिलता है, इंपैक्ट क्रेटर देखने को मिलता है। इतना भयंकर सक्रिय तीव्र गतिशील रूप से ये क्रेटर डेवलप हुआ था कि भैया आसपास के एरिया में जो था सुनामी, ज्वालामुखी, मौसमी घटनाएँ इतनी खतरनाक हुई कि सारे के सारे डायनासोर विलुप्त हो गए पृथ्वी से। ठीक है, इंपैक्ट क्रेटर बहुत बड़े होते हैं, कुछ तो जो है आपके पास में कई मीलों बड़े होते हैं। तो कैसा लगा ये लेसन आपको, है ना? कई बच्चे कह रहे थे गुरुजी लिख के पढ़ाइए, इस बार आपको लिख के पढ़ाया, नोट्स भी बनवाया है, कमेंट में दिखना चाहिए और चेहरे की मुस्कुराहट, मन का कॉन्फिडेंस बना रहना चाहिए। याद रखिएगा कि आप जो पथ पे चल रहे हैं ये एक तपस्या है, तो तू तप करे तो ऐसा कर, परवान चढ़े तपस्या, और तेरी उपलब्धियों को देख मनुष्य तो क्या देव भी करे ईर्ष्या, देव भी करे ईर्ष्या। All the best to all of you. इस महत्वपूर्ण सीरीज को अंत तक जरूर कंप्लीट करें। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। मैं हर रोज द हिंदू में एनालिसिस भी दे रहा हूं आपको, हिंदी में चल रहा है वो कंटेंट बहुत ही शानदार। सुबह नौ बजते ही आपकी लाइव यूट्यूब पे इसी हिंदी माध्यम चैनल पे क्लास होती है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है, उसको जरूर अटेंड कीजिएगा दोस्तों। आज के लिए हम इतना ही करेंगे आपके पास में। और ये अट्ठाईस हज़ार मेंबर हो चुके हैं अब, जगदीश जांगिड़ सर पीडब्ल्यू, ये नाम आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पे या इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी आप हमारी कम्युनिटी ज्वाइन कर पाएंगे। आपकी तरफ से कोई सुझाव है, कोई प्रश्न है, आप हमेशा टेलीग्राम पे मेरे को रीच आउट करेंगे। टेलीग्राम पे नाम लिखेंगे J J sir UPSC, capital letter में है दोस्तों आपके पास में और कोई स्पेस नहीं है ना। ये नाम सर्च करेंगे ना जे जे सर UPSC तो आपको मेरा हैंडल मिल जाएगा। आप अपना कोई भी प्रश्न पूछिए, आपको क्लास चाहिए, कंटेंट चाहिए, करंट अफेयर चाहिए, आप यहाँ पे आइए, आपके कोई प्रश्न है आप वहां पे पूछिए, ठीक है। That's it for today, आज के लिए इतना ही रखेंगे। मिलते हैं बहुत ही शीघ्र अन्य लेसन के साथ में अगले गुरुवार को। I will see you there, thank you, जय हिंद।